नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। यदि study for civil services के छात्र हैं तो ये वाला telegram जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला telegram ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट pics, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए। देखिए ये हमारा SCS daily quiz channel है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
दोस्तों, Allahabad High Court के समीक्षा अधिकारी वाले एग्जाम के लिए ये full length mock test की पूरी सीरीज स्टार्ट हो चुकी है और आप सभी इसे अटेम्प्ट कीजिएगा। यहाँ पूरा पेपर का जैसा प्रारूप होता है बिल्कुल वैसे ही इस मॉक को डिजाइन किया गया है। ये पहला टेस्ट आप देख रहे हैं वीडियो के माध्यम से। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आप देख रहे हैं यहाँ सामने दिखाई दे रहा है, बाइलिंगुअल फॉर्मेट में है और इस प्रश्न में इतिहास से शुरुआत होती है। प्राचीन इतिहास जो हड़प्पा सभ्यता वाला समय था वहां से हम शुरू करते हैं। क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है कि सही कौन सा है, मतलब यहाँ पहले से मिलान करके रखा हुआ है और कहा यह जा रहा है कि select the correct option among the following related to imports in Harappan civilization. यानी हड़प्पा सभ्यता जो थी उस समय बाहर से आयात जो चीजें होती थी उनका मूल स्रोत यहाँ दिया हुआ है साथ में, और आपको ये देखना है कि कौन सा उसमें से सही मैच किया हुआ है। तो आप देखें कि लैपीज लाजुली का जो उत्पादन क्षेत्र था वो तापी छाया था, ऐसा यहाँ दिया हुआ है। और तापी छाया है कहाँ पे, तो ये ईरान में। अच्छा, इसके अलावा जेड का जो दिया है वो क्या है, देखिए अफगानिस्तान है। फिरोजा यहाँ आप देख रहे हैं खुरसान से आता था। और इसके अलावा सेलखड़ी का उत्पादन पामीर के गांठ वाले क्षेत्र से होता था, मतलब पामीर का पठारी एरिया। तो आप बताएं कि इसमें से सही कौन सा है। सी वाला सही है, ये जो फिरोजा वाला दिया है ना खुरसान, यही एकमात्र इसमें परफेक्ट है। बाकी जितने हैं उसमें मिसमैच है। जैसे लैपीज लाजुली को आप देख रहे हैं ये अफगानिस्तान के रीजन से प्राप्त होता था, ये बहुमूल्य रत्न या जो कीमती पत्थर होते हैं उसमें देखा जाता है। और इसके अलावा जेड का उत्पादन पामीर से होता था, तो यहाँ जेड को आप पामीर से मिला लीजिएगा। फिरोजा वाला आपने देख ही लिया है। सेलखड़ी का तापी छाया जो ईरान वाला रीजन था वहां से होता था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, इसका सी वाला परफेक्ट था। प्रश्न संख्या दो को देखिए, यहाँ पर एक स्टेटमेंट दिया हुआ है और स्टेटमेंट में कहा गया है कि ये जो स्थान है यहाँ से हड्डियों से बनी हुई कलाकृतियां पाई गई, मतलब शिल्प जो स्थापत्य होता है या मूर्ति स्थापत्य की बात हो रही है, यहाँ मंदिर स्थापत्य वगैरह नहीं। तो जो मूर्तियां या डिजाइन वगैरह बनते थे वो हड्डियों से बनते थे और साथ में हड्डियों के गहने भी बनते थे और हड्डियों से औजार भी बनते थे, जैसे तीर कमान वगैरह। तो आप बताइए कि ये जगह कौन सी है जहाँ से ये सब चीज़ें पाई गई। ये बीरभानपुर है जो कि पश्चिम बंगाल में स्थित है, सराय नाहर राय है जो कि अपने यूपी में स्थित है, बागोर है जो कि राजस्थान में पड़ता है, या फिर महदहा यहाँ पर दिया हुआ है जो कि उत्तर प्रदेश में ही है।
तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी वाला हो जाएगा। महदाहा जो उत्तर प्रदेश का है, वहां से हड्डियों से बनी हुई कलाकृतियां भी पाई गई हैं और साथ में तीर और गहने भी प्राप्त हुए हैं। तो तीर वगैरह मतलब हड्डियां काफी कड़ी होती है ना, तो उनका इस्तेमाल भिन्न भिन्न चीजों के लिए किया जाता है। महदाहा इसका आंसर हो जाएगा डी वाला। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखिएगा। पूछा गया है कि कौन सी सामवेद की शाखा नहीं है। जो शुरुआती तीन वेद हैं वो पहले के हैं, मतलब काफी पहले ही उनकी रचना हो गई थी, और जो चौथा वेद है अथर्ववेद, वो सबसे बाद में रचा गया था। अब समस्या ये हुई कि जो शुरुआत के तीन वेद थे, एक तो उनकी पांडुलिपियां उपलब्ध नहीं थी, वो श्रुति के आधार पर थे, यानी ऋषि मुनि जो थे उन्होंने स्रोतों का वाचन किया या बहुत हुआ तो भूर्ज पत्र पर लिख दिया, लेकिन वो विलुप्त हो गया, तो मूल अवस्था में तो वो प्राप्त नहीं होते, पहली चीज है। और यही कारण है कि संस्कृत खुद को प्रमाणित नहीं कर पाई कि वो सबसे प्राचीन भाषा है, क्योंकि उसमें वैदिक संस्कृत जो थी वो इस्तेमाल हुई थी। तो उन्हें समझने के लिए बहुत सारे उपनिषद या ब्राह्मण ग्रंथ या आरण्यक इस प्रकार के ग्रंथ रचे गए, ठीक है। तो यहाँ वही सब लिखा हुआ है। मतलब शाखा का तात्पर्य क्या है, ये शाखाएं असल में उनकी व्याख्या या मीमांसा करने के लिए बनाई गई। तो सामवेद की इसमें से शाखा कौन सी नहीं है ये बताना है आपको। आप देखिए कौथुम दिया हुआ है, शौनक दिया है, जैमिनीय है और राणनीय है। आप बताएं इसमें से कौन सा होगा जो कि सामवेद की शाखा नहीं है। तो शौनक हो जाएगा, ठीक है। शौनक को आप बाहर कर लीजिए, शौनक एक ऋषि का नाम था। ये जितने भी आप नाम देख रहे हैं सब ऋषियों के नाम हैं जिन्होंने कि इससे रचा हुआ है। अब देखिए आप तीन जो है वो तो सामवेद की शाखा है, लेकिन अगर इसमें शौनक और पिपलाद जैसे जो शाखाएं हैं या ब्रांचेज हैं उन्हें देखेंगे तो ये अथर्ववेद से जुड़ी हुई है। अथर्ववेद की भी व्याख्या करने के लिए भिन्न भिन्न उसकी ब्रांचेज निकल आई, उनकी मीमांसा और जो तत्व व्याख्या है वो की गई। तो शौनक और पिपलाद का संबंध किससे हो गया? अथर्ववेद से हो गया। फिलहाल आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या चार को देखिए। यहाँ तीन आश्रमों का उल्लेख किया गया है, मतलब पहले जो शुरुआती तीन आश्रम है। आश्रम का मतलब क्या? मनुष्य के जीवन के पड़ाव। पूरे मानव जीवन को सौ साल का मानकर, मतलब एक औसत मानकर, पहले के लोग ज्यादा जीते थे, मतलब तुलसीदास जी को आप देख लीजिए 120 साल तक कहा जाता है जिंदा रहे। तो इस प्रकार से जीवन होता था। आजकल लोगों की उम्र छोटी हो गई है, तो लंबे जीवन को आधार बना के 100 साल का मानव जीवन माना गया और उसको 25-25 के हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया, मतलब 25 चौक का 100, तो चार हिस्से उसके किए गए। जो शुरुआती 25 साल थे उसमें मनुष्य पैदा होता था, बड़ा होता था, खेलता था और उसके बाद पढ़ने निकल जाता था और गुरु से शिक्षा प्राप्त करता था। ब्रह्मचर्य का वो समय होता था, मतलब ब्रह्मचारी बनकर या जो वासना होती है उससे दूर रहकर वो ज्ञान की प्राप्ति करता था। जब ज्ञान पूर्ण हो जाता था, उसके सारे संस्कार पूरे हो जाते थे, तो उसके बाद वो विवाह करता था और एक गृहस्थ का जीवन बिताता था। तो 25 से लेकर 50 तक का जो समय है वो गृहस्थी वाला होता था, ठीक है। इसके बाद बाकी जो समय है यानी 50 के आगे आप, आप जोड़ लीजिए 25 यानी 75 साल, 50 से लेकर 75 के बीच वाला जो समय होता था उसमें उसका विवाह करने के बाद जो संतति उत्पन्न होती थी उसके लड़के बच्चे हो जाते थे, मतलब नाती पोते, तो उनकी उनकी देखरेख करता था और भजन कीर्तन घर में ही रहकर करता था, मतलब उसकी जिम्मेदारी पूर्ण हो जाती थी। अंत में जब उसके उसका पूरा सारा काम पूरा हो जाता था और उसके पास अब कुछ नहीं बचता था, उसे लगता था कि पारिवारिक दायित्व पूरा हो गया है, तो 25 साल जो आगे वाला है, मतलब 75 के बाद वाली जो अवस्था होती है उसमें वो वन की ओर प्रस्थान कर लेता था, मतलब टोटल संन्यासी का जीवन बिताता था और वहीं पर देह त्याग करता था। ये सब पहले की प्रथाएं थी। तो अब यहाँ पर कहा गया है कि जो शुरुआती तीन आश्रम थे, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ और वानप्रस्थ, इनका उल्लेख कहाँ पर प्राप्त होता है? और चार आश्रम टोटल जो है उनका उल्लेख कहाँ पर प्राप्त होता है? मतलब संन्यास को भी उसमें ऐड कर लीजिए। तो नीचे दिया हुआ है कुछ उपनिषदों के नाम, जैसे कि छांदोग्य उपनिषद है, मैत्रेयनी उपनिषद है, या मांडुक्य उपनिषद है और मैत्रेयनी है। इसके अलावा छांदोग्य और जाबाल दिया हुआ है, जाबाल एक ऋषि का नाम था, साथ में मांडुक्य उपनिषद और जाबाल उपनिषद। आप बताएं इसमें से कौन सा होगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर है उसमें आप देख सकते हैं कि जो पहले तीन आश्रम थे उसका उल्लेख छांदोग्य उपनिषद में प्राप्त होता है स्पष्ट तौर पे, और चारों आश्रमों का उल्लेख हमें कहाँ प्राप्त होता है? जाबालोपनिषद में प्राप्त होता है। तो इसका राइट आंसर फिर क्या होना चाहिए? सी वाला होना चाहिए। सी वाले को लगा लीजिए। इसके बाद पांचवें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। कौन सी पुस्तक आदि गुरु शंकराचार्य के द्वारा नहीं लिखी गई है? तो शंकराचार्य को भगवान शिव का साक्षात अवतार माना जाता था और दक्षिण भारत में इनका जन्म हुआ था और वहां से इन्होंने बहुत ही कम आयु में, मतलब किशोर वय जो होती है उस समय संन्यास धारण करके, जबकि इनकी माता नहीं चाहती थी क्योंकि ये इकलौते पुत्र थे, लेकिन वो वहां से निकल पड़ते हैं और धर्म की ध्वजा फहराने का संकल्प इनका रहता है। तो भारत के चारों कोनों पर ये चार मठों की स्थापना करते हैं और जो हिंदू धर्म यानी सनातन धर्म है उसको फिर से जीवित करते हैं। तो इन्होंने बत्तीस साल की अपनी छोटी सी आयु काल में वो कर दिया जो कि बड़े बड़े महात्मा अपने पूरी जिंदगी में नहीं कर पाते। अब इसमें आप देखें कि कौन सी पुस्तक शंकराचार्य के द्वारा नहीं लिखी गई है। तो उपदेश शास्त्री उन्होंने नहीं लिखा है, या फिर विवेक चूड़ामणि उन्होंने नहीं लिखा हुआ है, या भज गोविंदम स्त्रोत, ये एक तरह की स्तुति है गोविंद यानी भगवान कृष्ण की, इसे उन्होंने नहीं लिखा हुआ है, या फिर वेदांत दीप को नहीं लिखा है। तो देखिए बाकी ऊपर के तो ठीक है जो कि शंकराचार्य के द्वारा ही लिखे गए, लेकिन वेदांत दीप या वेदांत दीप इसकी रचना रामानुज ने की थी, संत रामानुज ने की थी, तो इसके रचयिता शंकराचार्य नहीं है। शंकराचार्य के द्वारा जितनी भी स्तुतियां रची गई हैं वो बहुत ही शुद्ध और एकदम तत्सम जो क्लिष्ट संस्कृत होती है उसमें रची गई। और ये आशु कवि थे, जो भी देखते थे उसको देखकर कविता यानी स्त्रोत रच देते थे। अब इसके बाद छठवें नंबर के क्वेश्चन को आप देखें, यहाँ पर मध्यकाल की बात हो रही है और मुगल काल के संबंध में जो शब्दावलियां प्रचलित थी, मतलब प्रशासन से जुड़ी हुई, जो मुगल का एडमिनिस्ट्रेशन था, उनसे जुड़े हुए जो वर्ड्स हैं वो यहाँ दिए हुए हैं, उनके अर्थ दिए हुए हैं। जैसे आप देखें कि मुस्तौफी जो होता था वो राजस्व सचिव होता था, ठीक है, और मुशरिफ समाचार संवाददाता होता था। वाकिया नवीस का काम था महालेखा परीक्षक वाले, यानी वो ऑडिटर जनरल होता था। साथ में मीर तोजक दिया हुआ है, तो ये क्या काम करता था? समारोह की देखरेख करता था, मतलब जो सेरेमनी वगैरह होता था उसमें ये मैनेजमेंट का काम करता था। तो आप बताएं कि इसमें से सही कौन सा है? देखिए इसमें अगर देखा जाए तो सही एकमात्र डी वाला है, यानी मीर तोजक, बाकी जितने हैं वो तो गलत दिए हैं। जैसे कि मुस्तौफी को आप देखें तो ये ऑडिटर जनरल होता था, ठीक है, मुस्तौफी जो होता था डी वाला सही है, मुस्तौफी जो होता था ये असल में ऑडिटर जनरल होता था। और मुशरिफ जो होता था ये रेवेन्यू सेक्रेटरी होता था, यानी राजस्व सचिव होता था, ठीक है। वाकिया नवीस, वाकिया मतलब होता है समाचार, तो इसकी ये नवीसी करता था, यानी उसे सुनाता था लोगों को, तो ये न्यूज़ रिपोर्टर होता था, यानी समाचार संवाददाता। इसके बाद सातवें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए ये जो शब्दावली है ना, प्रशासनिक शब्दावली, इसको देख लीजिएगा, मध्यकाल की जितनी भी है उसको देख लीजिएगा, मराठा प्रशासन की देख लीजिएगा, शिवाजी के दरबार वाली, इसके अलावा कृष्णदेव राय से संबंधित भी थोड़ा बहुत देख लीजिएगा, हालांकि उतना डीप में नहीं जाएंगे। और साथ ही साथ जो पीछे का है, जैसे मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन है, गुप्त काल की प्रशासनिक व्यवस्था है, उसमें से भी जो प्रशासनिक शब्दावलियां हैं उसको देख लीजिएगा। अब इसमें आप देखें कि एक तरफ लेखक दिए हुए हैं, दूसरी तरफ उनके जो फेमस वर्क्स हैं वो दे रखे हैं, यानी रचनाएं। अब आप इसमें देखें तो देखिए क्या दिया है, मिर्जा मोहम्मद कासिम, सही की तलाश आपको करनी है। मिर्जा मोहम्मद कासिम ने क्या लिखा? आलमगीर नामा। ईश्वर ईश्वर दास नागर, ये इनका नाम है लेखक का, तो इन्होंने मजमाउल बहरीन को लिखा है, जबकि नेमत अली खान ने फतुहात आलमगीरी को लिखा है और दारा यहाँ देखिए ये एक साथ दे दिया है। असल में दारा शिकोह का नाम ये है। दारा जो शब्द आप देख रहे हैं ना, दारा शिकोह औरंगजेब का बड़ा पुत्र जो था, माफ कीजिएगा शाहजहां का जो बड़ा पुत्र था, जो कि औरंगजेब का बड़ा भाई था, तो उसका नाम है। ये खुद बहुत बड़ा विद्वान था और जितने भी सनातन ग्रंथ हैं उसका इसने अध्ययन करके उनका अनुवाद करने का काम किया था। तो ये दारा शिकोह हो गया और ये वाकियाई हैदराबादी है, ये इस तरफ होगा, वाकियाए हैदराबादी या वाकियाए हैदराबादी, ये किताब का नाम है, ठीक है, और ये लेखक का नाम है दारा। तो आप बताइए कि सही कौन सा है। आठवें नंबर के, माफ कीजिएगा सातवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए, इसका केवल पहला वाला ही सही है, ऊपर वाला सही है, बाकी जितने हैं वो उल्टे सीधे मैच किए हुए हैं। अर्थात ईश्वरदास नागर को अगर आप देखें तो फतुहात आलमगीरी इन्होंने लिखा था, ठीक, और नेमत अली खान ने क्या लिखा था? वाकिया हैदराबादी या वाकिया हैदराबाद। और दारा शिकोह के द्वारा मजमाउल बहरीन को लिखा गया था, जिसमें कि सूफी संप्रदाय और जो इस्लाम था, इस्लामिक कल्चर था, उसके बीच में तालमेल बिठाने का प्रयास किया गया था और उसमें सनातन सभ्यता के भी कुछ तत्वों को डाला गया था। तो ये कुछ बातें हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, केवल पहला वाला सही था। नेक्स्ट प्रश्न संख्या आठ में कहा गया कि जो शब्दावली दी है उसका मीनिंग इधर दे रखा है, मतलब लेफ्ट और राइट में ऐसे करके दिया हुआ है। आप बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है और ये सल्तनत पीरियड जो था उससे बिलोंग करता है। तो आप देखिए अमीर बहर लिखा हुआ है, अमीर बहर, और ये नौकाओं के नियंत्रण का काम करता था, मतलब कंट्रोलर किसका था? बोट्स का। और साथ में वकील दार था जो कि खैरात और टकसाल विभाग को संभालता था, मतलब मिंट की देखरेख करता था, प्लस चैरिटी डिपार्टमेंट इसका था। साथ में जवाबित है, जवाबीत कहा जाता है इसे, तो ये स्टेट लॉज को बनाने और उसको कंट्रोल करने का, मतलब उसके रेगुलेशन का काम करता था। जहांदारी का काम क्या था? सुल्तान के द्वारा बनाए गए जो कानून होते थे उसी को जहांदारी कहा जाता था, ये कोई व्यक्ति नहीं है। अब आप बताएं कि इसमें से क्या, देखिए इसमें दो जो है वो व्यक्तियों के नाम है, मतलब पदों के नाम है, और दो जो है ये कानून या चीजें हैं। तो जवाबियत जो होता था ये राज्य के कानून होते थे, और जहांदारी जो होता था ये सुल्तान के द्वारा बनाए गए जो स्पेशल लॉज होते थे उसको कहा जाता था। अब इसमें एक गलत है, कौन सा गलत है आप बताइए। तो बी वाला गलत है, जो वकील दार का लिखा हुआ है ये असल में क्या होता था, शाही परिवार का प्रबंधक होता था, और यहाँ खैरात और टकसाल में उसको घुसा दिया गया है, तो यही गलत है, बाकी जो है वो तो ठीक है। इसके बाद आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। और नौवां क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि यहाँ पर क्रोनोलॉजी कौन सी सही होगी। तो मद्रास की संधि होती है, इसके अलावा सूरत की ट्रीटी होती है, तालेगांव की लड़ाई हो जाती है, सलबाई की संधि हो जाती है। अब आप बताएं कि इनका क्रम कौन सा है। तो ये जो नौवां है इसको आप अरेंज कर लीजिए, पहले तो डेट पता होगी तो ही अरेंज कीजिएगा। मद्रास की जो ट्रीटी होती है उसकी डेट है 1769, ठीक है। सूरत की जो ट्रीटी है उसकी 1775, तालेगांव वाला जो है युद्ध वो 1776 का है और सलबाई वाला 1782 का है। तो उसी हिसाब से अगर आप कीजिएगा तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ये पहले से मैच। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 10 को देखें।
कालानुक्रम में आपको अरेंज करना है, यहाँ बैटल ऑफ अर्काट है, बैटल ऑफ अंबर है, बैटल ऑफ वांडीवाश है, ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद है। इसे आप अरेंज करके देखिए पहले कौन सा और बाद में कौन सा। तो आप जानते हैं अंबर का युद्ध या बेदरा का युद्ध उसको कहा जाता है जो प्लासी के ठीक बाद होता है, और वांडीवाश उसके भी बाद होता है जहाँ फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी और जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है उसके बीच में निर्णायक युद्ध होता है और यहाँ से फ्रांसीसियों का पूरा सूपड़ा साफ हो जाता है। और इलाहाबाद की संधि जो है वो लास्ट में होती है बक्सर के भी बाद, तो आप उसी हिसाब से करिएगा। देखिए इसका सी वाला जो अरेंजमेंट है उसी क्रम में इसे बैठाएंगे। यहाँ आप देखें सी वाले के हिसाब से, सी वाले में क्या कहा है, दूसरा पहले होगा। कहने का तात्पर्य है कि अंबर की लड़ाई आपकी सत्रह सौ उनचास में होती है, 1749 में होती है। अर्कॉट का युद्ध होता है 1751 में, इलाहाबाद की संधि होती है 1765 में, ठीक है। और वांडीवाश वाला आप जानते ही हैं 1760 में होता है, तो इसी क्रम में करना था। इसके बाद चलते हैं आगे और अगले वाले को देख लेते हैं। मतलब सबसे लास्ट में इसमें कौन सा हुआ था, इलाहाबाद की संधि हुई थी। और ग्यारहवें प्रश्न को देखिएगा, इसमें कहा गया कि सही विकल्प का चयन कीजिए। तो वॉरेन हेस्टिंग्स के शासनकाल में कुछ जो इवेंट्स हुए थे उनके संबंध में दिया हुआ है। अब यहाँ देखिए उन्हें कालानुक्रम में आपको अरेंज करना है कि पहले कौन सा आया था, बाद में कौन सा आया था। और इसमें कालानुक्रम कहाँ नहीं है। यहाँ आप देखें प्रश्न जो है आपसे क्या पूछ रहा है कि कौन सी घटनाएं आपकी वॉरेन हेस्टिंग्स के समय में हुई थी। प्रश्न को समझना आवश्यक होता है, तो थोड़ा सा यहाँ बोलने में मिस्टेक हुआ। वॉरेन हेस्टिंग्स के समय में हुई घटनाएं सिर्फ आपको देखनी है। तो पिट्स इंडिया एक्ट उसके समय में आया था, या रोहिल्ला वार हुआ था, या सलवाई की संधि हुई थी, या एशियाटिक सोसाइटी जो बंगाल वाली थी वो एस्टेब्लिश हुई थी। बताइए वॉरेन हेस्टिंग्स के समय में कौन कौन सी चीजें हुई थी। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी वाला हो जाएगा, ये सभी हुआ था। मतलब पिट्स इंडिया एक्ट आता है, वॉरेन हेस्टिंग्स का जो समय है उसको आप याद रखेंगे तो काम हो जाएगा। 1773 से वॉरेन हेस्टिंग्स का जो टाइम है वो शुरू होता है और ये चलता है अच्छा खासा लंबा, मतलब 1785 तक। अब इसी के बीच में ये सब हुआ है। जैसे पिट्स इंडिया एक्ट को आप देख रहे हैं तो ये सत्रह सौ चौरासी में आता है। सत्रह सौ चौहत्तर का रोहिल्ला वार होता है, सलबाई की संधि आपने अभी पीछे देखी है 1782, और एशियाटिक सोसाइटी की स्टैब्लिशमेंट होती है 1784 में। तो ये सब इसी के रेंज में आता है, तो ये सब इसी के समय में हुआ था और इसीलिए राइट आंसर क्या होगा, सी वाला। इसके बाद बारहवें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। कहा गया है कि करेक्ट ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिएगा। तो यहाँ सर जॉन शोर के समय में वेल्लोर का विद्रोह होता है, वेल्लोर का सिपाही विद्रोह, और वेलेजली के समय में निजाम और मराठों के बीच में खुर्दा का युद्ध होता है। जॉर्ज बार्लो के समय में बेसीन की संधि या बसीन की संधि होती है, और कार्नवालिस के समय में श्रीरंगपट्टनम की संधि होती है। तो आप बताएं कि इसमें से सही कौन सा है। और इसे अगर आप ध्यानपूर्वक देखिए तो इसका डी वाला हो जाएगा। श्रीरंगपट्टनम वाला जो कार्नवालिस के साथ मैच किया है वो परफेक्ट है 1792, ठीक है, यहाँ सत्रह सौ बानवे की तारीख थी, वो डी सही है। इसके अलावा सर जॉन शोर के समय में निजाम और मराठों के बीच में खुर्दा का घमासान युद्ध होता है, सत्रह सौ पंचानवे की डेट थी। बसीन की संधि किसके समय में होती है, वेलेजली के टाइम में होती है 1802 में। और जॉर्ज बार्लो के समय में वेल्लोर का सिपाही विद्रोह होता है, ये 1806 की बात है। तो इस क्रम में है, फिलहाल डी वाला सही है। इसके बाद तेरहवें नंबर के क्वेश्चन में बढ़ चलते हैं। कहा गया है कि भारत में जो ब्रिटिश काल चल रहा था उसके दौरान जो वायसराय हुए थे, उन वायसरायों के समय में कौन-कौन सी घटनाएं हुई थी, वो यहाँ कुछ मिलान किया हुआ है, उसमें से जो सही है उसकी तलाश आपको करनी है।
तो लॉर्ड एल्गिन प्रथम के समय में यूरोपीय सैनिकों द्वारा श्वेत विद्रोह होता है, ठीक है, व्हाइट म्यूटनी होती है। और लॉर्ड कैनिंग के समय में क्या होता है? तो वहाँ भी आंदोलन होता है। साथ में जॉन लॉरेंस है, जिसके समय में कलकत्ता, बंबई और मद्रास में हाई कोर्ट्स की स्थापना होती है और लॉर्ड मेयो के टाइम में establishment of statistical survey of India ये होता है। अब बताइए इसमें से कौन सा सही है? यहाँ देख लीजिए, एक से ज़्यादा सही हो सकता है और कुछ भी सही नहीं हो सकता है, ये भी दिया है। देखिए, तेरहवें का करेक्ट आंसर ऊपर वाला ही है, ज़्यादा नीचे जाने की आवश्यकता नहीं है, तीसरा चौथा इसमें सही है। प्रश्न अनुसार तीसरा चौथा सही है, बाकी को देख लेते हैं। देखिए, लॉर्ड कैनिंग के समय में श्वेत विद्रोह होता है, ठीक है, डलहौजी आता है, डलहौजी अपना काम बिगाड़ कर जाता है, उसके बाद 1857 का रिवॉल्ट होता है और जैसे ही 1857 के रिवॉल्ट को दबाया जाता है वैसे ही व्हाइट म्यूटिनी हो जाती है। अंग्रेजों के निर्णय, ये जो श्वेत सेना थी मतलब अंग्रेजों की खुद की सेना थी, उसे पसंद नहीं आते हैं, तो ये विद्रोह होता है। तो ये आसपास का है, मतलब डेट क्या है, अठारह सौ उनसठ है, ठीक। और ये उस समय जो वायसराय था वो कैनिंग था, डलहौजी के जस्ट बाद कैनिंग आता है जो कि डलहौजी के किए हुए कामों का भुगतान करता है। और एल्गिन प्रथम जो था उसके समय में वहाँ भी आंदोलन होता है। जॉन लॉरेंस के समय में जो उच्च न्यायालय मतलब हाई कोर्ट्स है उनकी स्टैब्लिशमेंट होती है, 1865 की बात है। और लॉर्ड मेयो के समय में ये जो स्टैटिस्टिकल डिपार्टमेंट है इसकी स्थापना होती है, मतलब भारतीय सांख्यिकी सर्वेक्षण जो है वो स्थापित किया जाता है। तो ये कुछ बात है और इसका करेक्ट आंसर सिर्फ तीसरा चौथा है। इसके बाद आगे चलते हैं, मतलब नीचे वाले सही थे, ऊपर वाला इसमें सही नहीं था। प्रश्न संख्या चौदह को देखते हैं। प्रश्न संख्या चौदह में आपसे कहा गया कि गलत विकल्प का चयन कीजिएगा, तो रॉलेट सत्याग्रह होता है 1918 में, अहमदाबाद मिल हड़ताल होती है 1917 में, सैंडर्स को मार दिया जाता है 1928 में, बहुत पहले ही मार देना चाहिए था, लेट हो जाता है। और केंद्रीय जो विधानसभा थी मतलब सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली थी, उसमें ब्लास्ट होता है, बम ब्लास्ट किया जाता है, ये 1929 का था। किसका काम था ये बताने की आवश्यकता नहीं है। अब आप बताएं कि गलत क्या है, तो गलत देखकर मालूम हो रहा है इसमें से कौन सा गलत है। देखिए रॉलेट सत्याग्रह जो दिया हुआ है, अब इसे अगर आप ध्यान से देखें तो इसमें दो विकल्प आपके गलत है, गलत की तलाश करनी है और दो यहाँ गलत दे रखे हैं। जैसे कि अहमदाबाद मिल हड़ताल जो है वो 1918 की है, ठीक है, और यहाँ पर क्या दिया है 1917 दिया है, और ऊपर आप देख रहे हैं रॉलेट सत्याग्रह, तो ये 1918 का नहीं बल्कि 1919 का है। 2019 में इसके 100 साल पूरे होने पर एक समारोह भी आयोजित किया गया था, तो वो चीज़ गांधी जी के द्वारा स्टार्ट किया जाता है, अन्य नेता भी इसमें शामिल रहते हैं, लेकिन ये 1919 की तारीख है, तो दो तारीखें यहाँ पे गलत हैं। नीचे वाला सैंडर्स मर्डर वाला जो है वो तो ठीक है, 1928 हो गया, और लेजिस्लेटिव असेंबली वाला भी ठीक ठाक है, मतलब सिर्फ धमाका करना उद्देश्य था, किसी को मारना वहाँ पर्पज नहीं था क्रांतिकारियों का। तो यहाँ हमने देखा कि दो गलत हैं, दोनों को देख लीजिएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या पंद्रह को देखिए, गलत विकल्प का अब यहाँ भी आपको चयन करना है। तो भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी पर चढ़ा दिया जाता है 1931 में, ठीक। खेड़ा सत्याग्रह होता है 1918 में, काकोरी डकैती ट्रेन में जो लूटपाट होती है वो असल में 1925 में होती है, और वायसराय की ट्रेन को जलाने का प्रयास किया जाता है और वो तारीख थी 1930 की। तो आप बताएं कि इसमें से गलत कौन सा है।
देखिए, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन ये जो थी और हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन, इन्हीं के ये काम थे। जितने भी आप यहाँ देख रहे हैं, ये क्रांतिकारी गतिविधियों का सबसे प्रमुख क्रांतिकारी संगठन था। मतलब वैसे तो बहुत सारे छोटे बड़े संगठन पूरे देश भर में फैल जाते हैं, खासतौर पे असहयोग आंदोलन के रद्द होने के बाद जो युवा वर्ग था उसमें असंतोष पनपने लगता है और उसी का ही परिणाम था। पहले लोग गांधी जी पे डिपेंड थे, लेकिन बाद में गांधी जी का जो रवैया है वो लोगों को रास नहीं आता है, तो उसमें लोग अपना अपना जो रास्ता है वो तलाशते हैं। और इसमें आप देखिए कि दो पार्टियां, मतलब ये असल में एक ही पार्टी है, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन ये इसका शुरुआती नाम है। बाद में जब जो इसका सेकेंड फेज स्टार्ट होता है जिसमें भगत सिंह भी आकर इंक्लूड हो जाते हैं, तो पंडित जी यानी चंद्रशेखर आजाद और भगत सिंह के द्वारा ये फिर से एक बार री एस्टैब्लिश की जाती है, तो इसमें सोशलिस्ट वर्ड जुड़ जाता है। तो ये पूरा है। और जितने भी काम धंधे आप यहाँ देख रहे हैं, जैसे कि वायसराय की ट्रेन जलाने का प्रयास होता है, ये उन्नीस सौ उनतीस का है, और भगत सिंह राजगुरु सुखदेव को फांसी दी जाती है उन्नीस सौ इकतीस में, खेड़ा सत्याग्रह होता है उन्नीस सौ अट्ठारह में, लेकिन काकोरी की जो डेट है वो आप देख रहे हैं उन्नीस सौ पच्चीस, वो भी ठीक है। तो इसमें करेक्ट आंसर फिर क्या होगा, ट्रेन चलाने वाला जो दिया हुआ है ना, ये वाला, इसे आप देखिए, ये वाला जो इसमें काम है उन्नीस सौ तीस का नहीं है, ये कब होता है, ये उन्नीस सौ उनतीस में होता है। बाकी जितने हैं वो तो ठीक है, गलत हमें चुनना था तो हमने डी वाले को चुना है। इसके बाद आगे चलते हैं, खेड़ा सत्याग्रह को इसमें से निकाल दीजिए, तो बाकी जितने हैं वो एच आर ए और एच एस आर ए के सहयोग से या उसी के उसी के जरिए होते थे। इसके बाद सोलहवें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं, खेड़ा सत्याग्रह वो गांधी जी वाला जो मैटर है उसमें आता है। यहाँ देखिए, which of the following two incident are related to the same year, मतलब यहाँ आपको बताना है कि जो दो ढेर सारे इंसिडेंट दे रखे हैं, कुल मिलाकर चार हैं, तो उसमें से कौन से दो ऐसे हैं जो कि एक ही साल में हुए थे। तो इसमें आप देखें कम्युनल अवार्ड दिया है, गांधी इरविन पैक्ट है, दांडी मार्च है, और गांधी जी का जो फास्ट अनटू डेथ है, मतलब आमरण सत्याग्रह कहा जाता है, यानी तब तक आप भूख हड़ताल करेंगे जब तक मृत्यु नहीं हो जाती, या तो आपकी मांग मानी जाएगी या फिर मृत्यु होगी। तो अब इसमें से आप बताइए कि कौन से दो एक ही साल में हुए थे। तो इसे अगर आप ध्यानपूर्वक देखें तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी वाला हो जाएगा, पहला और चौथा। सांप्रदायिक अधिनिर्णय होता है और इसका नतीजा ये होता है कि गांधी जी काफी ज्यादा दुखी हो जाते हैं, और ये दुख की बात थी भी। पहले ही मर्ले मिंटो रिफॉर्म से जो बाकी कम्युनिटी थी उनको एकदम से अलग थलग करने का प्रयास किया गया था और अंग्रेज उसमें सफल रहते हैं फूट डालने में। अब यहाँ पर दलितों को भी एक अलग वर्ग की तरह से ट्रीट किया जाना, मतलब एक पृथक निर्वाचन क्षेत्र देने का मतलब ही था कि वो जो सनातन सभ्यता थी या जो मूल उनका धर्म था उससे कट जाते, और ये इन्हें पसंद नहीं आ रहा था, मतलब गांधी जी इसके पक्ष में नहीं थे, तो इसीलिए उन्होंने आमरण अनशन शुरू किया। बाद में अंबेडकर जी के साथ इनका समझौता होता है और दलितों को सीट आरक्षित करने के लिए ये राजी हो जाते हैं। तो ये सब आगे का मामला है, इसमें यही दोनों एक साल में हुआ था। बाकी जो है वो तो अलग अलग है, जैसे दांडी मार्च आप देख रहे हैं और गांधी इरविन पैक्ट, इनकी तारीखें अलग है। जैसे दांडी मार्च का बारह मार्च और बारह मार्च से शुरू होता है, छह अप्रैल को कंप्लीट होता है उन्नीस सौ तीस में, और गांधी इरविन के बीच में समझौता होता है, ये कब होता है, उन्नीस सौ इकतीस में होता है, गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए। तो करेक्ट आंसर इसका कौन सा हो जाएगा, पहला और चौथा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सत्रह को देखते हैं।
पूछा गया है कि कौन से दो अधिनियम एक ही वर्ष में प्रस्तुत किए गए थे? तो राजद्रोही सभा अधिनियम है, भारतीय समाचार पत्र अधिनियम है, विध्वंसक पदार्थ अधिनियम है और भारतीय प्रेस अधिनियम है। इसमें से आप देखें तो एक्ट वगैरह उनकी डेट देख लीजिएगा, इसमें करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी वाला हो जाएगा। मतलब राजद्रोही सभा अधिनियम जो है ये 1907 का है और भारतीय समाचार पत्र अधिनियम को आप देख रहे हैं ये 1908 का है। विध्वंसक पदार्थ अधिनियम ये भी 1908 का है और भारतीय प्रेस अधिनियम ये 1910 का है। तो इसमें दो एक जैसे कौन से हुए? बी वाला ऑप्शन चुन लेते हैं, यानी दूसरा तीसरा, वो एक ही साल यानी 1908 में हुए हैं। इसे आपने देखा तो बी वाले को चुन लेते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या अट्ठारह को देखिए। गलत विकल्प का आपको चयन करना है, इनकरेक्ट ऑप्शन। अब यहाँ देखिए कि कोल म्यूटनी जो है वो 1832 में होती है और पहाड़िया विद्रोह या पहाड़िया रिबिलियन जो है वो 1778 में होता है। नारकेल बेलिया विद्रोह जो है ये 1831 में होता है और इसमें से कुछ नहीं सही है, ये भी दिया हुआ है। अब इसमें से कुछ नहीं का मतलब आप समझ रहे हैं, यहाँ पर कुछ भी गलत नहीं है क्योंकि इनकरेक्ट पूछ रहा है। अब बताइए इसमें से कौन सा विकल्प चुने, तो ऊपर वाला चुन लेते हैं, गलत हमें चुनना था। कोल विद्रोह की जो तारीख है वो 1832 नहीं बल्कि 1831 है, बाकी तो ठीक ही दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, तो गलत हमें चाहिए था, हमने कोल म्यूटनी को चुना है। इसके बाद उन्नीसवें क्वेश्चन को देखते हैं। कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस नदी पर बाली मेला जल विद्युत संयंत्र बनाया गया है और किस नदी पर उरी जल विद्युत संयंत्र बनाया गया है। ये दोनों नदियों के नाम आपको बताने हैं। तो यहाँ तीस्ता और सतलज है, सिलेरू और सतलज है, तीस्ता झेलम है, सिलेरू झेलम है, आप बताइए। और ये जो उन्नीसवां है इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। सिलेरू नदी पर बाली मेला है और उरी जल विद्युत संयंत्र जो है ये किस पर बना है? झेलम पर बना है, तो इसका करेक्ट आंसर डी होगा। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या बीस को देखिए। करेक्ट ऑप्शन आपको इसमें से देखना है। तो बांग्लादेश, मणिपुर सीमा जो जिस राज्य की जिस देश के साथ लगती है वो दे रखा है। भूटान, नागालैंड, नेपाल, सिक्किम, म्यांमार, मेघालय, इस प्रकार से दिया है। आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। तो इसे अगर आप देखें तो बांग्लादेश की सीमा, बांग्लादेश जो कि पहले बंगाल का हिस्सा हुआ करता था, पूर्वी बंगाल, बाद में पहले विभाजन हुआ तो पाकिस्तान में गया, फिर पाकिस्तान के भी हाथ से निकल गया और एक स्वतंत्र राष्ट्र बन गया। तो फिलहाल बांग्लादेश से हमारी जो सीमाएं लगती हैं उसमें पश्चिम बंगाल है, मेघालय है, मिजोरम है, त्रिपुरा है और असम है। ठीक है, और भूटान से जो सीमा लगती है उसमें पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल, असम हो जाएगा। म्यांमार से जो लगती है उसमें अरुणाचल, नागालैंड, मिजोरम और मणिपुर का नाम आता है। नेपाल से बिहार, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश की भी लगती है, ओपन बॉर्डर है, और सिक्किम और पश्चिम बंगाल की भी लगती है। तो ये है पूरा। अब इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? सी वाला, नेपाल वाला सही है, बाकी जितने हैं वो गलत हैं। ठीक, क्यों गलत है वो आपने सुना। इसके बाद देखिए इक्कीसवें को गलत विकल्प यहाँ चुनना है आपको। तो जो पाक जल डमरू मध्य यानी स्ट्रेट है, जल डमरू मध्य का मतलब क्या होता है? दो स्थल खंडों को अलग करती हुई जो जल संधि होती है, पानी का एरिया होता है। तो ये भारत और श्रीलंका के बीच में है। ठीक है, मतलब भारत और श्रीलंका के बीच में जो स्थलीय खंड है उसको ये अलग करने का काम करता है। और डेविस स्ट्रेट जो है वो असल में ग्रीनलैंड और कनाडा को तोड़ती है। जिब्राल्टर स्टेट जो है वो स्पेन और मोरक्को के बीच में है। और यूकाटन स्टेट जो है ये असल में कहाँ पे है? मैक्सिको और यूएसए के बीच में है। अब इसमें से आप बताएं गलत क्या है।
तो 21 का राइट आंसर डी हो जाएगा। ये जो यूकॉटन आप देख रहे हैं ये मैक्सिको और क्यूबा के बीच में है, और यहाँ क्या दिया है, संयुक्त राज्य अमेरिका दे दिया है, तो वो गलत हो गया है। इसका डी वाला ऑप्शन रॉन्ग है, बाकी जितने हैं वो तो ठीक दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद बाईसवें को देखते हैं, इनकरेक्ट ऑप्शन अब यहाँ भी बताना है आपको। तो गौडी चुली माउंटेन, नगडी चल, नौगडी चुली या गौडी चुली इसे कहा जाता है, ये उच्चारण है इसका, मतलब एन का उच्चारण कभी करते हैं और कभी नहीं भी करते, ये प्रोनाउंसिएशन का अंतर हो गया। तो ये जो पर्वत है ये असल में कहाँ पे है, मनसालू क्षेत्र जो है, मतलब माउंट, मनसालू जो माउंटेन रेंज है नेपाल वाली, वहां पर स्थित है। साल्टेरो कांगड़ी माउंटेन कहाँ पे है, ये नेपाल में पड़ेगा, नेपाल इंडिया दोनों में पड़ेगा, ऐसा दिया हुआ है। और नंदा देवी पर्वत ये कहाँ पे है, तो भारत का जो उत्तराखंड राज्य है वहां पर है। नमचा बरवा ये चीन में पड़ता है। अब इसमें से गलत क्या है ये आपको बताना है। तो कोई भी पर्वत एक विशेष देश में सीमित रह जाए ऐसी आवश्यक बात नहीं है, मतलब वो कई सारे देशों में हो सकता है, पर्वतमालाएं फैली होती हैं, लेकिन इसमें से आपको गलत देखना था तो बी वाला गलत है, ठीक है। साल्टेरो कांगड़ी, साल्टेरो कांगड़ी कहाँ पे है, ये भारत में है, नेपाल में इसका जो यहाँ लोकेशन दे रखा है वो गलत है। बाकी जैसे गौड़ी चुली आप देख रहे हैं तो मनसालू वाला ठीक है, नंदा देवी वाला उत्तराखंड है, और नामचा बरवा वो चीन वाले एरिया में पड़ेगा, सही है। साल्टेरो कांगड़ी को इसमें से बाहर कर देते हैं, वही इनकरेक्ट है। इसके बाद तेईसवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए, करेक्ट ऑप्शन आपको यहाँ सेलेक्ट करना है, अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से जुड़ा हुआ। तो बाईसवीं जो पैरेलल लाइन है वो मिस्र और सूडान को अलग करती है, जो इकतीसवीं पैरेलल लाइन है वो संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा को अलग करती है। अड़तीसवीं समानांतर रेखा ये किसको अलग करती है, ईरान और इराक को डिवाइड करती है, मतलब बीच में बॉर्डर है, कहने का मतलब ये। और उनचासवीं समांतर रेखा जो है वो दक्षिण कोरिया और उत्तर कोरिया के बीच में है। अब इसमें आप देखें कि सही कौन सा है, तो 23 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए वाला हो जाएगा। ऊपर वाला सही है, बाईसवीं समांतर रेखा ये मिस्र और सूडान को अलग करती है, मतलब बीच में बॉर्डर बनाती है। बाकी अगर आप देखें इकतीसवीं समानांतर रेखा को ये वाले को चुन लेते हैं तो ईरान और इराक के बीच में है इकतीसवीं, और अड़तीसवीं कहाँ है, ये साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया के बीच में है। उनचासवीं जो है वो संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा के बीच में है, इसे याद रखिएगा। इसके बाद चलते हैं चौबीसवें प्रश्न की ओर। इसमें कहा गया है कि किस नदी तंत्र की लंबाई भारत में सबसे कम है, सबसे कम है। तो महानदी तंत्र है, कावेरी नदी तंत्र है, तापी है, नर्मदा है। अब इसमें आप देखें लंबाई के मामले में, तो लंबाई के मामले में तापी जो है वो सबसे छोटा पड़ेगा। महानदी की जो लंबाई है वो लगभग आठ सौ इक्यावन किलोमीटर है, ठीक। तापी का कितना है, 724 ही है। कावेरी का और ज़्यादा है, 805 है, मतलब महानदी से भी ज़्यादा है। नर्मदा का और ज़्यादा है, ठीक है। नर्मदा एक प्रमुख नदी है, गोदावरी जितनी लंबी नहीं है लेकिन फिर भी तो 1312 किलोमीटर है, ऐसे हो गया। तो इसमें से तापी बाहर हो जाएगा। और इसके बाद पच्चीसवें प्रश्न को देखिए, यहाँ कंट्री दी हुई है और उनकी जो कैपिटल है वो दे रखी है। सही क्या है वो आपको बताना है। तो किर्गिजा, किर्गिस्तान जो है उसकी राजधानी नूर सुल्तान है, ऐसा दिया हुआ है। कजाकिस्तान की राजधानी अशगाबात है और इसके अलावा तुर्कमेनिस्तान है, इसकी राजधानी बिश्केक है, जबकि दुशांबे जो है वो असल में तजाकिस्तान की राजधानी है। ये सब सोवियत संघ के विघटन से बने हुए देश हैं, स्थल अवरुद्ध हैं इसमें से अधिकतर। अब आप बताएं कि इसमें से सही कौन सा है। तो 25 का डी हो जाएगा। लास्ट वाला इसमें दिया हुआ है दुशांबे वाला, वही सही है। तजाकिस्तान वाला जो इसमें पेयर मैच किया है, तजाकिस्तान की राजधानी दुशांबे, दुशांबे, और बाकी जितने हैं वो गलत है। जैसे कि किर्गिस्तान का आप देख रहे हैं तो बिश्केक हो जाएगा।
मिला लीजिए। इसके अलावा कजाकिस्तान का नूर सुल्तान है, वो आप जानते हैं, और अशगाबाद किसका है? ये असल में तुर्कमेनिस्तान का है। तो यहाँ हमने देखा डी वाला एकमात्र सही था। 26 की ओर बढ़ते हैं और इसमें इनकरेक्ट आपको देखना है। तो लानकला दर्रा के बारे में पूछा जा रहा है। लानकला पास जो है, ये इसके बारे में गलत स्टेटमेंट इसमें से कौन सा है? तो कहा जा रहा है कि ये लद्दाख का जो क्षेत्र है, मतलब जो अक्साई चीन के अंदर आता है। अब ये अक्साई चीन, इसको नाम देना बहुत अच्छी बात नहीं है, लेकिन चीन ने जब जबरदस्ती कब्जा कर लिया है और छोड़ने का नाम नहीं ले रहा है। वो जमीन हमारी है, ठीक। तो वो अक्साई चीन नहीं है, बल्कि भारतीय अनाधिकृत जमीन है, जिसका कि अनाधिकार उन्होंने कर लिया है। तो अब यहाँ देखिए लद्दाख का जो वही चीन वाला कब्जे का एरिया है, वहां पर ये पड़ता है लानकला दर्रा। और मानसरोवर के जो तीर्थयात्री हैं, मतलब मानसरोवर जो तीर्थ है वहां जाने के लिए जो लोग जाते हैं वो इसी दर्रे से होकर जाते हैं, ठीक है। और साथ में लद्दाख और लासा को ये जोड़ने का काम करता है। दर्रे असल में क्या होते हैं, इनका ये तो बिगड़ा हुआ रूप है, मतलब बोलचाल में दर्रा कहा जाता है, लेकिन असल में ये द्वार होते हैं, यानी द्वार होते हैं, पर्वतों के बीच के दरवाजे होते हैं आर पार जाने के लिए। और चीनी प्राधिकरण ने शिनजियांग को तिब्बत से जोड़ने के लिए यहाँ पर एक रोड का निर्माण किया है। तो चीन आजकल हिमालय पर बहुत सड़क बना रहा है। अब इसमें ये बना भी सकता है, आप बताइए गलत क्या है। तो 26 का जो राइट आंसर है ना वो बी वाला है, बाकी सब सही है। बी वाले में समस्या है, मानसरोवर के जो तीर्थयात्री हैं वो यहाँ से होकर जाते हैं। जो मानसरोवर के तीर्थयात्री हैं वो लिपुलेख दर्रे का इस्तेमाल करते हैं, ये लानकला का इस्तेमाल नहीं करते हैं। हालांकि और भी रास्ते मानसरोवर पहुंचने के लिए पहुंचने के होते हैं, लेकिन यहाँ जो सबसे व्यवहारिक और ज़्यादा प्रचलित रास्ता है वो लिपुलेख दर्रा है और इसी दर्रे से होकर वो यात्रा करते हैं। तो ये जो दर्रा वाला यहाँ पे यात्रा का दिया था ना, वही गलत है। इसके बाद आगे चलते हैं। अगला वाला यानी 27 में कहा गया कि गलत विकल्प का चयन कीजिए। तो मैकाल हिल्स जो है वो असल में छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ और ओडिशा दो राज्यों में फैली हुई है। सोनपर की पहाड़ियां ये मध्य प्रदेश में पड़ती हैं। हजारीबाग की जो पहाड़ियां हैं वो झारखंड और छत्तीसगढ़ दोनों में बिलोंग करती हैं। राजमहल की पहाड़ियां अकेले झारखंड में हैं। तो आप इसमें से देखिए गलत क्या है, तीन सही होंगे, एक गलत होगा। और गलत इसका ऊपर वाला ही है। मैकाल रेंज कहाँ पे है? ये छत्तीसगढ़ में है और यहाँ उड़ीसा भी साथ में चिपका दिया है, तो उड़ीसा साथ में चिपकने की वजह से ये जो ऊपर वाला है वो गलत है। सोनपर की पहाड़ी मध्य प्रदेश को याद रखिएगा, यहाँ उड़ीसा नहीं होगा। और सोनपर वाला आपने देखा, हजारीबाग हिल्स जो है वो कहाँ पे है? झारखंड और छत्तीसगढ़ दोनों में है, झारखंड ही सिर्फ मत समझिएगा। और साथ में जो राजमहल की पहाड़ियां आप देख रहे हैं वो झारखंड, पहले बिहार में हुआ करती थी, अभी झारखंड में। इसके बाद 28 को देखते हैं। कहा गया कि राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 19 कितने राज्यों से होकर गुजरता है या गुजरती है, और राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 19 किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है। तो पहले तो आपको जिन जिन राज्यों से गुजरती है मतलब टोटल उनकी संख्या बतानी है, और साथ में उस राज्य का नाम भी चुनना होगा जहां से होकर ये पास नहीं करता है। तो आप देखें इसमें नीचे विकल्प दिया है और करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी वाला हो जाएगा। नेशनल हाईवे नंबर 19 बिहार, दिल्ली, हरियाणा, झारखंड, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल इन इतने राज्यों से होकर गुजरता है, ठीक है। तो यहाँ आप गिन लीजिए कितने राज्य हैं। डी वाले को पहले चुन लेते हैं, छह राज्य हो गए और छत्तीसगढ़ इसमें नहीं आता है तो वो बाहर हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं।
प्रश्न संख्या उनतीस, select the incorrect option among the following. तो दाचीगाम नेशनल पार्क ये जम्मू कश्मीर में है, इंद्रावती जो है वो छत्तीसगढ़ में है, नामदफा असम में है और वन विहार कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में। ऐसे दिया है। अब ये जो नेशनल पार्क है इसमें से इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा है जरा बताइए। तो सी वाला गलत है, नामदफा जो इसमें दिया हुआ है वो असम में कहाँ से चला जाएगा? वो अरुणाचल में है ना, उड़न गिलहरी वहां पे पाई जाती है जो कि लंबी छलांग लगाती है। बाकी जो है वो तो ठीक है, जैसे कि वन विहार नेशनल पार्क ये मध्य प्रदेश में हो गया, दाचीगाम जहाँ कश्मीरी हंगुल स्टैग पाया जाता है, लाल हिरन, वो जो नेशनल पार्क है वो जम्मू कश्मीर में है, इंद्रावती छत्तीसगढ़ में है। तो सी वाला इसमें गलत है, उसका करेक्ट आंसर अरुणाचल होगा। आगे बढ़ते हैं। हाँ, असम में कुछ नए नेशनल पार्क जोड़े गए हैं, वो भी आपको पता होना चाहिए। मतलब दो नए जोड़े गए हैं, एक तो रायमोना जोड़ा गया है और दूसरा जो है इसमें दिहांग पटकई जोड़ा गया है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तीस, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। तो कर्नाटक में है ओरंग बाघ अभ्यारण्य यानी टाइगर रिजर्व, और मध्य प्रदेश में है बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व, महाराष्ट्र में तडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व है और तेलंगाना में कवाल है। ये सब टाइगर रिजर्व के नाम है जो कि प्रोजेक्ट टाइगर के तहत बाघों के संरक्षण के लिए आरक्षित क्षेत्र हैं। अब बताइए इसमें से गलत कौन सा है? तो गलत इसका ऊपर वाला ही है, वो देखकर मालूम हो रहा है इतना सरल तरीके से दिया हुआ है। ओरंग आपने हजारों बार पढ़ा होगा असम में है, तो ये कर्नाटक में एकदम से कहाँ दक्षिण में पहुंच जाएगा, ठीक है, तो ये नहीं होगा और ऊपर वाला ही गलत है, बाकी सब तो सही है, उसको देखने की आवश्यकता भी नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पॉलिटी का क्वेश्चन है और इसमें दिया हुआ है कि भारत शासन अधिनियम 1935, इसमें केंद्र और राज्य के द्वारा, मतलब केंद्र के द्वारा राज्य के राज्यपालों की नियुक्ति का प्रावधान है, ठीक है। मतलब जो 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था उसमें ढेर सारे अनुच्छेद थे, तो उसी में ये प्रावधान किया गया कि appointment of state governors by the centre, और साथ में ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन जो है उससे हमने पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट को बोरो किया है। जो यूएस का कॉन्स्टिट्यूशन है वहां से हमने ऑफिस ऑफ गवर्नर का जो पूरा प्रावधान है उसको लिया हुआ है, जबकि कैनेडियन जो कॉन्स्टिट्यूशन है वहां से हमने इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशियरी को सीखा है। अब आप बताएं कि इसमें से सही कौन सा है? तो थर्टी फर्स्ट करेक्ट आंसर क्या होगा? बी वाला हो जाएगा। संसदीय शासन प्रणाली हमने ब्रिटेन से ली है, ठीक है। संसद की जो हमारी व्यवस्था है वो ज्यादातर कमोबेश ब्रिटिश जो कॉन्स्टिट्यूशन है या ब्रिटिश जो व्यवस्था है उसी से बिलोंग करती है, थोड़ा सा सामयिक परिस्थिति के हिसाब से उसमें परिवर्तन आया है। बाकी जितने हैं वो इसमें गलत दिए हैं। जैसे कि आप देखें राज्यपाल का कार्यालय, ये असल में मतलब जो ऑफिस ऑफ गवर्नर आप देखते हैं वो 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से लिया गया है। साथ में अमेरिकी कॉन्स्टिट्यूशन से हमने न्यायपालिका की स्वतंत्रता को लिया हुआ है और कनाडा का जो संविधान है वहां से हमने केंद्र के द्वारा जो राज्य में राज्यपालों की नियुक्ति की जाती है उसको लिया हुआ है। इसके बाद चलते हैं बत्तीसवें प्रश्न की ओर जो कि नीचे ही है और इसमें कहा गया है कि किस राज्य के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के लिए या प्रशासन से संबंधित प्रावधान छठवीं अनुसूची में नहीं दिए गए हैं और ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायतों से संबंधित कितने सब्जेक्ट शामिल हैं ये भी आपको बताना है। दो चीजें हैं, तो ये दोनों प्रश्न एक साथ तो कभी नहीं आएंगे, लेकिन दो इन्फॉर्मेशन आपको अगर एक प्रश्न में मिल जा रही है तो इससे बेहतर क्या हो सकता है और अच्छा रिवीजन हो जाएगा। इस उद्देश्य से इसे बनाया गया है। अब आप बताएं इसमें से कौन सा पेयर सही होगा।
तो थर्टी टू का राइट आंसर इसमें सी हो जाएगा। देखिए, छठवीं अनुसूची में अगर हम देखें तो असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के लिए जो जनजातीय क्षेत्र है उनके प्रशासन के बारे में स्पेशल प्रोविजन वो दिखते हैं। और जो इलेवेंथ शेड्यूल है उसमें हम देखते हैं पंचायतों की शक्तियां, प्राधिकार और जिम्मेदारी, और इसमें टोटल सब्जेक्ट कितने हैं, ट्वेंटी नाइन, और इसीलिए हमारा जो राइट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा। मणिपुर उससे बाहर है और उनतीस सब्जेक्ट है। इसके बाद थर्टी थ्री को देखते हैं, प्रश्न संख्या तैंतीस, करेक्ट ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है वेरियस पार्ट ऑफ जो कॉन्स्टिट्यूशन है उनके बारे में, मतलब किस भाग में क्या प्रावधान किया गया है। तो भाग दो में हम देखते हैं directive principle of state policy को, ऊपर ही झूठ बोला। इसके अलावा भाग तीन में हम सिटीजनशिप के बारे में पढ़ने लगे हैं आजकल, पहले नहीं पढ़ते थे, आजकल पढ़ रहे हैं। और भाग चार जो है उसमें हम फंडामेंटल राइट के बारे में देखते हैं, साथ में भाग चार ए जो है उसमें हम फंडामेंटल ड्यूटीज को देखते हैं, मौलिक कर्तव्य बाद में जोड़े गए हैं तो उसको देखते हैं। अब आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है? तो सही इसका वही मौलिक कर्तव्य वाला है जो कि बाद में जोड़े गए थे, मतलब बीच में घुसाने की जगह नहीं मिल रही थी। भाग चार और भाग पाँच के बीच में या भाग तीन और भाग चार के बीच में घुसाने का स्थान नहीं मिल रहा था, तो उसमें एक क्लॉज बना दिए, मतलब पार्ट फोर क्लॉज ए आप कह सकते हैं, जिसमें कि जो फंडामेंटल ड्यूटीज हैं वो दिखाई देती हैं, बाकी जो है वो गलत है। जैसे नागरिकता जो है भाग दो में है, या आपने हजारों बार देखा होगा, इतनी तो मोटी चीज़ है, अनुच्छेद रटना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, लेकिन पार्ट तो पता होना चाहिए। तो नागरिकता जो है वो भाग दो में है, मौलिक अधिकार आपके भाग तीन में है, भाग चार में नीति निदेशक तत्व है, और उसी के साथ ये सप्लीमेंट चिपका हुआ है मौलिक कर्तव्य। ठीक, राज्य की कुछ ड्यूटीज हैं तो वो जो डीपीएसपी है उसमें दिखाई देती है, और जो नागरिक या नागरिकों की ड्यूटीज हैं वो जो मौलिक कर्तव्य हैं उसके अंदर दिखाई देती हैं, तो वो भाग चार ए हो गया। तो इसमें करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, बाकी सब गलत है। इसके बाद थर्टी फोर को देखते हैं। इसमें कहा गया कि under which of the following article the provision of early childhood care and the education to children below the age six year have been given. ये प्रावधान कहाँ पर किया गया, मतलब कौन से आर्टिकल में आपको दिखता है। और साथ में ये भी पूछा गया है कि under which of the following article the provisions related to fundamental duties have been given, मतलब कौन से अनुच्छेद में, अभी आपने पीछे देखा है सेम चीज, तो फंडामेंटल ड्यूटी का जो कॉन्सेप्ट है या प्रावधान है वो हमें कहाँ दिखाई देता है, कौन वाले अनुच्छेद में है। अब आप देखें तो इसमें अगर आप देखें ध्यान से, उसमें पीछे हमने भाग देखा यानी पार्ट देखा, अब यहाँ पर हम आर्टिकल देख रहे हैं। तो 34 का राइट आंसर हो जाएगा बी वाला, जो आर्टिकल नंबर 45 है, पैंतालीसवां अनुच्छेद, उसमें हम देखते हैं provision for early childhood care and the education to children below the age of six year. ठीक है, और जो 51 ए है या 51 क कह लीजिए आप, उसमें मौलिक कर्तव्य को हम देखते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर इसीलिए बी वाला है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो कि है 35। यहाँ आपको बताना है कि सही कौन सा है, तो right to freedom of religion ये आर्टिकल नंबर 28 में है। राइट अगेंस्ट एक्सप्लोटेशन, शोषण के विरुद्ध जो अधिकार है वो आर्टिकल नंबर 18 में है। राइट टू फ्रीडम ये आर्टिकल नंबर 24 में है, और राइट टू इक्वालिटी ये आर्टिकल नंबर 22 में है। सही विकल्प का आपको चयन करना है और इसमें सही सिर्फ ऊपर वाला है, ठीक है, बाकी जितने हैं। अब इसमें ऊपर वाले में कौन सा, ए चुनिएगा या बी चुनिएगा?
देखिए, समानता का अधिकार जो है ना, वो असल में आर्टिकल नंबर 18 के अंदर अंदर आता है, अंतर्गत आता है। और स्वतंत्रता का अधिकार ये हम अनुच्छेद 22 में देखते हैं। शोषण के विरुद्ध अधिकार अगर देखें तो ये अनुच्छेद 24 में दिखाई देता है। धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार हम अनुच्छेद 28 में देखते हैं। तो इसमें जो धर्म की स्वतंत्रता वाला है वही एकमात्र सही दिया है। इसके बाद छत्तीसवें को देखते हैं। इसमें कहा गया कि कौन से उपबंध को संसद के साधारण बहुमत के द्वारा अमेंड नहीं किया जा सकता, मतलब उसमें संशोधन नहीं किया जा सकता है। तो quorum in parliament, salaries and allowances of member of parliament या फिर डीलिमिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनरीज, बताइए इसमें से कौन सा? नॉन ऑफ these का भी ऑप्शन मौजूद है। फिलहाल इसका करेक्ट आंसर डी ही हो जाएगा। देखिए, संसद के साधारण बहुमत के द्वारा अगर हम देखें तो संसद में जो गणपूर्ति यानी कोरम होता है वो भी हो जाएगा। संसद के सदस्यों के वेतन भत्ते का जो काम है, मतलब उसके बारे में निर्णय वगैरह वो सब हो जाएगा। और निर्वाचन क्षेत्रों का पुनर्निर्धारण ये भी हो जाएगा। ये सब साधारण बहुमत से किए जाने वाली चीजें हैं, तो इसमें गलत कुछ भी नहीं। इसके बाद 37 को देखते हैं, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन. अब यहाँ देखें, राम जेठमलानी केस जो है उसमें आर्टिकल 32 के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियों का दर्शन हम करते हैं। नमित शर्मा मामला जो है उसमें व्यक्ति की स्वतंत्रता और गरिमा का जो प्रश्न है वो उठता है। कुलदीप नायर मामले में इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी या इंडिपेंडेंट जुडिशियल सिस्टम जो है उसके बारे में चर्चा होती है। और एल चंद्र कुमार का जो मामला था उसमें power of high court under article 226 and 227 वो हम देखते हैं। आप बताएं कि इसमें से इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा है। तो 37 का राइट आंसर सी हो जाएगा। देखिए, राम जेठमलानी मामला ये 2011 का था, मतलब अनुच्छेद 32 के अंतर्गत जो सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियां हैं उसको हम देखते थे, ठीक है। और उसके साथ अगर देखें, यहाँ हमें गलत चाहिए था ना, तो गलत कौन सा है? सी वाला है, कुलदीप नायर वाला। अब इसमें नमित शर्मा मामला भी ठीक ठाक है, 2013 का ये मामला था, व्यक्ति की गरिमा स्वतंत्रता वाला। अखिल भारतीय न्यायाधीश संघ का जो मामला था, ठीक है, अखिल भारतीय न्यायाधीश संघ का जो मामला था 2002 का, उसमें स्वतंत्र न्यायिक प्रणाली का उल्लेख किया गया था और यहाँ दिया हुआ है कुलदीप नायर मामला, इसीलिए ये गलत है, बाकी सब तो ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 38 को देख लेते हैं, जिसमें पूछा गया है कि which of the following state do not come under the eastern zonal council, मतलब जो ईस्टर्न जोनल काउंसिल है उसके अंतर्गत कौन सी स्टेट जो है वो नहीं बिलोंग करती है। और where is the headquarter of eastern zonal council located, ये भी आपको बताना है लोकेशन, तो आप देखकर बताएं, यहाँ राज्य और लोकेशन दिया हुआ है। 38 का बी वाला सही है। देखिए, पूर्वी क्षेत्रीय परिषद यानी ईस्टर्न जोनल काउंसिल जो है उसमें अगर हम देखें तो बिहार राज्य है, झारखंड भी है, पश्चिम बंगाल है, उड़ीसा है और कोलकाता इसका हेडक्वार्टर है। ये है पूरा, तो इसमें से आपका छत्तीसगढ़ बाहर है। इसके बाद 39 को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 39। यहाँ जो क्वेश्चन दिया है इसमें पूछा गया है कि सही कौन सा है, तो आर्टिकल 124 ए, ये ए क्या है, ये क्लॉज है, तो इसके अंतर्गत हम राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग के बारे में देखते हैं या नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन के बारे में पढ़ते हैं। जो अनुच्छेद 127 है उसमें हम कार्यवाहक और कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति के बारे में देखते हैं। और साथ में 128 नंबर का जो आर्टिकल है उसमें हम सुप्रीम कोर्ट To be the court of record, मतलब जो अभिलेख न्यायालय के रूप में उच्चतम न्यायालय की भूमिका है उसको देखते हैं। और सभी सही है ऐसा भी दिया हुआ है, तो आप बताइए इसमें से कौन सा होगा? केवल पहला वाला सही है, ठीक है। डी का यहाँ सभी सही होने का मतलब ये नहीं कि सबको टिक मार देंगे। जो 124 क दिया हुआ है ना न्यायिक नियुक्ति आयोग वाला, वो सही है। बाकी जो है जैसे आप देखिए 126 जो आर्टिकल है उसमें हम कार्यवाहक और कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति को देखते हैं और यहाँ 127 दिया हुआ है तो वो गलत है। और 129 जो है उसमें हम अभिलेख न्यायालय के रूप में जो सुप्रीम कोर्ट की अपनी भूमिका है, रोल है, उसको देखते हैं। तो यहाँ नीचे वाले दोनों गलत है, केवल पहला वाला सही है। इसके बाद 40 नंबर के क्वेश्चन को देखिए, इसमें कहा गया कि जो सही विकल्प है उसका चयन कीजिएगा। तो यह जो अधिनियम है यानी एक्ट है, ये त्रिपुरा त्रिपुरा की विधानसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों के आरक्षण का प्रावधान करता है। अब ये कौन सा है, मतलब कौन सा संशोधन है, आपको असल में ये बताना है। तो यहाँ देखिए इकहत्तरवां, बहत्तरवां, तिहत्तरवां, चौहत्तरवां दिया हुआ है और इसमें से हो जाएगा बहत्तरवां, ठीक है। बहत्तरवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे, ये अधिनियम त्रिपुरा की विधानसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए जो सीटों के आरक्षण की बात थी उसका प्रोविजन करता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी वाला। इसके बाद चलते हैं इकतालीसवें प्रश्न की ओर। यहाँ देखिए फिजिकल क्वांटिटी दी हुई है, अब यहाँ से फिजिक्स यानी साइंस स्टार्ट हो रहा है। तो फिजिकल क्वांटिटी दी है और उसकी जो यूनिट है वो दे रखी है। तो बोल्ट्जमैन कांस्टेंट जो है उसकी उसकी यूनिट क्या है, वो जूल पर केल्विन है। प्लैंक कांस्टेंट जो है उसकी यूनिट यानी मात्रक जो है उसे हम देखें तो जूल सेकेंड है। आवेग का मात्रक यानी जो इंपल्स होता है उसका मात्रक क्या है, न्यूटन मीटर है। जबकि कैलोरीफिक वैल्यू जो होती है यानी कैलोरी मान उसे कहा जाता है हिंदी में, तो उसका मात्रक क्या होता है, जूल पर किलोग्राम होता है। अब इसमें आप मात्रक देख लीजिए और बताइए गलत कौन सा है। तो गलत इसका सी वाला है, ठीक है। जूल सेकेंड जो आप देख रहे हैं, माफ कीजिएगा सी वाले को पहले मार्क कर लेते हैं, इंपल्स, ठीक है। इंपल्स का न्यूटन सेकेंड होता है और यहाँ क्या दिया है, न्यूटन मीटर दिया है। बल गुणे समय, आवेग बराबर क्या होता है, बल गुणे समय सूत्र के हिसाब से। तो बल का मात्रक हो गया न्यूटन और समय का मात्रक हो गया सेकंड। एसआई पद्धति या एमकेएस दोनों में आप देख सकते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग न्यूटन मीटर तो होगा नहीं, मीटर क्या है, लंबाई नापने का मात्रक है, तो आवेग वाला इसमें गलत दिया है, बाकी सब सही है। इसके बाद आगे चलते हैं, प्लैंक कांस्टेंट और बोल्ट्जमैन कांस्टेंट की हजारों बार पूछी जाती है, तो इसको देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 42 को देखिए, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। साइंस का ये भी क्वेश्चन है, फिजिक्स का, एस्ट्रोनॉमिक्स का। अब इसमें आप देखें प्रकाश का वेग जो है वो निर्वात में, जहां पर किसी भी प्रकार का वायुमंडल या वायु की उपस्थिति ना हो, वहां पर three into ten to the power eight metre per second होता है। मीटर पर सेकेंड क्या है, ये वेलोसिटी को मेजर करने की यूनिट है। और तीन गुणे दस की घात आठ, दस की घात आठ का मतलब समझ रहे हैं, एक के आगे दस, माफ कीजिएगा, एक के आगे आठ जीरो लगा दीजिए, इतनी बड़ी संख्या, और उसका तीन में मल्टीप्लाई कर दीजिए। सोचिए कि कितना तेज वो एक सेकंड में चल लेता है, मतलब प्रकाश। और निरपेक्ष शून्य, शून्य यानी इसको एब्सोल्यूट जीरो कहा जाता है, तो ये कितना होता है, minus two seventy three point one five degree Celsius होता है, ऐसा कुछ। और एवोगैड्रो नंबर जो है, केमिस्ट्री में आपने बहुत इसकी वैल्यू रख के कैलकुलेशन किए होंगे, तो एवोगैड्रो नंबर इसका मान कितना होता है, ये six point zero two three into ten to the power twenty three mole होता है। मोल पदार्थ की मात्रा को नापने का मूल मात्रक है। और इसमें से कुछ भी गलत नहीं है, ऐसा भी दिया हुआ है। तो फोर्टी टू का राइट आंसर फिर क्या होना चाहिए? सब तो सही दिया है, इसमें जितना है वो सब ठीक दिया है, तो डी वाले को चुन लेते हैं, फिर कुछ भी गलत नहीं, ठीक है, जितने हैं वो सब परफेक्ट है। इसके बाद फोर्टी थ्री को देखते हैं। यहाँ पर आपको इनकरेक्ट ऑप्शन तलाशना है। तो आप देखिए कि एक बार में दस की घात तीन पास्कल होता है, ठीक है, एक डाइन में दस की घात माइनस पाँच न्यूटन होता है। डाइन जो है वो बल को नापने का सीजीएस पद्धति का मात्रक है और न्यूटन जो है वो एमकेएस में इस्तेमाल होता है। साथ में आप देखें कि एक किलोवाट घंटा जो है इसमें छत्तीस गुणे दस की घात पंद्रह, माफ कीजिएगा, दस की घात पाँच जूल होते हैं और एक अर्ग में ten to the power minus seven यानी दस की घात माइनस सात जूल इतने होते हैं। आप बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है? तो गलत इसका ऊपर वाला है, एक बार में दस की घात माइनस, माफ कीजिएगा, दस की घात पाँच पास्कल होता है, ठीक है, तो ये इसका मात्रक है और यहाँ पर कितना दिया है, तीन दिया है, तो वो गलत हो गया है। बाकी जितने हैं वो तो ठीक है, एक डाइन में दस की घात माइनस पाँच न्यूटन, उलट देंगे तो एक न्यूटन में दस की घात पाँच डाइन होता है, ठीक है। वैसे ही किलोवाट घंटा का अगर आप जूल में कन्वर्ट करेंगे तो एक किलोवाट घंटा में छत्तीस गुणे दस की घात पाँच जूल के आसपास आएगा और एक अर्ग ये जूल के उसमें देखा जाए तो दस की घात माइनस सात जूल के बराबर होगा, ऐसा हमने देखा। ऊपर वाला सिर्फ गलत है, यहाँ टेन टू दी पावर जो थ्री दे दिया है। इसके बाद फोर्टी फोर को देखते हैं। करेक्ट ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है तो विटामिन बी वन की कमी से चर्म रोग हो जाता है, यानी जो चमड़ी के जितने भी विकार हैं वो पैदा होते हैं, और विटामिन बी थ्री जो है उसकी कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है, एनीमिया हो जाता है बी सिक्स की कमी से, और पेलाग्रा रोग हो जाता है बी सेवन की कमी से। सही कौन सा है? तो सही इसका सी वाला है, ठीक है। जो विटामिन बी सिक्स की कमी से एनीमिया दिया हुआ है वही एकमात्र सही है। बी वन की कमी से बेरी बेरी होता है, बी थ्री की कमी से पेलाग्रा होता है, ठीक है, और जो बी सेवन है उसकी कमी से चर्म रोग हो जाता है। ये सब आपने देखा। हालांकि पेलाग्रा में भी वही चीज होती है, चमड़ी ही प्रभावित सबसे पहले होती है। खैर इसमें सी वाला सही है। इसके बाद फोर्टी फोर, फोर्टी फाइव को देखते हैं। करेक्ट ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है तो पहले तो स्टेटमेंट देख लीजिए। यह रक्तचाप और रक्त की मात्रा के नियमन में मदद करता है, मतलब उसके रेगुलेशन में काम करता है, और यह नसों और मांसपेशियों के समुचित कार्य में भी मदद करता है। तो ये कौन सा पदार्थ है जो कि शरीर में इतना ज्यादा महत्वपूर्ण है? फास्फोरस, जिंक, मैग्नीशियम या फिर सोडियम? और 45 का राइट आंसर डी हो जाएगा, सोडियम, ठीक है। सोडियम जो है ये रक्तचाप और रक्त की मात्रा को नियमित करने का काम करता है, साथ ही नसों और मांसपेशियों को ठीक ढंग से काम करने के लिए प्रेरित करता है। तो सोडियम की कमी अगर शरीर में हो जाए तो हमें किस तरह की समस्या होगी, आप इसका अंदाजा लगा सकते हैं। हालांकि जो बाकी है वो बेकार नहीं है, लेकिन यहाँ जो उद्देश्य और काम दिया था वो इसी का है। इसके बाद 46 को देखते हैं। करेक्ट ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है तो बी फाइव जो है इसका रासायनिक नाम कोबालामिन है, विटामिन बी फाइव, और विटामिन बी सिक्स को हम लोग रसायन की भाषा में यानी केमिस्ट्री की लैंग्वेज में पायरिडॉक्सिन कहते हैं, बी ट्वेल्व को पेंटेथोनिक एसिड कहते हैं और टोकोफेरॉल कहते हैं विटामिन डी को, ठीक। अब इसमें आप देखिए तो सही विकल्प इसमें से कौन सा होगा फिर? बी जो फोर्टी सिक्स का बी वाला ऑप्शन है उसको ध्यान से देखिए, वो सही है। बी सिक्स वाला जो पायरिडॉक्सिन दिया है, बाकी जितने हैं वो गलत दिए। तो जो सही जानकारी है उसको भी पहले अरेंज कर लेते हैं। पायरिडॉक्सिन वाले को पहले चुन लेते हैं जो कि हमारा उत्तर है। देखिए विटामिन बी फाइव इसको पेंटोथेनिक एसिड कहा जाता है, ठीक है, इसका रासायनिक नाम ये है। और बी ट्वेल्व जो है इसको कोबाल्मिन कहते हैं, और विटामिन ई जो होता है उसको टोकोफेरॉल कहते हैं, और यहाँ दे दिया है विटामिन डी तो वो गलत हो गया है। इसके बाद फोर्टी सेवन को देखते हैं। पूछा गया है कि which of the following vitamin is not a water soluble vitamin. अब इसमें आप देखिए कि वसा में घुलने वाले जो विटामिन होते हैं और जो वाटर में डिजॉल्व होने वाले विटामिन होते हैं, दोनों की अपनी अपनी कैटेगरी। जो जल में घुलनशील विटामिन होते हैं वो शरीर से आसानी से बाहर रिलीज हो जाते हैं, निकल जाते हैं, तो उनकी खुराक हमें लेनी पड़ती है बाहर से। और जो वसा में घुलनशील होते हैं वो शरीर में कुछ टिक कर रहते हैं स्थायी तौर पे। अब इसमें आप बताइए कि जल में घुलनशील कौन सा नहीं है। समस्या ये है कि यहाँ पे विटामिन का नंबर न देकर उनका रासायनिक नाम दिया है, तो आपको थोड़ा पहचानने के लिए मेहनत करनी होगी। अब बताइए, तो देखिए पानी में घुलनशील जो विटामिन है उसमें बायोटिन आता है, नियासिन आता है, पिरिडीन आता है, इसके अलावा आ, मतलब पायरिडीन आता है, और इसके अलावा फोलिक एसिड आता है। फोलिक एसिड भी क्या है, पानी में घुलनशील है। और डी जो विटामिन डी जो होता है ये वसा में घुलनशील होता है, ठीक है। विटामिन डी को अगर आप देखें तो ये वसा में घुलनशील होता है, फैट सॉल्युबल होता है, और इसे रसायन की भाषा में क्या कहते हैं, कैल्सीफेरॉल। कैल्शियम के संश्लेषण में ये सहयोग करता है। तो इसमें से करेक्ट आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा, जो कि जल में घुलनशील नहीं है, वो कैल्सीफेरॉल है। इसके बाद 48 को देखते हैं। करेक्ट ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। तो हाइड्रोजन की खोज जोसेफ प्रीस्टले ने की थी, हीलियम की खोज कैवेंडिश ने की थी, ऑक्सीजन को जैनसन ने खोजा था, मतलब जैनसन ने खोजा था, और वैक्यूम क्लीनर जो घर की सफाई में इस्तेमाल होता है उसको सेसिल बूथ ने खोजा था, ह्यूबर्ट सेसिल बूथ इनका नाम था। आप बताएं कि इसमें से सही कौन सा है। तो 48 का राइट आंसर हो जाएगा डी वाला, ठीक। ह्यूबर्ट सेसिल बूथ वाला एकदम परफेक्ट है। हाइड्रोजन की खोज खोज करने वाले कैवेंडिश थे, हीलियम की खोज जैनसन ने की थी, ऑक्सीजन की खोज प्रीस्टले ने की थी। तो ये इस प्रकार से होगा, केवल इसका जो डी वाला है वो सही है। इसके बाद 49 को देखते हैं। यहाँ पर आपको ये बताना है कि ये जो मिश्र धातुएं हैं इनका कॉम्बिनेशन इसमें से गलत कौन सा है। तो मैग्नेलियम नाम की जो धातु है उसको बनाने के लिए एल्यूमिनियम में हमें मैग्नीज मिलाना पड़ता है। जर्मन सिल्वर अगर हमें बनाना है तो उसमें हमें कॉपर, जिंक और निकल को एक निश्चित अनुपात में मिलाना होगा। डच मेटल अगर आपको तैयार करना है तो कॉपर और जिंक का कॉम्बिनेशन तैयार करना होगा। अब इनकरेक्ट आप देखिए इसमें से कौन सा है, तो ऊपर वाला ही गलत है जो मैग्नेलियम लिखा हुआ है। मैग्नेलियम बनाने के लिए आपको यहाँ मिलते जुलते नाम से भी तो आप थोड़ा पकड़ सकते हैं, मैग्नेलियम, मैग्नीशियम, ऐसे आप इसमें आराम से कर सकते हैं। तो यहाँ देख लीजिए एल्यूमिनियम में मैग्नीशियम मिलाते हैं तो बन जाता है मैग्नेलियम। एल्यूमिनियम का ल और मैग्नेलियम मतलब जो टोन है वो मैग्नीशियम की इस प्रकार से जो बनने वाली नई मिश्र धातु है उसका नाम हम देखते हैं, बाकी सब सही है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, इसका ए वाला गलत था। क्वेश्चन नंबर 50 को देखिएगा, करेक्ट ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। कॉमन नेम दिया हुआ है, केमिकल नेम दिया हुआ है।
तो पायरीन जो है इसका नाम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, लिथॉर्ज का नाम कार्बन टेट्राक्लोराइड है और लूनर कॉस्टिक जो है उसका नाम सिल्वर नाइट्रेट है, जबकि हाइड्रोलिथ जो है उसका नाम लेड मोनोऑक्साइड है। तो आप बताएं कि सही कौन सा है। देखिए इसमें सही आपका केवल सी वाला है। पायरिडीन जो है वो कार्बन टेट्राक्लोराइड क्लोराइड के तौर पे दिखाई देता है। इसके अलावा लिथार्ज जो है वो लेड मोनोऑक्साइड होता है। लूनर कॉस्टिक हम किसको कहते हैं? सिल्वर नाइट्रेट को। हाइड्रोलिथ कहते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को। तो करेक्ट आंसर फिर क्या होगा? लूनर कास्टिक वाला होगा, यानी सी वाला। इसके बाद 51 को देखिए, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। तो नगद नकदी फसल जो है उसमें कपास का नाम है, वाणिज्यिक फसल यानी जो कॉमर्शियल क्रॉप है उसमें रबर आता है, जो प्लांटेशन क्रॉप है उसमें कॉफी का पौधा होता है और एनर्जी क्रॉप में जेट्रोफा होता है। गलत क्या है आप बताइए। तो इसमें अगर आप देखें तो कोई भी उत्तर सही नहीं है। असल में नकदी फसल में कपास आती है, ठीक है, तो वो तो ठीक है। अब यहाँ चूंकि हमें गलत चाहिए था और जो वाणिज्यिक फसलें होती हैं उसमें रबर का नाम आता है, रोपण फसल जो है उसमें भी रबर का नाम आता है, ठीक है। रबर जो है वो असल में वाणिज्यिक भी है और प्लांटेशन क्रॉप में भी आती है, इसके प्लांट्स ही रोपे जाते हैं। खैर, और इसके अलावा रोपण फसल में काफ़ी भी आती है, काफ़ी का पौधा होता है। एनर्जी क्रॉप जो है उसमें जेट्रोफा। तो इस प्रकार से सब सही मैच है। और यहाँ पूछ रहा है गलत, तो कुछ भी इसमें से सही नहीं दिख रहा है, फिर जितने हैं वो ठीक है, बस इतना जानिए। इसके बाद 52 को देखते हैं। यहाँ पर कहा गया कि धान की तीन फसलें, मतलब मौसम अच्छा रहेगा, धान के अनुकूल रहेगा, आर्द्रता रहेगी, तापमान बढ़िया, वर्षा, तो धान जो है वो तीन बार उगाया जा सकता है। तो वो तीन मौसम की फसलें दी हुई है, औस, अमन और बोरो। कौन से राज्य में नहीं बोई जाती? तो पहले ये देखिए कि कहाँ कहाँ बोई जाती। देखिए असम, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा, यहाँ पर धान के लिए पर्याप्त अच्छी जलवायु होती है और इसी कारण तीन फसलें होती हैं, औस, अमन और बोरो। लेकिन इसमें से सिक्किम बाहर हो जाएगा, ठीक है, सिक्किम में ऐसी कोई भी परिस्थिति नहीं दिखाई देती, तो बी वाला। इसके बाद 53 को देखिए, एजोला और नील हरित शैवाल का उपयोग धान की फसल में अब किस चीज की आपूर्ति के लिए किया जाता है? जैव उर्वरक के तौर पे ये आपको बताना है। और संयुक्त राष्ट्र ने वर्ष, यहाँ नंबर आपको देखना है कि जो वर्ष है उसको अंतर्राष्ट्रीय चावल वर्ष के तौर पे घोषित किया। पेयर आप देख लीजिए, नाइट्रोजन और 2004 दिया है, वैसे ही ह्यूमस और 2004 है, फिर 2005 वाले भी विकल्प है। 53 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए वाला, ठीक, ऊपर वाला सही है, नाइट्रोजन और 2004 वाला नाइट्रोजन की आपूर्ति के लिए होता है और ये 2004 में मनाया गया था, मतलब उसी को सेलिब्रेट किया गया था। इसके बाद 54 को देखते हैं, नवीनतम विकसित किस्म मक्के की इसमें से पूछा है कि कौन सी नहीं है, यानी तीन होंगी तो उसको देख लीजिएगा। पूसा अली है, शंकर फाइव है, पूसा बेकर है और दक्कन शंकर वन फिफ्टीन, वन हंड्रेड फिफ्टीन है, ऐसे दिया हुआ है। तो 54 का सी वाला हो जाएगा पूसा बेकर। पूसा बेकर किसकी प्रजाति है? ये गेहूं की प्रजाति है। बेकर से आप बेकरी समझ लीजिए, और बेकरी का मतलब क्या, मल्टीपर्पज जो फ्लोर होता है उसके लिए इसको जाना जाता है। तो बेकरी उद्योग में मैदे का इस्तेमाल या आटा जो होता है इसी पर्पज से, उसी की प्रजाति के हिसाब से इसे उगाया जाता है। तो ये है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के द्वारा इसको विकसित किया गया है और बाकी जितने हैं वो मक्के की नवीनतम विकसित किस्म है, तो उसको भी याद रखिएगा। फिलहाल इसमें से ये बाहर हो जाएगा। इसके बाद 55 को देखते हैं, क्रॉप दिया है, वेराइटीज दी हुई है, इसमें से सही आपको देखना है।
तो चने की किस्म है पूसा चमत्कार, मटर की किस्म है वरदान, मूंग की किस्म है पूसा प्रगति और उड़द की किस्म है पूसा 105। आप बताएं सही कौन सा है? तो सही इसका ऊपर वाला है। चने की किस्म है पूसा चमत्कार, ठीक है, मटर की पूसा प्रगति है, मूंग की पूसा 105 है और उड़द की है वरदान। इस प्रकार से होगा। तो इसमें एकमात्र चना वाला ठीक दिया है। इसके बाद 56 को देखिए, कहा जा रहा है कि इरूसिक अम्ल कौन से तेल में पाया जाता है और ये मनुष्य के स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक है और इसमें कौन सा प्रोटीन बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है? माफ कीजिएगा, इसमें से किसमें प्रोटीन की मात्रा सर्वाधिक पाई जाती है? ये दो अलग-अलग प्रश्न हैं, यहाँ तक एक क्वेश्चन है और उसके बाद ये नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो दो जानकारियां हैं, इसे आप देखिए। रिफाइंड ऑयल है और साथ में फ्लैक्स सीड यानी अलसी अर्थात तीसी है, सरसों का तेल है और तीसी है, और रिफाइंड, रिफाइंड ऑयल या रिफाइंड तेल है और इसके साथ सीसम है यानी तिल है। इसके बाद सरसों का तेल और तिल दिया हुआ है। आप बताएं इसमें से कौन सा होगा पेयर? तो 56 का राइट आंसर बी हो जाएगा। सरसों के तेल में इरूसिक एसिड पाया जाता है और ये मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है, ठीक इस प्रकार से। और तिल में 50% तेल होता है, ठीक है, 50% तो ऑयल की मात्रा मतलब चिकनाई की मात्रा होती है और 18 से लेकर 20% प्रोटीन होता है। अलसी में अगर देखा जाए तो 33 से लेकर 47% तेल और 36% प्रोटीन होता है। तो उसी आधार पर हमें आंसर देना था और इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। सबसे ज़्यादा देखना था तो फ्लैक्सीड। इसके बाद 57 को देखते हैं। कहवा की फसल यानी जो कॉफ़ी होती है उसके बारे में इनकरेक्ट ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। तो इसे 15 से लेकर 18 डिग्री सेल्सियस औसत वार्षिक तापमान की आवश्यकता होती है, मतलब इतना टेम्परेचर उसे साल भर चाहिए होता है। 150 से लेकर 250 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा चाहिए होती है और कहवा का उत्पादन 600 मीटर से लेकर 1600 मीटर की ऊंचाई पर सबसे उत्तम माना जाता है। अब इसमें से कौन सा, अ, सही है वो आपको देखना है और कौन गलत है। अब देखिए इसमें अगर आप डी वाले को चुनेंगे नॉन ऑफ these का मतलब ये हो जाएगा कि जितने हैं वो सभी सही। तो 57 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी वाला। इसमें जितने हैं वो सभी सही हैं और गलत पूछ रहा है तो इसमें से कुछ भी गलत नहीं, ठीक है, जितने दिए हैं वो ठीक है। इसके बाद 58 को देखते हैं। Select the incorrect option among the following fact related to sugar cane. अब गन्ने के बारे में दिया हुआ है तो तापमान जो है इसको चाहिए होता है 21 से 38 डिग्री सेल्सियस, वर्षा चाहिए होती है 75 से 100 सेंटीमीटर और गन्ने का रस जो होता है उसमें अगर देखा जाए मैच्योर शुगर केन जूस में जो शर्करा की मात्रा है वो कितनी होती है 60 से 70%। और गन्ने में जो रोग लगता है वो है रेड रॉट। तो आप बताएं कि इसमें से ये जो 58 आप देख रहे हैं करेक्ट आंसर क्या होगा? ए वाला हो जाएगा। यहाँ पर हमें चाहिए था इनकरेक्ट, तो टेम्परेचर गलत दिया हुआ है। 21 से लेकर 38 कुछ ज्यादा हो गया, इतना तापमान में तो गन्ना बेकार हो जाएगा। ये 21 डिग्री सेल्सियस से लेकर 27 डिग्री सेल्सियस के बीच में होना चाहिए और थोड़ा कम ही रहे, मतलब 21 के ही आसपास रहे तो बेहतर है, ठीक। और वर्षा जो है इसको बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए होती है, लेकिन तब भी एक ठीक मध्यम वर्षा चाहिए होती है 75 से लेकर 100 सेंटीमीटर।
और परिपक्व गन्ने के रस में 60 से 70 परसेंट और रेड रॉट वाला वो सब परफेक्ट है, सिर्फ इसमें गलत कौन सा था, पहला वाला। इसके बाद 59 को देखते हैं। कहा जा रहा है कि in which of the following crop thiamine is not found, thiamine किसमें नहीं पाया जाता है, और in which of the following crop riboflavin is not found. तो राइबोफ्लेविन और थाइमीन असल में होते क्या है, पहले तो ये मालूम होना चाहिए। अब इसमें आप देख लीजिए, पहले फसलों के नाम, काजू दिया है और बेल दिया है, अखरोट और पपीता है, बादाम काजू है और लीची अनानास है। आप देखकर बताएं तो थाइमीन असल में पाया जाता है काजू, अखरोट, बादाम और अनानास में। और राइबोफ्लेविन किसमें पाया जाता है, बेल के फल में पाया जाता है, इसके अलावा पपीते में मिलता है, काजू में भी मिलता है और लीची में भी मिलता है। ठीक है, तो काजू में दोनों पाए जाते हैं, ये याद रखिएगा। इसमें हमने देखा तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी वाला। इसके बाद आगे चलते हैं, डी वाले को हमने क्यों चुना है, क्योंकि जिसमें ना पाया जाए वो बताना था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी को देखिए, इसमें पूछा गया है कि नींबू में जो डाईबैक रोग लगता है वो किसकी वजह से होता है, और साथ में येलो स्पॉट डिसऑर्डर रोग जो है ये किसके कारण होता है, ये दो चीजें आपको बतानी है। तो किस तत्व की कमी से होता है असल में ये बताना है। कॉपर और जिंक की कमी से होता है, बोरान और जिंक होगा, या फिर कॉपर और मॉलिब्डेनम होगा, या बोरान और मॉलिब्डेनम होगा। देखिए सिक्सटी का राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी वाला। कॉपर की कमी से डाईबैक और येलो स्पॉट डिसऑर्डर जो है वो मॉलिब्डेनम की कमी से होता है, और इसीलिए इसका करेक्ट आंसर है सी वाला। इसके बाद 61 को देखते हैं, इनकरेक्ट ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। तो आर्थिक कार्यक्रम समिति 1947 में, बॉम्बे प्लान आता है 1944 में, गांधीवादी योजना आती है 1944 मतलब 1944 में, और सर्वोदय प्लान आता है 1949 में। अब इसमें आप देखकर बताएं कि गलत क्या है, तो गलत इसका डी वाला है, बाकी जितने हैं वो तो ठीक है। जो सर्वोदय योजना है उसकी डेट 1950 है और यहाँ पर 1949 दिया हुआ है, तो यही एकमात्र गलत है। इसके बाद 62 को देखते हैं, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन. पहली पंचवर्षीय योजना ये हेराल्ड डोमर मॉडल पर आधारित थी, तीसरी पंचवर्षीय योजना महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी, चौथी वाली जो थी उसमें हरित क्रांति और एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम चलाया गया था, मतलब उसको बल दिया गया था। और पांचवी योजना ये 20 सूत्रीय कार्यक्रम था, इसमें मतलब 20 पॉइंट, पॉइंट वाला प्रोग्राम था और गाडगिल का फार्मूला इसमें इस्तेमाल किया गया था। आप बताइए गलत कौन सा है, तो बासठवें का करेक्ट आंसर इसमें बी हो जाएगा, मतलब बी वाला गलत है। ये जो महालनोबिस वाला दिया है ना, ये तीसरी नहीं थी, ये दूसरी थी, दूसरी पंचवर्षीय योजना थी जो कि महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी, पीसी महालनोबिस। बाकी जितने हैं वो ठीक हैं। अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 63 में कहा गया कि कौन सी एक योजना है जो कि सातवीं पंचवर्षीय योजना से संबंधित नहीं है। देखिए जो फाइव ईयर प्लान पीछे चले हैं, मतलब जब तक योजना आयोग का अस्तित्व था तब तक, तो इनमें तरह तरह की योजनाएं लॉन्च की जाती थी, मतलब पाँच साल का पूरा एक डेटाबेस तैयार किया जाता था कि उसी के अकॉर्डिंग काम किया जाएगा और एक लक्ष्य रखा जाता था कि उसे हम पाँच साल में अचीव करेंगे। तो ये पूरा होता था। अब इसमें कई सारी योजनाएं होती थी। तो आप बताएं सातवीं पंचवर्षीय योजना में कौन सा प्लान या कौन सा जो प्रोग्राम है वो शामिल नहीं है। प्रधानमंत्री रोजगार योजना, इंदिरा आवास योजना, जवाहर रोजगार योजना या फिर सेंट्रल रूरल सैनिटेशन प्रोग्राम यानी केंद्रीय ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका, ए वाला हो जाएगा, प्रधानमंत्री रोजगार योजना।
ये जो प्रधानमंत्री रोजगार योजना है ये 1993 की है और वो समय किसका है? आठवीं पंचवर्षीय योजना का है, न कि सातवीं। तो इसमें से जो प्रधानमंत्री रोजगार योजना है उसको बाहर कर लीजिए, बाकी जितने हैं वो सातवीं से बिलोंग करते हैं। चलिए ये वाला सही है इसका। इसके बाद 64 को देखते हैं। यहाँ पूछा गया कि when was the first world environment day observe, पहली बार कब मनाया गया था? तो 5 जून की तारीख तो थी ही, लेकिन जो सन है या समय है वो आपको बताना है। तो ये 1973 में पहली बार मनाया गया था, ठीक है। 1973 में 5 जून की जो तारीख है उस पर इसे मनाया गया था। तो जरा कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कि ये जो पर्यावरण दिवस है ये इसी तारीख पर क्यों मनाया गया, क्या वजह थी। इसके बाद 65 को देखते हैं। Which of the following fact about heterotroph is not correct. इसमें से कौन सा विषम पोषी यानी हेट्रोट्रॉप के बारे में सही नहीं है? तो ये प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से अपने भोजन का उत्पादन करने में सक्षम होते हैं, मतलब फोटोसिंथेसिस करते हैं और अपना भोजन खुद बना लेते हैं। ये पौधों और जानवरों से प्राप्त जो जैविक भोजन होता है यानी ऑर्गेनिक फूड होता है उस पर निर्भर होते हैं। इन्हें सूक्ष्म उपभोक्ता और बृहत उपभोक्ता में विभाजित किया जा सकता है, मतलब ये माइक्रो कंज्यूमर भी हो सकते हैं और मैक्रो कंज्यूमर भी हो सकते हैं। और नॉन ऑफ these को अगर आप चुनेंगे तो इसका मतलब होगा कि कुछ भी गलत नहीं है, अर्थात सभी सही है। तो देखकर बताएं। 65 का राइट आंसर ए हो जाएगा। देखिए प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से ये अपने भोजन का उत्पादन करने में असमर्थ होते हैं, नहीं कर सकते हैं। और ये पौधों और जानवरों से प्राप्त जैविक भोजन पर निर्भर होते हैं। ये दोनों एक दूसरे के विरोधी कथन थे, तो उसमें से कोई एक ही सही हो सकता था, ठीक है। और इन्हें डिवीजन जो किया है वो परफेक्ट है कि माइक्रो और जो मैक्रो है उसमें इसका कंज्यूमर के तौर पर डिवीजन होता है। तो इसमें हमने देखा कि जो ऊपर वाला है वही गलत है। यहाँ जो कहा है ना कि प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से अपना भोजन खुद बना लेते हैं, ये गलत है। इसके बाद छाछठवें को देखिए, करेक्ट ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। तो कहा गया है कि टुंड्रा बायोम जो है, बायोम्स के बारे में आपने एनवायरनमेंट में पढ़ा होगा, तो टुंड्रा बायोम जो होता है उसमें भौगोलिक विशेषता कौन कौन सी पाई जाती है? तो एवरेज टेम्परेचर वहाँ का 30 डिग्री सेल्सियस होता है। रेनफॉल वहाँ पे 25 सेंटीमीटर पर ईयर, मतलब औसत वार्षिक वर्षा 25 सेंटीमीटर के आसपास होती है, यानी बहुत कम। स्नोफॉल जो है वो असल में 25 से 50 सेंटीमीटर मोटाई वाली बर्फ का होता है और पूरे साल भर होता है पर ईयर। उपर्युक्त सभी। अब बताइए टुंड्रा बायोम, तो टुंड्रा बायोम की अगर बात करें तो भौगोलिक विशेषता में इसमें अगर देखा जाए, यहाँ सही विकल्प का आपको चयन करना है ना, तो बी वाले को चुन लीजिए जो वर्षा की मात्रा दी। बाकी जितना है वो गड़बड़ है, जैसे कि 10 डिग्री सेल्सियस का जो औसत तापमान है वो होता है, उससे कम ही रहता है, उससे ज़्यादा नहीं होता है, बल्कि माइनस में चला जाता है, बहुत कम हो जाता है। और हिमपात की अगर बात करें तो 10 से लेकर 20 सेंटीमीटर पर वर, प्रतिवर्ष के हिसाब से यहाँ 50 दे दिया है, कुछ ज़्यादा हो गया है, तो एकमात्र इसका बी वाला ही सही। इसके बाद सड़सठवें को देखते हैं। कंट्री और रीजन मतलब दिया हुआ है, यानी क्षेत्र या देश, और ग्रासलैंड वहाँ जो पाए जाते हैं वो दिए हुए हैं। जैसे कि दक्षिण अमेरिका में कंपोज पाया जाता है, उत्तरी अमेरिका में प्रेयरीज, ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स और उत्तरी अमेरिका का लानोस भी है, ऐसे दिया हुआ है। नॉर्थ अमेरिका में यहाँ दो दे रखे हैं। आप बताएं इनकरेक्ट कौन सा है?
तो इनकरेक्ट इसका डी वाला है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स और उत्तरी अमेरिका में प्रेयरी, इसके अलावा लानोस जो आप देख रहे हैं ना, ये वेनेजुला में मतलब साउथ अमेरिका में पड़ता है, और यहाँ दिया है नॉर्थ अमेरिका, तो वही गलत है, डी वाला। इसके बाद अड़सठवें को आप देखिए, 2001 से लेकर 2011 के बीच में वैधानिक नगरों की संख्या में कितनी वृद्धि हुई है, मतलब जो सिचुएटरी टाउन्स हैं उनके नंबर में कितना इजाफा हुआ है ये आपको बताना है। एक दशक का समय है 10 साल का, तो 248, 246, 242, 244, इसमें से आप बताइए। देखिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, 242, इतनी बढ़ोतरी हुई है। 242 वाला ऑप्शन इसमें कौन सा है, सी वाला है। इसके बाद उनहत्तरवें प्रश्न को देखते हैं, 69 करेक्ट ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। तो उत्तर प्रदेश में तीन योजनाबद्ध नगर है यानी प्लांट सिटी है, कौन कौन सी है, तो नोएडा है, ग्रेटर नोएडा है और न्यू कानपुर सिटी है। इसके अलावा मध्य प्रदेश में अगर देखा जाए तो प्लांट सिटी में न्यू सागर सिटी का नाम आता है। इसके अलावा बिहार में भी इस प्रकार का है बिहार शरीफ, तो आप बताएं कि कौन सा सही है। सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन का राइट आंसर ए हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में तीन योजनाबद्ध नगर हैं, नोएडा, ग्रेटर नोएडा और न्यू कानपुर सिटी, ठीक है, ये हो गया। और उसके अलावा मध्य प्रदेश में अगर देखा जाए तो कोई नहीं, अभी तक कोई नहीं। साथ में बिहार में अगर देखें तो वहां भी कोई नहीं है, और यहाँ दोनों के नाम दे रखे हैं, तो एकमात्र केवल पहला वाला ही सही है। तो यूपी वाला याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है। इसके बाद 70 नंबर के क्वेश्चन को देखिएगा, यहाँ जनगणना के आंकड़े पूछे जा रहे हैं 2011 वाले ही हैं कि निम्नलिखित में से किस राज्य में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत सबसे ज्यादा है। राज्य की अपनी जनसंख्या के बारे में दिया है, मतलब उसी को आधार बना के आपको देखना है। तो हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, राजस्थान है कि उत्तर प्रदेश? बी वाला हो जाएगा उत्तराखंड, ठीक है। यहाँ ध्यान दीजिएगा, नगरीय जनसंख्या प्रतिशत में आपको देखनी है और with reference to states own population, ये ध्यान देना है, मतलब उसकी खुद की जनसंख्या के आधार पर तय करना है, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश का कितना है, ये दस दशमलव जीरो है। उत्तराखंड का अगर खुद की आबादी के एवज में देखा जाए तो थर्टी पॉइंट टू है, राजस्थान का ट्वेंटी फोर पॉइंट नाइन है और यूपी का ट्वेंटी टू पॉइंट थ्री है परसेंटेज वाइज। तो इसमें से करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, उत्तरा, उत्तराखंड हो जाएगा। इसके बाद सेवेंटी वन को देखते हैं, जनगणना 2011 के आंकड़ों के हिसाब से ग्रामीण क्षेत्रों और शहरी क्षेत्रों में शिशु लिंगानुपात क्या है, मतलब एक हजार पुरुषों पर, पुरुष यहाँ नहीं होंगे बल्कि बच्चे होंगे यानी बालक शिशु होंगे, उनकी तुलना में बालिकाओं की संख्या यही दी हुई है। तो बताइए यहाँ ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों का दिया हुआ है, करेक्ट आंसर क्या होगा, 71 का राइट आंसर हो जाएगा सी वाला। शिशु लिंगानुपात जो है वो 923 है ग्रामीण मामले में और 905 है शहरी मामले में। थोड़ा सोचने वाली बात है कि गांव क्षेत्र में ज्यादा है और जो शहरी क्षेत्र है उसकी तुलना में कम है। फिलहाल इसका राइट आंसर हो जाएगा सी वाला, यानी ज्यादा पढ़ने लिखने के बाद आदमी थोड़ा विकृत हो जाता है। इसके बाद 72 को देखते हैं, यहाँ कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला उत्तर प्रदेश के सबसे अधिक जनसंख्या वाले चार जिलों के अंतर्गत नहीं आता है। तो प्रयागराज तो रहबे करेगा, वो कहाँ जाएगा। बाकी जो है उन्हें आप देखिए, सबसे ज्यादा जनसंख्या वाले जो पांच जिले हैं अगर आपको पता होंगे तो आप आराम से कर लेंगे। प्रयागराज पहले नंबर पे आबादी के मामले में और साइज के हिसाब से भी, मुरादाबाद सेकंड पोजीशन पे है, फिर गाजियाबाद है, फिर आजमगढ़ है, फिर जाकर राजधानी है लखनऊ, ये लोग हैं। तो इसमें से बाहर कौन सा होता है जो कि नहीं आता है इसमें, तो करेक्ट आंसर क्या होगा? लखनऊ हो जाएगा। यहाँ चूंकि जो चार है उनको पूछ रहा है, अगर पांचवा पूछता तो लखनऊ आ जाता, लेकिन लखनऊ इसमें चौथे में शामिल नहीं है। इसके बाद 73 को देखते हैं। पूछा गया है कि कौन सा जिला उत्तर प्रदेश के न्यूनतम दशकीय वृद्धि दर वाले चार जिलों के अंतर्गत नहीं आता है, मतलब जहां पे मिनिमम डिकेडल ग्रोथ पॉपुलेशन की दर्ज की गई उसमें शामिल नहीं है। तो कानपुर नगर, देवरिया, हमीरपुर या बागपत। तो न्यूनतम दशकीय वृद्धि यानी 2001 से लेकर 2011 के बीच में सबसे कम कहाँ पर ग्रोथ हुई है वो आपको देखना है। तो सबसे कम ग्रोथ वालों में कानपुर है, उसके बाद हमीरपुर है, फिर बागपत है, फिर फतेहपुर है, फिर देवरिया है। तो इससे बाहर फिर कौन सा हो जाएगा? इसका देवरिया हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पांच जिलों की बात हो रही है और यहाँ चार ही है। ठीक, तो चार में देवरिया नहीं आएगा ना, वो तो बाद में चला गया, यानी पांचवें नंबर पर चला गया। इसके बाद चलते हैं आगे, पांचवें छठवें नंबर पर चला गया। देखिए यहाँ पे अगले वाले को 74 में कहा गया कि फसल के उत्पादन में उत्तर प्रदेश देश में दूसरे स्थान पर है। तो देश में किस उत्पादन के मामले में दूसरे स्थान पे है आपको देखना है। ये शहद का उत्पादन है, मशरूम का उत्पादन है, बॉटल गार्ड यानी लौकी का उत्पादन है, या फिर वीट का उत्पादन है। किसके प्रोडक्शन में यूपी जो है वो देश में सेकेंड पोजीशन पे। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी वाला, शहद, मशरूम, गेहूं के उत्पादन में यूपी पहले नंबर पर है और लौकी की पोजीशन में दूसरा स्थान है। तो पहले पोजीशन पे कौन है? लौकी के उत्पादन में पहली पोजीशन पे कौन है? बिहार राज्य है। ठीक, तो इसमें आपका जो सी वाला ऑप्शन है वो इससे बाहर हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ आप देखें दूसरे स्थान पर लौकी के उत्पादन में है। 75 को देखिए, क्रॉप दिया है और फर्स्ट इन प्रोडक्शन दिया हुआ है। तो मूली के उत्पादन में फतेहपुर, यूपी के संदर्भ में आपको देखना है, तो मूली के उत्पादन में फतेहपुर जिला है। आलू के उत्पादन में मैनपुरी अव्वल है। प्याज का उत्पादन सबसे अधिक आगरा में होता है और अमरूद के मामले में बदायूं नंबर वन है। तो सही क्या है फिर? तो सही इसका एकमात्र डी वाला है, अमरूद वाला। हालांकि इलाहाबादी अमरूद काफ़ी फेमस है, लेकिन अमरूद का ओवरऑल अगर प्रोडक्शन देखा जाए तो बदायूं होगा। बाकी अगर आप देखें तो मैनपुरी मूली, ठीक है, मूली मैनपुरी आप ऐसे याद कर लीजिए, और आलू आगरा वाला और प्याज जो है वो फतेहपुरी। ऐसे थोड़ा ट्रिक लगा के याद करेंगे या थोड़ा उसको कविता की तरह से डिजाइन करके याद करेंगे तो आसानी से याद हो जाएगा, नहीं फैक्ट जो है वो दिमाग से उड़ जाएंगे। तो इसका डी वाला सही है, अमरूद और बदायूं वाला। इसके बाद देखिए अगला वाला 76, यहाँ पर आपको बजट दिया हुआ है, मतलब यूपी का बजट दिया हुआ है 2021-22 लेटेस्ट वाला। उसके आंकड़े के हिसाब से आपको ये बताना है कि वस्तु और सेवा करके कितने करोड़ रुपए उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने इकट्ठे किए, मतलब टैक्स के तौर पे कितना इकट्ठा किया है। तो यहाँ आप देखिए तिहत्तर हज़ार दो सौ पचासी है, इसके बाद तिहत्तर हज़ार आठ सौ बावन है। एग्जैक्ट आंकड़ा आप, आपसे पूछा जा रहा है, तो तिहत्तर हज़ार दो सौ पचासी होगा। जो ऊपर वाला है वही सही है, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स के तौर पे तिहत्तर हज़ार दो सौ पचासी करोड़ रुपए, काफ़ी ज़्यादा है। तो इसे हमने देखा। इसके बाद 78 को देखते हैं, माफ़ कीजिएगा 77 को देखते हैं। उत्तर प्रदेश के श्रम विभाग में लगभग, अब यहाँ वैकेंट जो स्पेस है वहाँ पे आपको संख्या भरनी है, तो इतने श्रमिक पंजीकृत हैं। साथ में पहली बार शहरी क्षेत्रों में दिहाड़ी मजदूरों के लिए लगभग कितने राशन कार्ड जारी किए गए हैं वो संख्या भी बतानी है यूपी बजट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ संख्या दे रखी है, अब आप बताएं इसमें से कितना होगा। तो देखिए श्रम विभाग के अंतर्गत अगर देखा जाए तो 20 लाख श्रमिक पंजीकृत हैं और उससे कहीं ज्यादा दुगना तिगुना पंजीकृत नहीं है, वो उससे बाहर है, फिलहाल 20 लाख। और पहली बार शहरी क्षेत्रों में जो दिहाड़ी मजदूरों के लिए यहाँ राशन कार्ड जारी किए गए हैं ताकि उन्हें कम से कम पेट भर अनाज मिल सके, तो दस लाख पैंतीस हजार नए राशन कार्ड यहाँ इशू किए गए। तो इसका करेक्ट आंसर फिर कौन सा हो जाएगा, सी वाला हो जाएगा। इसके बाद 78 को देखते हैं। कहा गया कि सभी जिलों में समस्त थानों में, अब कितने थाने हैं आपको बताना है, थानों की संख्या, वहाँ महिला हेल्प डेस्क की स्थापना की जाई, की गई है, ऐसा यूपी बजट में प्रावधान किया गया है। तो थानों का नंबर कितना है आप बताएं। और 78 का राइट आंसर इसमें ऊपर वाला ही हो जाएगा। 1535 जो थाने हैं वहां पे महिला हेल्प डेस्क, ये महिलाओं से संबंधित जो सुविधा है इसे बनाया गया है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या है, ए वाला। इसके बाद, अ, 79 को देखते हैं। इसमें कहा गया कि ग्राम उज्ज्वला कार्यक्रम के पहले चरण में किसे शामिल नहीं किया गया है, तो बिहार आरा क्षेत्र या फिर उत्तर प्रदेश का गोरखपुर, आंध्र प्रदेश का विजयवाड़ा या नागपुर महाराष्ट्र, बताइए इसमें से कौन सा शामिल नहीं है। और 79 का बी वाला हो जाएगा। जो ग्राम उजाला कार्यक्रम शु-, अ, योजना है उसका शुभारंभ होता है 19 मार्च 2021 को, लेटेस्ट, ठीक है। और इस कार्यक्रम के पहले चरण में, चूंकि अभी नई है तो पहला चरण उसमें आरा है जो कि बिहार से है, वाराणसी उत्तर प्रदेश का है, विजयवाड़ा अगर आप देखें यहाँ पर करेक्ट आंसर इसका बी वाला इसीलिए था, देखिए वाराणसी यहाँ होना चाहिए था जो कि गोरखपुर दिया है, ठीक है। तो वाराणसी जो है वो यूपी का है, विजयवाड़ा आपका आंध्र का हो जाएगा, नागपुर महाराष्ट्र है। यहाँ के गाँव और पश्चिमी गुजरात के जो गाँव हैं वहां पे करीब 1.5 करोड़ एलईडी बल्बों का वितरण किया जाएगा ताकि बि-, बिजली बचे और रोशनी फैले। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 80 को देख लेते हैं। इसमें कहा गया कि केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड सूचकांक 2021 के कितने स-, अ, सबसे प्रदूषित स्थलों की पहचान की गई है। मतलब केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड जो है वो अपना इंडेक्स जारी करता है इसके संदर्भ में, तो उसमें कितने प्रदूषित स्थल डाले गए हैं ये आपको बताना है, और इस सूचकांक के अंतर्गत यूपी, अ, कौन से नंबर पर है ये आपको देखना है। मतलब यूपी में कितने प्रदूषित स्थलों की पहचान की गई है ये बताना है, नंबर बताना है, रैंक नहीं। अब इसमें आप बताएं तो क्वेश्चन नंबर 80 का जो राइट आंसर है वो इसमें से डी हो जाएगा। ये मार्च 2021 का डाटा है और सीपीसीबी यानी जो प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड है उसने देश में 112 सबसे प्रदूषित स्थानों की पहचान की है। सबसे प्रदूषित, वैसे तो प्रदूषण अब हर जगह है, और करीब 21 स्थान ऐसे हैं जो कि यूपी में है, तो ये चिंताजनक बात है। उत्तर प्रदेश का जो विस्तार और जनसंख्या है उसको देखते हुए 21 ऐसे स्थान हैं जो कि बहुत गंभीर रूप से प्रदूषण से ग्रस्त है। तो इतना हमने देखा। अब इसमें करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी वाला हो जाएगा। इसके बाद चलते हैं इक्यासीवें प्रश्न की ओर। उसमें कहा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश की राज्य सरकार ने हाल ही में निम्नलिखित में से किस जिले में बनाना फेस्टिवल केला महोत्सव का आयोजन किया, तो आप बताएं।
और बनाना फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया गया था करीब 22 मार्च 2021 से स्टार्ट होता है, ठीक है, 22 मार्च 2021 से 25 मार्च 2021 तक ये चलता है और कुशीनगर में इसको आयोजित किया गया था, जो कि केले का सीजन बिल्कुल नहीं होता है। केले का सीजन तो आ, ये जून के आसपास आता है, मतलब जून के आसपास अगर आप देखें तो बढ़िया केला इस समय आता है और ठंडी खत्म होने से, ठंडी शुरू होने से पहले इसका जो सीजन है वो समाप्त हो जाता है। और यहाँ आप अगर देखें तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, कुशीनगर हो जाएगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। प्रश्न संख्या बयासी में कहा गया कि बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है और राजीव गांधी राष्ट्रीय विमानन विश्वविद्यालय कहाँ पर है, दो चीजें आपको बतानी है। और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा। देखिए बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय ये लखनऊ वाला हो गया, ठीक है, और राजीव गांधी विमानन विश्वविद्यालय ये कहाँ पे है, अमेठी में है। तो राइट आंसर इसका ए वाला। इसके बाद चलते हैं तिरासी में प्रश्न की ओर और इसमें पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत परिषद की स्थापना कब की गई और राज्य विद्युत नियामक आयोग की स्थापना कब की गई यूपी में, ये भी बताना है, दोनों की डेट बतानी है। तो जो राज्य विद्युत परिषद है वो 1959 का है और नियामक आयोग कब का है, 1998 का है, तो इसका बी वाला ऑप्शन चुन लीजिए और क्या। इसके बाद चलते हैं आगे 84 को देख लेते हैं। गलत विकल्प का आपको चयन करना है तो राष्ट्रीय कथक संस्थान लखनऊ में है, जनजाति लोक कला संस्कृति वाला जो संस्थान है ये भी लखनऊ में है, मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय ये भी लखनऊ में है और उत्तर प्रदेश राजकीय अभिलेखागार जो है, मतलब ये जो अभिलेखागार की स्थिति है वो लखनऊ में है, ऐसा आपको इसमें दिया हुआ है। गलत कौन सा है बताइए, तो गलत इसका कौन सा है? इसमें अगर आप ध्यान से देखें तो जो अभिलेखागार वाला है ना वो प्रयागराज में, बाकी जितने हैं वो तो ठीक है, बाकी जो लोकेशन दी हुई है वो लखनऊ होगी, लेकिन डी वाला इसमें प्रयागराज होगा जो कि यहाँ नहीं दिया है। अब इसके बाद 85 को देखते हैं, select the incorrect option among the following. तो उत्तर प्रदेश भाषा विभाग स्टैब्लिश हुआ था 1958 में, संस्कृत संस्थान 1976 में, हिंदी संस्थान 1978 में, इसमें से कुछ नहीं गलत है ऐसा भी कहा गया है। तो 85 का राइट आंसर सी हो जाएगा, हिंदी संस्थान वाला जो है इसमें गलत दिया है, ठीक है। हिंदी संस्थान का क्या है 1976 है और यहाँ क्या दिया है 1978 दिया है, तो वो वाला गलत है, बाकी जितने हैं वो तो ठीक है। इसके बाद 86 को देखते हैं। यहाँ कवि का नाम आपको बताना है, मतलब कवि कौन सी भाषा के थे असल में ये बताना है, तेलुगु के थे या उड़िया के थे। तो इस भाषा के कवि डॉक्टर राजेंद्र किशोर पांडा ने वर्ष 2020 के कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार को जीता है और इन्हें कितनी राशि का नगद पुरस्कार दिया गया है वो भी बताना है, मतलब कितना पैसा मिला और किस भाषा में ये लिखते थे, ये दो चीजें आपको इसमें से देखनी है। तो 86 का जो डी वाला ऑप्शन है वो परफेक्ट है, ये उड़िया भाषा के कवि थे, ठीक है, और 5 लाख रुपए का इनको जो कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार है वो दिया गया, 5 लाख रुपए नगद पुरस्कार उसमें दिया जाता है। हालांकि पुरस्कार में पैसे का कुछ महत्व नहीं होता, पैसा तो सिर्फ एक प्रतीक चिन्ह नहीं होता है, उसमें जो सम्मान मिलता है वो इंपॉर्टेंट होता है, तो उसका डी वाला ऑप्शन है। इसके बाद चलते हैं 87 की ओर और, 87 में आपसे कहा गया कि गलत विकल्प का चयन कीजिए related to global startup ecosystem index 2021। ये जो इंडेक्स है ना इसके आधार पे आपको चयन करना है। तो 20वीं रैंक भारत को प्राप्त हुई थी और पहली रैंक कनाडा की थी, सेकेंड रैंक थी यूनाइटेड किंगडम की और थर्ड पोजीशन पे था इसराइल। आप बताएं कि इसमें से गलत कौन सा है।
तो गलत इसका बी वाला है, ठीक है। बी वाला क्यों गलत है? क्योंकि पहली रैंक कनाडा की नहीं थी, पहली रैंक तो अमेरिका की थी, ठीक है। यहाँ जो कनाडा दिया हुआ है ना, इसकी जगह अमेरिका होगा, बाकी सब सही है। इसके बाद अट्ठासीवें प्रश्न की ओर चलते हैं। अट्ठासीवें प्रश्न में आपसे पूछा गया कि हाल ही में किस राज्य ने हेल्पलाइन सुकून का उद्घाटन किया है और हाल ही में निम्नलिखित में से किस राज्य में महिला उद्यमिता को प्रेरित करने के लिए एक व्यापक कार्यक्रम हौसला इंस्पायरिंग हर ग्रोथ, मतलब उसकी ग्रोथ को इंस्पायर करना, इसे हौसला प्रोग्राम जो है इसको शुरू किया गया है। तो ये कौन सा राज्य है ये भी आपको बताना है। मतलब दो राज्यों के पेयर यहाँ दिए हुए हैं। अब इसमें आप देखें कि कौन सा राज्य वाला पेयर सही है, जहाँ सुकून शुरू हुआ था और जहाँ हौसला शुरू हुआ था, ये दो चीजें। देखिए क्वेश्चन नंबर 88 का डी वाला हो जाएगा। जम्मू कश्मीर में है सुकून, ठीक है, जम्मू कश्मीर में है सुकून। और इसमें से अगर आप देखें जम्मू कश्मीर में अगर सुकून है तो जम्मू कश्मीर में ही है हौसला, ठीक है, सुकून से ही हौसला आता है, हौसले से सुकून आता है, इस प्रकार से। और ऐसा ऑप्शन इसमें कहीं नहीं दिया है, इसीलिए हमें मजबूरन डी वाले को चुनना पड़ रहा है कि नॉन ऑफ दीज, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं दिया है ना इसमें। इसके बाद चलते हैं आगे, यहाँ लद्दाख दे रखा है तो गड़बड़ हो गया है। क्वेश्चन नंबर 89, क्वेश्चन नंबर 89 में आपसे पूछा गया कि सही विकल्प का चयन कीजिए, किसके बारे में, तो ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स 2020 इसके बारे में। साइबर सुरक्षा सूचकांक में आप देखें कि भारत की रैंकिंग है बारहवीं, पहली रैंक पर कौन है? संयुक्त राज्य अमेरिका, दूसरी रैंक पे है जर्मनी और तीसरी रैंक पे है सऊदी अरेबिया। आप बताएँ कि इसमें से सही कौन सा है, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, ठीक है। पहली रैंक जो यहाँ पर दी हुई है ना वो सही है, संयुक्त राज्य अमेरिका। दूसरी रैंक किसकी है? यूके यानी यूनाइटेड किंगडम की है, और सऊदी अरब भी है, मतलब दोनों संयुक्त रूप से सेकंड पोजीशन पे है। और थर्ड पोजीशन पे एस्टोनिया है, इस प्रकार से। और दसवीं रैंक है हमारे देश की, हमारा जो देश है वो साइबर सुरक्षा सूचकांक में दसवें स्थान पे है। तो ये पूरा मामला है और इसका करेक्ट आंसर सिर्फ बी वाला होगा। इसके बाद चलते हैं नब्बे नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं और इसमें आगे ही ब्लैंक स्पेस है। कौन सा ऐसा बैंक है जिसने कि अभी हाल फिलहाल में मेडिकल डॉक्टरों के लिए भारत का सबसे व्यापक बैंकिंग समाधान सैल्यूट डॉक्टर्स लॉन्च किया है? और भारत का पहला स्वदेशी ड्रोन रक्षा गुंबद इंद्रजाल, ये किस इंस्टीट्यूट या किस संस्था के द्वारा अभी हाल में ही विकसित किया गया है? आप बताइए ये दोनों चीज, बैंक का नाम और संस्था का नाम। और 90 नंबर का जो क्वेश्चन है ऊपर वाला ही सही है, ज्यादा नीचे जाने की आवश्यकता नहीं है। आईसीआईसीआई बैंक है जो कि ये सैल्यूट डॉक्टर्स नाम का जो प्रोग्राम है, बैंकिंग समाधान है, इसको लॉन्च किया है। और इंद्रजाल ये हैदराबाद स्थित जो ग्रेनर ग्रेने रोबोटिक्स नाम की लैब या संस्था है उसके द्वारा विकसित किया गया है, ये स्वदेशी ड्रोन है, ठीक है। तो ये वाला इसका है ऊपर वाला, मतलब करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए। इसके बाद 91 को देखते हैं। यहाँ आप देखें कहा गया कि हाल ही में से हाल ही में किसे अहमदाबाद मैनेजमेंट एसोसिएशन पर, परिसर में जापानी शैली के जेन गार्डन और काइजन एकेडमी का वर्चुअली उद्घाटन करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है, मतलब ये कौन थे? और इसके अलावा किस देश को हाल फिलहाल में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के द्वारा जारी ग्रे ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया है? तो ग्रे लिस्ट जो होती है उसमें बदनाम देशों को शामिल किया जाता है। अब आप देखिए इसमें से कौन सा।
तो 91 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी वाला हो जाएगा। नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था, वो भी वर्चुअल तरीके से। कहाँ पर हुआ था वो भी याद रखिएगा, कौन सी शैली में बना है वो भी याद रखिएगा। तो इन दोनों प्रश्नों के उत्तर आपको ये जो प्रश्न पूछा है इसी में दिखाई दे रहा है। तो नरेंद्र मोदी जी हो जाएंगे और इसके अलावा जो करेक्ट आंसर है इसका सी वाला हो जाएगा, फिलीपींस। ठीक है, ये फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के द्वारा जो ग्रे लिस्ट में डाला गया है, फिलीपींस को डाला गया है। इसके बाद 92 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 92 में कहा गया कि औपचारिक रूप से आयकर अपीलीय न्यायाधिकरण जो है I R A T, माफ कीजिएगा I T A T E द्वार, इसका ई फाइलिंग पोर्टल लॉन्च किया गया है और इसे कहाँ लॉन्च किया गया है ये आपको बताना है। मतलब कौन लॉन्च किया है, कौन से मंत्री लॉन्च किए हैं ये बताना है और कहाँ पर लॉन्चिंग हुई है वो बताना है। ये है क्या? तो ये ई फाइलिंग पोर्टल है। अब इसमें आप देखें तो 92 का जो राइट आंसर है वो इसमें से डी वाला हो जाएगा। रविशंकर प्रसाद जी के द्वारा नई दिल्ली में इसको औपचारिक रूप से लॉन्च किया गया है। तो ये चीज़ है, इसका डी वाला ऑप्शन है। इसके बाद देखिए 93 को आर के सब्बरवाल, इन्होंने अभी हाल फिलहाल में कहाँ के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार the order of polar star से सम्मान प्राप्त किया है। मतलब ये जैसे हमारे यहाँ भारत रत्न होता है वैसे उस देश का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। तो ये देश कौन सा है बस ये बताना है। और 93 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी वाला हो जाएगा। ये कहाँ का है? मंगोलिया का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है और इसीलिए इसमें से जो बी वाला ऑप्शन है वो परफेक्ट है। इसके बाद 94 को देखते हैं। आगे ही ब्लैंक स्पेस है, वहां देश का नाम आपको भरना है कि नौवें एशियाई मंत्रिस्तरीय ऊर्जा गोलमेज सम्मेलन की वो मेजबानी करेगा वो देश। और ये जो नौवां गोलमेज सम्मेलन है, मतलब ये एशियाई ऊर्जा गोलमेज सम्मेलन है असल में, तो ये कहाँ पर आयोजित किया जाएगा ये वेन्यू भी आपको बताना है। अब इसमें आप देखें और डेट भी साथ में दी हुई है, तो यहाँ असल में ये वर्ष ही आपको बताना है, वेन्यू नहीं बताना है बल्कि वर्ष बताना है। तो आप बताइए इसमें से कौन मेजबानी करेगा, तो वेन्यू तो अपने आप वहाँ मेजबान के यहाँ होगा ही, ये तो पढ़, पक्की बात है। देखिए 94 का राइट आंसर इसमें ए हो जाएगा। भारत जो है ना वो नौवें एशियाई मंत्रिस्तरीय ऊर्जा गोलमेज सम्मेलन की मेजबानी करेगा, मतलब उसका होस्ट होगा। और ये जो नौवां यहाँ गोलमेज सम्मेलन है ये 2022 में ही आयोजित किया जाएगा, यानी अगले साल। तो करेक्ट आंसर इसमें से कौन सा होगा? ए वाला हो जाएगा। इसके बाद 95 को देखते हैं। भारत सरकार और विश्व बैंक ने हाल ही में कहाँ पर, मतलब कौन से राज्य के लिए 32 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए, वहां पर डेवलपमेंट के लिए। तो ये जो समझौता हुआ था ये असल में मिजोरम के लिए हुआ था। पूर्वोत्तर के राज्यों में आजकल विश्व बैंक भी काफी रुचि ले रहा है। तो ये चीजें हैं, डी वाला इसका आंसर हो जाएगा, विश्व बैंक के साथ भारत की साझेदारी। इसके बाद चलते हैं 96 की ओर। 96 में आपसे कहा गया कि इंडियन बैंक के प्रबंध निदेशक ये कौन बने हुए हैं, मतलब प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के तौर पे किसे अपॉइंट किया गया है। और social media application small business loan initiative को लॉन्च किया गया है किसके द्वारा, बताइए। तो अब यहाँ पर शांतिलाल जैन और व्हाट्सएप इंडिया है, फेसबुक इंडिया पद्म, पद्मजा चंद्रू का नाम है। इस प्रकार से दो विकल्प और हैं। और 96 का जो सी वाला ऑप्शन है वो सही है। शांतिलाल जैन जो है इन्हें तीन साल की अवधि के लिए इंडियन बैंक का प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी दोनों बनाया गया है। और साथ में फेसबुक इंडिया का यहाँ नाम आता है जिसने कि ये इनिशिएटिव लॉन्च किया है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? सी वाला हो जाएगा।
इसके बाद 97 को देखते हैं। किसने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सोमनाथ गुजरात में कई परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया है? और एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड ने संयुक्त राज्य अमेरिका में यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस की भुगतान प्रणाली सुविधा शुरू करने के लिए कौन से देश के साथ भागीदारी की? माफ कीजिएगा, कौन से बैंक के साथ भागीदारी की है वो आपको बताना है। तो यहाँ आप देखें 97, 97 का राइट आंसर क्या होगा? ए वाला हो जाएगा। 20 अगस्त 2021 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जो सोमनाथ भगवान शिव के ज्योतिर्लिंग वाला एरिया है, वहां गुजरात में कई परियोजनाओं के उद्घाटन का उद्घाटन और शिलान्यास का जो काम है वो किया गया था। ये मोदी जी के द्वारा किया गया था। और एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड वाला जो आप देख रहे हैं उसमें करेक्ट आंसर क्या होगा? ये मशरिक बैंक है। मशरिक बैंक जो कि संयुक्त अरब अमीरात का सबसे पुराना निजी स्वामित्व वाला बैंक है, उसके सौजन्य से हो रहा है, मतलब वो भागीदार। तो ये आपने देखा, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ए वाला हो जाएगा। इसके बाद चलते हैं आगे 98 को देख लेते हैं। पूछा गया है कि किस बैंक ने नियो कलेक्शंस नाम से एक प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है और हाल ही में जारी हुरुन ग्लोबल 500 सबसे मूल्यवान कंपनियों की जो लिस्ट है 2021 वाली, उसमें कौन सी कंपनी दुनिया की सबसे कीमती कंपनी है? आप बताइए। देखिए इसमें बैंक का नाम और कंपनी का नाम एक साथ आपको देखना है और इसीलिए चुनना आसान है। बी वाला हो जाएगा। कोटक महिंद्रा ने न्यू कलेक्शन नाम का नया प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है और एप्पल जो है वो दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी के तौर पे, मतलब दो बिलियन अमेरिकी डॉलर की कीमत वाली कंपनी है। और छह कंपनियों को अगर देखना चाहें तो एप्पल के बाद माइक्रोसॉफ्ट है, उसके बाद अमेजोन है, फिर अल्फाबेट है, फिर फेसबुक है, फिर उसके बाद टेंसेंट है, इस प्रकार से। तो ये है अपरिवर्तित लिस्ट। अब इसमें आपने देखा, इसके बाद अगले वाले को देखते हैं क्वेश्चन नंबर 99। किस कंपनी ने अपने ग्राहकों को सहज स्व सेवा अनुभव और प्रश्नों और मुद्दों का तेजी से समाधान करने के लिए एक मंच प्रदान करने हेतु ऊर्जा नामक एक एआई सक्षम चैटबॉट को लॉन्च किया है? ये एक तरह का चैटबॉट है और ये क्या है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से युक्त है। अब इसमें आप बताएं कौन सी ये संस्था है? हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन है, इंडियन ऑयल है, या फिर ऑयल एंड नेचुरल गैस वाला है, या फिर भारत पेट्रोलियम वाला है? बताइए। तो 99 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी वाला हो जाएगा। ठीक है, भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा ये जो स्व सेवा अनुभव है और तेजी से समाधान आदि प्राप्त करने के लिए ये बोट लॉन्च किया गया है, तो करेक्ट आंसर डी होगा। इसके बाद चलते हैं अगले यानी 100 नंबर के क्वेश्चन की ओर, शतक। और इसमें कहा गया कि मलेशिया का नया प्रधानमंत्री किसको बनाया गया है और बैंकिंग और वित्तीय धोखाधड़ी सलाहकार बोर्ड के अध्यक्ष के तौर पर नियुक्त करने की घोषणा की गई है, तो किसको नियुक्त किया जाएगा? उस व्यक्ति का नाम भी आपको बताना है। और ये जो प्रश्न है इसे ध्यान से देखिए, इसका करेक्ट आंसर सी होगा, इस्माइल साबरी याकूब। इन्हें मलेशिया के नए प्रधानमंत्री के तौर पे अपॉइंट किया गया है। और इससे पहले प्रधानमंत्री के तौर पे कौन थे? ये मुइनुद्दीन यासीन थे, जो अभी पूर्ववर्ती थे, उनकी जगह ये लिए। साथ में अगर देखा जाए तो केंद्रीय सतर्कता आयोग के टीएन बसीन को बैंकिंग और वित्तीय धोखाधड़ी सलाहकार बोर्ड के अध्यक्ष के तौर पे चुना गया है, फिर से नियुक्त करने की घोषणा की गई है, ये बड़ी बात। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर फिर कौन सा होगा? सी वाला हो जाएगा। तो यहाँ तक तो हमने जनरल नॉलेज के कुछ फुटकर प्रश्नों को हल किया है। अभी जो सेगमेंट है उसमें हम देखने जा रहे हैं अंग्रेजी वाले सेक्शन को, उसके बाद हम कंप्यूटर सेक्शन देखेंगे और उसके बाद फिर हिंदी और जो जनरल इंटेलिजेंसिया वाला रीजनिंग का पोर्शन है उसको देखेंगे। तो शुरू करते हैं उस आगे की सीरीज को।
अब यहाँ जो क्वेश्चंस आप देख रहे हैं इसमें आइडेंटिफाई द ग्रामेटिकल एरर। अब यहाँ ग्रामेटिकल एरर आपको तलाशनी है, तो पहले क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि those who follow a healthy routine is likely enjoying good health. अब यहाँ पर ग्रामेटिकल एरर कहाँ पे है? गुड हेल्थ में है, हेल्दी रूटीन में है, लाइकली एंजॉइंग में है, या those who follow में है? आप देखकर बताएं। और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो राइट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा। ठीक है, इसमें आपको सिर्फ देखना है, ग्रामर अगर ठीक ठाक ठीक ठाक आप जानते हैं या पता है आपको तो आप आराम से इसमें से कमियां ढूंढ लेंगे। तो सी वाला इसमें सही है, इज लाइकली इंजॉइंग, ये वाला जो इसमें ऑप्शन है ना, ये टेंस के हिसाब से परफेक्ट नहीं है, ग्रामेटिकल एरर इसमें दिखाई देती है। इसके बाद सेकेंड क्वेश्चन को देखते हैं। पहले से लेकर चौथे तक हमें ये काम करना है, तो दूसरे क्वेश्चन में भी वही करना है, पहले वाले में कहा गया और उसी हिसाब से दूसरे वाले को देखिए। When I reach the cinema hall, when I reach the cinema hall the movie had already begun. मतलब जब मैं सिनेमा हॉल में पहुंचा तो जो फिल्म है वो पहले से शुरू हो चुकी थी। अब इसमें कमी कहाँ पर है? तो सेकेंड वाले का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए वाला। ठीक है, ए वाला मतलब क्या, ऑलरेडी बिगान जो यहाँ लिखा हुआ है इसमें आप देखें कि ग्रामेटिकल एरर है। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन को देखते हैं। I am believing, यहाँ देखिए, I am believing you have submitted all the necessary document. I am believing you you have submitted all the necessary document, मतलब मैं विश्वास करता हूँ कि तुमने जितने भी आवश्यक कागजात हैं उनको सबमिट कर दिया होगा। तो अब इसमें आप बताइए कि जो ग्रामेटिकल एरर है वो कहाँ पर है। और थर्ड क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो इसमें ए वाला हो जाएगा, मतलब I am believing, ये देखकर भी लग रहा है इसमें पहचानना आसान है। इसके बाद फोर्थ नंबर के क्वेश्चन को देखिए। No sooner did we receive you your message when we have sigh of relief. अब इसमें से आप बताइए कहाँ पर गड़बड़ी है या ग्रामेटिकल एरर है। तो did we receive में है या फिर साई ऑफ रिलीफ में है या फिर your message में है या फिर when we have, यहाँ आप देख रहे हैं। तो इसका जो डी वाला ऑप्शन है उसे आप देख रहे हैं, when we have, यहाँ पे गड़बड़ है, ये जो ग्रामेटिकल एरर है वो यहाँ दिखाई देती है, बाकी वाक्य तो ठीक ठाक दिखाई दे रहा है। इसके बाद पांचवें नंबर पांचवें नंबर से लेकर नौवें नंबर तक का जो क्वेश्चन है वहां पे हमें क्या करना है, अल्टरनेटिव कलेक्ट, जो करेक्ट अल्टरनेटिव है वो सिलेक्ट करना है, मतलब choose the correct alternatives of the underline part in the sentence. तो आप देखें कि सेंटेंस क्या है, the animal resembled with a cat. अब ये रिसेंबल्ड जो लिखा हुआ है रिसेंबल्ड विथ, इसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं? तो यहाँ आप देखें रिसेंबल्ड लिख सकते हैं, रिसेंबल्ड बाय लिख सकते हैं, नो इंप्रूवमेंट मतलब कोई इंप्रूवमेंट चाहिए ही नहीं, या रिसेंबल्ड टू लिख सकते हैं। नो इंप्रूवमेंट का मतलब यह है कि जैसे है वैसे ही रख दें। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो राइट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा, रिसेंबल्ड लिख सकते हैं। विथ लगाने से अच्छा है कि आप रिसेंबल्ड लिख लीजिए, काम हो जाएगा। ईडी जोड़ दिया, वो उतना विथ अगर अलग से लिखने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद छठवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए, कहा जा रहा है कि the mathematical calculation of this problem is easy than a previous one, मतलब पिछले पिछले वाले सब सवाल या जो पिछली वाली प्रॉब्लम है उसकी तुलना में इसका जो कैलकुलेशन है वो सरल है। तो आप यहाँ जो ईजी देन अ लिखा हुआ है उसकी जगह पे क्या भरिएगा, मतलब क्या अप्रोप्रिएट लिखेंगे।
और सिक्स वाले का जो राइट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, ईजियर देन द, ठीक है, ये ज़्यादा परफेक्ट है, ईजियर देन द। इसके बाद आगे चलते हैं, सेवेंथ वाले को देख लेते हैं। No effort has been made by the Indian cricket team to cash off in its vibrant image in the world cup. अब ये एक सेंटेंस है, अच्छा लगे या ना लगे लेकिन सेंटेंस है। अब इसमें जो अंडरलाइन किया हुआ कुछ शब्दों का यहाँ युग्म है उसे आप देखें तो टू कैश ऑफ, ठीक है, टू कैश ऑफ जो यहाँ लिखा हुआ है उसके नीचे अंडरलाइन है। आप बताइए कि उसकी जगह पे क्या अप्रोप्रिएट हम भर सकते हैं। तो फॉर कैश थ्रो इन या फिर फॉर कैशिंग ऑफ ऑन, यहाँ पे I N G जोड़ दिया है, ध्यान दीजिएगा, या टू कैश इन ऑन, या देखिए टू कैश अप ऑन, इसमें से कौन सा भरेंगे? तो सेवेंथ वाला जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी वाला, टू कैश इन ऑन। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट को, your advice will benefit to me. अब यहाँ पर बेनिफिट टू मी की जगह पे क्या भरेंगे, benefit from me, benefit me, no substitution, मतलब यहाँ पे किसी भी तरह के सब्सटीट्यूशन की आवश्यकता नहीं है, जो है वो सही है, या फिर बेनिफिट फॉर मी। अब इसमें से आप बताएं, तो एट्थ वाला जो है इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, बेनिफिट मी। जो बेनिफिट टू मी लिखा हुआ है उसकी जगह आप बेनिफिट मी भर दें, यानी सब्सटीट्यूट कर दें, परफेक्ट है। इसके बाद नौवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए, where you left, where you left your bag yesterday, मतलब कहाँ पर तुमने अभी बीते हुए कल में अपना बैग छोड़ दिया था, लेफ्ट कर दिया था। तो यहाँ आपको देखना है कि जो वेयर you left लिखा हुआ है उसके नीचे अंडरलाइन है। नौवें नंबर के प्रश्न को आप यहाँ पर देख रहे हैं। अब इस अंडरलाइनिंग वर्ड जो पूरा वर्ड ग्रुप है इसको अगर आप देखें तो सब्सटीट्यूशन इसका क्या हो सकता है। पहले जो पहला ऑप्शन दिया है उसमें कहा गया है कि कुछ भी सब्सटीट्यूट करने की आवश्यकता नहीं है, जो है वैसे ही सही है। या फिर बी वाले में कहा गया है कि वेयर डिड यू लेफ्ट ऐसे लिखेंगे, या फिर where were you leaving, were का इस्तेमाल करेंगे और I N G जोड़ेंगे लीव के साथ, या फिर वेयर डिड यू लीव इस प्रकार से लिखेंगे। तो टेंस का सही सही ज्ञान और क्रिया के रूपों का आपको ज्ञान होना चाहिए। फिलहाल इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा, नौवें नंबर के क्वेश्चन में डी वाला हो जाएगा, वेयर डिड यू लीव, ठीक है, वेयर यू लेफ्ट लिखा है ना तो उसकी जगह पे क्या लिखेंगे, where did you leave your bag yesterday, और ये जो सेंटेंस है वो परफेक्ट हो जाएगा। इंट्रोगेटिव सेंटेंस है लेकिन यहाँ जो ग्रामेटिकल मिस्टेक था उसे हम सब्सटीट्यूट करके दूर कर सकते हैं। इसके बाद टेंथ नंबर के क्वेश्चन को देखें, कुल पचास प्रश्न अंग्रेजी के हैं जिसमें से कि हम दसवां देख रहे हैं। तो choose the one which best expresses the given sentence in active form. तो एक्टिव फॉर्म में इसको कौन बेस्ट एक्सप्रेशन देगा, आप देखिए पहले सेंटेंस क्या है, the thief was being arrested by the police. अब इसे कैसे लिख सकते हैं, the police was arresting the thief ऐसे लिख सकते हैं, या फिर the police has arrested the thief, या फिर the police arrested the thief ऐसे लिख सकते हैं, या the police had arrested the thief, इस प्रकार से हैड का इस्तेमाल करेंगे या क्या करेंगे वो आप देखिए। तो दसवें नंबर का ये जो क्वेश्चन है इसमें करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, मतलब सीधा सीधा आप वाज का इस्तेमाल करिए, the police was arresting the thief. इसके बाद आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर, और इसमें कहा गया है कि जो पैसिव फॉर्म है उसमें चेंज करिए इन सेंटेंस को। तो Martin drew a picture of the snow capped mountain.
मतलब मार्टिन नाम के जो चित्रकार थे उन्होंने एक पिक्चर ड्रॉ की और वो जो चित्र था वो किससे संबंधित था? स्नो कैप्ड माउंटेन से, यानी बर्फ से ढकी हुई चोटियों से था, मतलब पर्वतों से था। तो इसमें आप बताइए कि इसका पैसिव फॉर्म क्या हो सकता है। अब यहाँ चार अलग अलग स्टेटमेंट्स दे रखे हैं। करेक्ट आंसर इसका बी होगा और बी के अकॉर्डिंग एक बार देख लीजिए। देखिए यहाँ जो बी वाला ऑप्शन है वो परफेक्ट है। A picture of a snow cap mountains was drawn by Martin, इस प्रकार से हम देखते हैं। तो ये वाला इसमें सही है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखिए जो कि नीचे ही है। Change the sentence in active form, this beautiful story was written by Maya, ऐसे लिखा हुआ है। तो अब बताइए कि इसका एक्टिव फॉर्म क्या हो सकता है। अब ये जो ट्वेल्थ वाला है इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, मतलब Maya wrote this beautiful story, ये वाला जो सी वाला ऑप्शन है ये परफेक्ट है। इसके बाद थर्टीन नंबर के क्वेश्चन को देखें, इसमें आपको पैसिव फॉर्म में चेंज करना है। तो his elder sister taught him English. अब यहाँ बताएँ कि इसका पैसिव फॉर्म कैसे लिखा जाएगा। तो थर्टीन का राइट आंसर क्या होगा? डी वाला हो जाएगा, मतलब he was taught English by his elder sister, मतलब वह इंग्लिश पढ़ता है किससे? अपनी बड़ी बहन से। तो यहाँ जो डी वाला ऑप्शन है वो परफेक्ट है। इसके बाद फोर्टीन नंबर के क्वेश्चन को देखिए, इसमें कहा गया कि change the given sentence in passive form. Did you problems you had you had to face discourage you, ये क्वेश्चन पूछा गया है। अब इसको आपको क्या करना है? पैसिव फॉर्म में चेंज करना है। Did the problems you had to face discourage you. अब इसे आप देखिए, are you being discourage by the problem you had to face, ऐसे क्वेश्चन पूछ रहा है, या फिर सेकंड स्टेटमेंट भी वैसे ही करके, मतलब हेर फेर करके शब्दों का दिया हुआ है। तो आप बताएँ कि इसमें से कौन सा परफेक्ट है पैसिव फॉर्म में। फोर्टीन का राइट आंसर इसमें से डी हो जाएगा, were you discourage by the problems you had to face, ठीक। तो ये वाला जो लास्ट वाला इसमें है वो सही है। इसके बाद फिफ्टीन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा जो है उसमें पूछा गया है, मतलब पंद्रह से लेकर अट्ठारह तक जो क्वेश्चन है वो एक जैसे हैं और इनके बारे में कहा जा रहा है कि in the following question a sentence has has been given in direct और indirect form. Out of the four alternative suggested, select the one which best, uh, best expresses the same sentence in uh, direct और इनडायरेक्ट। मतलब क्या पूछ रहा है, जैसे डायरेक्ट देगा तो इनडायरेक्ट पूछेगा, इनडायरेक्ट देगा तो डायरेक्ट पूछेगा। अब यहाँ देखें, शी सेड टू मी, और उसके आगे लिखा हुआ है कि what time is you is your flight tomorrow, मतलब तुम्हारी जो फ्लाइट है कल वाली टुमारो की, उसका समय क्या है। तो ये uh, उसने मुझसे कहा, इस प्रकार से ये सेंटेंस दिया हुआ है, she said to me what time is your flight tomorrow. और इसका अब आपको क्या करना है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। तो यहाँ जो इसका फॉर्म है उसको चेंज करके देखिए कौन सा होगा। She ask me what time if is my flight the next day, या फिर she ask me what time my flight will be the next day, या she ask me what time my flight was the following day, या फिर एक सेंटेंस और दिया हुआ है। करेक्ट आंसर इस फिफ्टीन का क्या हो जाएगा, सी वाला हो जाएगा, she ask me what time my flight was the following day, ठीक है, फॉलोइंग डे, यहाँ इस प्रकार से इसे चेंज करेंगे। इसके बाद सोलहवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए, the teacher commanded the student not to shout, ठीक। अब इसमें आप देखें कि इसका कैसे चेंज होगा। तो the teacher said to said to माफ कीजिएगा, the teacher says to to the students do not shout, मतलब टीचर ने स्टूडेंट को कहा कि चिल्लाओ नहीं। इसी प्रकार से और भी इसमें लिखने का तरीका है। तो सोलहवें नंबर का ये जो क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, वही सही है।
The teacher said to the students do not shout, इसे इन्वर्टेड कॉमा में ऐसे लिखेंगे। अब इसके बाद आगे चलते हैं, सत्रहवें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। The teacher said to me you have not submitted the assignment. अब इसे आप कैसे कन्वर्ट करिएगा, तो इसे अगर आप कन्वर्ट करेंगे तो इसका जो राइट आंसर है वो इसमें से देख लीजिए, पहले सी वाला हो जाएगा। The teacher told me that I had, यहाँ हैड का इस्तेमाल करेंगे, ये ध्यान दीजिएगा, I had not submitted the assignment. कहाँ हैड का इस्तेमाल करना है, कहाँ कौन सी चीज़ लगानी है, ये मालूम होना चाहिए पहले से, क्योंकि ग्रामेटिकल एरर वहीं से होती है। अब इसके बाद अठारहवें नंबर के क्वेश्चन को देखें, ये लास्ट क्वेश्चन है इस तरह का डायरेक्ट इनडायरेक्ट वाला। तो the lawyer said to me there is no proof of you, your involvement in this case. The lawyer said to me, यहाँ आप देख रहे हैं there is no proof of your involvement in this case. अब यहाँ देखें इसे कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो अठारहवें नंबर का ये जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। The lawyer told me that there was no proof of my involvement in that case. That case हो जाएगा, दिस से इसको किसमें कन्वर्ट करेंगे, दैट में कन्वर्ट करेंगे, और करेक्ट आंसर इसका बी वाला है। इसके बाद उन्नीसवें से लेकर तेईसवें तक जो प्रश्नों का मामला है उसमें हमें क्या करना है, ये जो क्वेश्चन है इसमें sentence are given with blank to be filled, मतलब फिलिंग द ब्लैंक यहाँ, uh, आपको फुलफिल करना है। जो सेंटेंस है उसमें ब्लैंक स्पेस है, नीचे कुछ विकल्प दिए हैं, उसमें से आपको चुनना होगा। तो आप देखिए उन्नीसवें क्वेश्चन में कहा गया है कि the groom stood before the, अब यहाँ पे एक ब्लैंक स्पेस है, for the wedding ceremony at the church. अब यहाँ बीच में जो खाली स्थान है कौन सा शब्द आप भरिएगा, तो करेक्ट आंसर 19 का क्या हो जाएगा, 19 का राइट आंसर हो जाएगा डी वाला, अल्टार, ठीक है, तो यहाँ पर ये वाला सही। इसके बाद आगे चलते हैं, अगले वाले को देख लेते हैं। 20 नंबर का क्वेश्चन इसमें कहा गया कि अ रिवार्ड इज अ, अब इसके बाद बीच में ब्लैंक स्पेस है, which motivate a person to achieve excellence in his field. अब इसमें आप देखकर बताएँ क्या भरेंगे, तो करेक्ट आंसर 20 का राइट आंसर इसमें कौन सा हो जाएगा, सी वाला हो जाएगा, रिकॉग्निशन, ठीक है, रिकॉग्निशन इसमें भरेंगे बीच वाला। इसके बाद 21 को देखते हैं। 21 वाले में कहा गया कि the government should take stringent steps against terrorist and foil their, अब इसके बाद बीच में एक खाली स्थान है डिजाइन्स। अब बीच में आप क्या भरिएगा, इसमें आप जो नीचे सेंटेंस दिया है उसमें से देखिए, माफ कीजिएगा नीचे जो शब्द दिए हैं, वर्ड्स दिए हैं उसको देखिए। तो 21 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी वाला हो जाएगा। यहाँ पर क्या भरेंगे, भरेंगे मैलिशियस भरेंगे, ठीक है, मैलिशियस भरेंगे यहाँ पर। और उसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ देख लीजिए question number 22, being a millionaire he, he is leading a, अब इसके बाद लीडिंग अ के बाद एक खाली स्थान है और उसके बाद लिखा है लाइफ, तो बीच में क्या भरेंगे, एक्सपेंसिव भरेंगे, कंडक्टिव भरेंगे, या इसमें से लग्जरियस भरेंगे, कुछ भी भर सकते हैं, शब्द काफी अच्छे अच्छे हैं। तो 22 का इसमें सबसे सुटेबल शब्द कौन सा होगा देख लीजिए, और करेक्ट आंसर क्या होगा, डी वाला होगा लग्जरियस। जब उसके पास मिलियन और बिलियन में डॉलर्स और रुपी होंगे तो वो क्या करेगा, लग्जरी अपनी इकट्ठी करेगा, तो लग्जरियस लाइफ जो ऐश्वर्यपूर्ण जीवन है वो जिएगा। तो इसका डी वाला ऑप्शन है। इसके बाद 23 को देखते हैं। 23 में आपसे पूछा गया कि चिल्ड्रन अंडर 5 ईयर्स आर, अब इसके बाद एक ब्लैंक स्पेस है और उसके बाद फिर कहा है कि फ्रॉम पासपोर्ट, अ, बायोमेट्रिक्स।
तो अब देख लीजिए इसमें जो नीचे शब्द दिए हुए हैं कौन सा सही रहेगा। 23 का राइट आंसर बी वाला हो जाएगा, एग्जेम्प्टेड, ठीक है। तो ये वाला जो शब्द है ये इसमें भरा जाएगा, यहाँ पहुंचा दीजिए इसे। इसके बाद अब अगले वाले को देखते हैं जो कि 24 से लेकर 29 तक एक जैसा है। यहाँ पर शब्द दे दिया है, ठीक है। अब करना क्या है आपको, तो in the following question out of the four alternative choose the one which best expresses the meaning of word given in bold. मतलब जो बोल्ड अक्षरों में यहाँ पर लिखे हुए शब्द हैं उनको आपको देखना है और उनका जो सेम मीनिंग है उससे संबंधित या उसकी व्याख्या करने वाला जो शब्द है वो आपको विकल्प में से तलाशना है। तो यहाँ लिखा हुआ है रिवर। अब इसके संबंध में आपको शब्द की तलाश करनी है, जैसे कि रिस्पेक्ट लिखा है, कंडेम लिखा हुआ है, इंजॉय लिखा है, रिपीट लिखा है, कौन सा भरेंगे इसमें, मतलब कौन सा इसके मैच में रहेगा। तो 24 का राइट आंसर इसमें से कौन सा होगा, ए वाला हो जाएगा, रिस्पेक्ट। इसके बाद देखिए 25 को प्रिवेंट लिखा हुआ है। प्रिवेंट के लिए क्या इसमें चुनेंगे, तो आप देखिए कॉन्स्ट्रक्ट लिखा है, अलाउ लिखा है, एवर्ट लिखा है और प्रोवोक लिखा हुआ है। तो 25 का राइट आंसर क्या होगा, सी वाला हो जाएगा, एवर्ट हो जाएगा, ठीक। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं 26 एक्नॉलेजमेंट। अब इसकी जगह पे क्या रखिएगा इसमें, मतलब क्या चुनिएगा। तो 26 का राइट आंसर क्या होगा, डी वाला हो जाएगा, कंफर्मेशन। एक्नॉलेजमेंट जो होते हैं उनका उद्देश्य क्या होता है, कंफर्म करना ही तो होता है। इसके बाद अगले वाले को देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है प्रोडिगल। अब इसके लिए क्या भरिएगा, तो 27 का करेक्ट आंसर इसमें कौन सा होगा, देख लीजिए एक बार, सी वाला हो जाएगा, ठीक है। एक्स्ट्रावेगेंट, यहाँ सी वाले को निशान लगा लीजिए। इसके बाद अगले वाले को देखिए फ्यूरी। अब फ्यूरी के लिए क्या भरेंगे, सिन भरेंगे, रिस्क भरेंगे, एंगर भरेंगे, क्राइम, तो एंगर हो जाएगा, ठीक है। फ्यूरियस आपने सुना होगा, तो एंगर से इसको मिला दीजिए, क्रोध से। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं क्वेश्चन नंबर 29 सॉलिटरी। अब इसमें इसके लिए क्या चुनिएगा, ये लास्ट क्वेश्चन इस टाइप का है। तो नीचे जो यहाँ विकल्प दे रखे हैं उसमें सबसे उपयुक्त कौन सा है, 29 को देखा, ए वाला है, सिंगुलर, ठीक है, सिंगुलर। तो इसे आपने देखा। अब इसके बाद थर्टी, क्वेश्चन नंबर 30 से लेकर 33 तक यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि in these question choose the word opposite in meaning to the word given in bold. पीछे हमने सिनोनिम्स एक तरह से देखा है, समानार्थक या जो पर्यायवाची होते हैं उन्हें हमने देखा है, और वैसे ही यहाँ पर हम एंटोनिम्स या अपोजिट जो वर्ड है उन्हें देखने वाले हैं। तो उल्टा आपको खोजना है। अब यहाँ देखिए एब्सोल्यूट लिखा हुआ है और इसकी जगह पे आपको अपोजिट क्या मिलना चाहिए वो देखिए। तो करेक्ट आंसर 30 का क्या हो जाएगा इसमें से, बी वाला हो जाएगा, ठीक है। रिसेंट, यहाँ लिखा हुआ है एब्सोलेट, अब इसकी जगह पे क्या भरेंगे, रिसेंट, ये इसका अपोजिट। इसके बाद अगला वाला देख लीजिए, नीचे वाला जो इसमें प्रश्न दिया हुआ है, लिखा हुआ है डेरोगेटरी। अब इसके लिए अपोजिट वर्ड इसमें से आपको तलाशना है, तो थर्टी फर्स्ट का राइट आंसर बी हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, कॉम्प्लीमेंट्री हो जाएगा, ये जो बी वाला ऑप्शन है ये सही है। इसके बाद आप नीचे देख लीजिए थर्टी टू, थर्टी टू के लिए आप क्या इसमें अपोजिट चुनिएगा, यहाँ आप शब्द देख रहे हैं, इसका अपोजिट क्या हो सकता है, कॉस्टली हो सकता है, ट्रैंक्विल हो सकता है, या नीचे दो और दिए हुए हैं। तो 32 का राइट आंसर इसमें से कौन सा होगा, डी वाला हो जाएगा, एबिडेंट, ठीक, एबिडेंट हो जाएगा। अच्छा, इसके बाद 33 को देखिए, फ्रेंडशिप लिखा हुआ है, फ्रेंडशिप के लिए क्या भरिएगा, इसमें से कौन सा शब्द आपके लिए सही रहेगा। तो फ्रेंडशिप का इसमें से आ, मतलब मित्रता का अपोजिट क्या होगा, शत्रुता हो जाएगा। तो शत्रुता के लिए आप कौन सा ऑप्शन चुनिएगा? ए वाला, ठीक है, इनेमिटी, यहाँ आपने देखा। तो इसके बाद अब क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर से लेकर फोर्टी तक देखते हैं। यहाँ पर कहा जा रहा है कि open refusal to obey orders, ये वाक्यांश के लिए एक शब्द वाला है, मतलब वन वर्ड जो इसमें आप देख लीजिए पूछा क्या है। Out of the four alternatives choose the one which can be substituted for the given word और सेंटेंस। तो अब यहाँ देखिए कि सेंटेंस दिया हुआ है और इसके लिए आपको जो वर्ड है वो सिलेक्ट करना है जो कि इसे सब्सटीट्यूट कर सके, मतलब इतना लंबा सेंटेंस हटाकर हम उस शब्द का इस्तेमाल कर सकें, जैसे हिंदी में आप वाक्यांश के लिए एक शब्द पढ़ते हैं वैसे ही। तो यहाँ पर आप देखें open refusal to obey order, अब इसके लिए क्या भरेंगे? तो करेक्ट आंसर इसका, इसमें से अगर आप देखें थर्टी फोर को तो डी वाला हो जाएगा, मतलब यहाँ पर हो जाएगा डिफेंस, माफ कीजिएगा डेफियंस इसमें भरा जाएगा। तो इसका जो डी वाला ऑप्शन है वो परफेक्ट है। इसके बाद थर्टी फाइव को देखते हैं। थर्टी फाइव में आपसे पूछा गया कि moral that govern one's behaviour, मतलब किसी एक व्यक्ति का जो यहाँ पे बिहेवियर या एटीट्यूड है, दोनों ही कह सकते हैं, बर्ताव की बात हो रही है, तो उसको हैंडल करने वाला मोरल क्या कहलाता है? तो अब इसमें आप देखें यहाँ पर जो विकल्प दिए उसमें से कौन सा परफेक्ट होगा। एटीट्यूड तो खुद ही यहाँ पे सिनोनिम्स में आ जाएगा, बाकी जो है साइकोलॉजी एक विधा हो जाएगी, वो अलग चीज़ है। थर्टी फाइव का राइट आंसर इसमें से बी वाला हो जाएगा, एथिक्स। एथिक्स आपने बहुत बार सुना होगा, तो ये जो नीति शास्त्र होता है या नीतिगत चीज़ें होती हैं वो इसके अंतर्गत आती हैं और वो मनुष्य के बिहेवियर को कंट्रोल करती हैं। इसके बाद थर्टी सिक्स को देखते हैं। इसमें कहा गया कि one who load the load and upload, माफ कीजिएगा, लोड्स एंड अनलोड शिप्स, मतलब जो जहाज होते हैं, शिप्स होते हैं, उन पे सामान चढ़ाने उतारने का, लोडिंग और अनलोडिंग का काम करता है। तो इसे क्या कह रहे हैं? इसे कैप्टन कहेंगे या फिर कुछ और कहेंगे? तो कैप्टन जो है वो ये काम क्यों करने लगा? तो सी वाला तो होगा नहीं, बाकी आप देख लीजिए। तो थर्टी सिक्स का राइट आंसर इसमें बी हो जाएगा, ठीक है, यहाँ आप देख रहे हैं। इसके बाद थर्टी सेवन को देखिए, यहाँ कहा जा रहा है कि a sudden rush of a large number of frightened people और एनिमल, इसे क्या कहा जाएगा? तो इस तरह की जो एक घबराई हुई भीड़ होती है इसको क्या कहा जाता है? थर्टी सेवन का सी वाला हो जाएगा। यहाँ क्या भरेंगे? स्टैम्पेड भरेंगे। इसके बाद थर्टी एट को देखते हैं। यहाँ पर कहा जा रहा है कि one who is preoccupied with his own interest, उसको क्या कहेंगे? इगोइस्ट कहेंगे या फिर कुछ और कहेंगे इसमें से? तो आप देखेंगे इसमें से थर्टी एट का राइट आंसर ए वाला ही होगा, इगोइस्ट कहेंगे, जो कि अपने ओन इंटरेस्ट पर ही निर्भर रहे और किसी दूसरे की कद्र न करे, तो उसका अपना ईगो यानी अहंकारी व्यक्ति कहलाता है। इसके बाद थर्टी नाइन को देखिए, a geometrical figure with eight sides, मतलब आठ कोने वाला जो ज्योमेट्रिकल फिगर होता है उसको क्या कहते हैं? ऑक्टागोनल कहते हैं, पेंटागोनल कहते हैं, हेक्सागोनल कहते हैं या हेप्टागोनल कहते हैं। तो थर्टी नाइन का जो राइट आंसर है उसमें ए हो जाएगा। ऑक्टागोनल कहते हैं, ऑक्टा मतलब एट होता ही है, तो इसमें आराम से आप पकड़ सकते हैं। इसके बाद चालीसवें प्रश्न को देखिएगा, a person very reserve in speech, इसको क्या कहा जाएगा?
इसे कॉन्फिडेंट कहा जाएगा या कुछ और इसमें जो शब्द दे रखे हैं, हालांकि उनका ज़्यादा संबंध है नहीं। फोर्टी का जो राइट आंसर है उसमें से कौन सा होगा, बी वाला हो जाएगा, ठीक है। उसे रेटि रेटिसेंट कहा जाएगा, यहाँ आप देख रहे हैं। बाकी जो शब्द हैं उनके अर्थ से इसका मिलान नहीं होता है। यहाँ वाक्यांश के लिए एक शब्द हमने कंप्लीट किया है। इसके बाद अब आगे बढ़ते हैं तो 41 से लेकर 46 तक हमें क्या काम करना है, इसमें हमें ये करना है कि in there in these questions four alternatives are given for the idiom और फ्रेज, लोकोक्ति और मुहावरा, और in bold in the sentence choose the alternative which best express the meaning of the idiom and phrase given in bold. मतलब आपको जो मुहावरा या लोकोक्ति है यानी आइडम या फ्रेज है उसका जो एग्जैक्ट मीनिंग है वो तलाशना है। तो पहले यहाँ देखिए कि मोटे अक्षरों में वो मुहावरा दे रखा है, जैसे कि बैक टू स्क्वायर वन। अब इसमें आप देखिए कि इसका अर्थ क्या होगा, तो नेग्लेक्ट समथिंग या फिर come to the original point या ड्रॉ अ स्क्वायर या फिर मोर अहेड, इसमें से कौन सा होगा। तो 41 का राइट आंसर बी हो जाएगा, come to the original point यानी वास्तविक बिंदु पर लौट आना। इसके बाद डेड हीट, डेड हीट को आप देख रहे हैं नीचे, ये आप देख रहे हैं जो बयालीसवां है, इसका जो एग्जैक्ट मीनिंग है वो इसमें से कौन सा होगा। तो करेक्ट आंसर इस 42 वाले क्वेश्चन का ऊपर ही दिया है, ज़्यादा नीचे जाने की जरूरत नहीं है। Close contest that end in a tie, यहाँ आप देख रहे हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, close contest at that ends in the in a tie, ये वाला जो ऑप्शन है परफेक्ट है। इसके बाद आप नीचे देख रहे हैं द बीज नीज, ये वाला जो मुहावरा है ये काफ़ी अच्छा है और काफ़ी प्रचलित है। तो इसके लिए आप क्या चुनिएगा इसमें से, ये बेवकूफ़ के लिए आता है या फिर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो पर्सन पर्सन होते हैं उनको कहा जाता है। 43 का राइट आंसर इसमें से डी वाला हो जाएगा, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी के लिए इस्तेमाल होता है। इसके बाद 44 को देखिए, throw off it, to throw off it. अब इसमें से इसके लिए जो सुटेबल मीनिंग है वो चुननी है, बताइए क्या होगा। तो 44 का राइट आंसर इसमें से सी वाला हो जाएगा, एक्सप्रेस एक्सट्रीम एंगर, बहुत ज़्यादा क्रोध का प्रदर्शन करना, ये इसका सही है। इसके बाद 45 को देखिए, ब्रिंग टू लाइट यानी प्रकाश में लाना, तो इसका मतलब क्या होता है, रिवेल क्लियरिटी या फिर चीयर समवन या फिर कुछ और। तो ब्रिंग टू लाइट यानी प्रकाश में ले आना या प्रकाश डालना, ये तो हिंदी का भी मुहावरा है, अंग्रेजी का भी है, तो इसके लिए करेक्ट आंसर क्या होगा फिर, इसका ऊपर वाला ही सही है, मतलब किसी चीज का खुलासा करना। प्रकाश में लाने का मतलब क्या होता है कि उसे आप उजाले में दिखाकर एक एक चीज खोल रहे हैं। होल्ड वाटर 46, इसका मतलब क्या होगा, तो होल्ड वाटर ये जो मुहावरा है मतलब आइटम है, इसका मतलब इसमें से आप देखिए 46 का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, टू बी वैलिड, ठीक है, टू बी वैलिड। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, मतलब वैधता की जो प्रतिज्ञा होती है उसको कहा जाता है जल उठाना, हाथ में जल उठाना, शपथ लेते हैं। इसके बाद देखिए choose the correctly spelled word. अब यहाँ देखिए स्पेलिंग आपको देखनी है, 46 तक तो हमने वो काम किया है जिसमें कि हमने आइटम और फ्रेज का अर्थ ढूंढा। अब यहाँ पर स्पेलिंग किस शब्द की सही है वो देखनी है। तो 47 में अगर आप ध्यान से देखें जो चार विकल्प दिए हैं तो इसमें से जो ऊपर वाला है इनकरेजमेंट, उसी की स्पेलिंग सही है, बाकी जितने हैं वो तो गलत है। इम्ब्रेसमेंट की स्पेलिंग ऐसे नहीं होगी, बाकी जो है वो सही नहीं दिए, ए वाला परफेक्ट है। इसके बाद 48 को देखते हैं, यहाँ करेक्टली स्पेल्ड वर्ड आपको ढूंढना है तो देख लीजिए इसमें से, और 48 का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, इसका भी ये हो जाएगा, वेटनरी जो लिखा हुआ है वो सही है, बाकी जितने हैं वो गलत हैं।
इसके बाद एम्प्लॉयड की साफ साफ दिखाई दे रही है गलत स्पेलिंग, पहला वाला सही है। इसके बाद 49 को देखिए, 49 में कहा गया कि इसमें से मिस स्पेल्ड वर्ड वही चीज़ है, मतलब गलत स्पेलिंग आपको तलाशनी है। तो इसमें से अगर देखा जाए, अभी क्या कर रहे थे, इससे पहले जो दो क्वेश्चन थे उसमें करेक्टली स्पेल्ड खोज रहे थे, अब यहाँ पे जो रॉन्ग स्पेल्ड है वो ढूंढना है। इसका मतलब है कि तीन सही है, तो गलत स्पेलिंग इसमें से कौन सी है, ये वाली, सी वाली, बाकी जो है वो तो ठीक ठाक लिखे हुए हैं। इसके बाद 49 के बाद चलते हैं 50 की ओर, जो कि अंग्रेजी का लास्ट क्वेश्चन है और इसमें कहा जा रहा है कि मिस स्पेल्ड वर्ड जो है उसको ढूंढिए। तो डिलीवर लिखा हुआ है, डेनियल लिखा हुआ है, इसके अलावा डिसीजन और डेटर लिखा हुआ है, इसमें से कौन सा होगा? तो 50 का ऊपर वाला ही जो डिलीवर लिखा है उसकी स्पेलिंग साफ साफ दिख रहा है गलत है और गलत ही हमें चाहिए था, तो यहाँ तक हमने किया है। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं और कंप्यूटर सेक्शन को देख लेते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था आपको ये बताना है। देखिए इसमें तो यहाँ डॉक्टर एलम, यहाँ देख लीजिए डॉक्टर एलन एम टूरिंग का नाम है, कॉल बेंच का नाम है, थॉमस अल्वा एडिसन है, एडवर्ड टेलर है, इसमें से कौन से होंगे? देखिए इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, ये टूरिंग थे। यहाँ ध्यान दीजिएगा कि इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर की बात हो रही है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं, कौन सी कंप्यूटर फाइलों के बारे में सत्य नहीं है। तो तीन स्टेटमेंट है और लास्ट में कहा है कि इसमें से कुछ नहीं, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से आप देख लीजिए सी वाला हो जाएगा। प्रयोक्ता को इसे बनाने की तारीख निर्दिष्ट करने के लिए एक्सटेंशन देता है, ये कंप्यूटर की फाइलों के बारे में सत्य नहीं है। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन को देखते हैं, कंप्यूटर तंत्र और कंप्यूटर नेटवर्क को इंटरनेट के, इंटरनेट से किसके द्वारा जोड़ा जाता है? तो नेटवर्क कार्ड से जोड़ते हैं, मॉडेम से जोड़ते हैं, ऑडियो कार्ड से जोड़ते हैं, या फिर इसमें से कुछ नहीं। तो थर्ड वाले का राइट आंसर इसमें से कौन सा होगा? बी वाला हो जाएगा, मॉडेम की सहायता से जोड़ते हैं ना, मॉडेम आपने सुना होगा। इसके बाद फोर्थ नंबर का क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर के काम की गति को निम्न में से आ, कौन सा मात्रक ऐसा है जिसमें कि नापा जाता है? तो मेगाबाइट में नापते हैं, मेगा हर्ट्ज में नापते हैं, 16 बिट में नापते हैं या मिली सेकेंड्स में नापते हैं? बताइए कंप्यूटर के काम करने की जो रफ्तार होती है उसको किसमें नापते हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, मेगा हर्ट्ज में नापते हैं, ठीक है, मेगा हर्ट्ज में उसकी जो रफ्तार है उसको मेजर करते हैं, और जो बाइट वाला है वो तो डाटा का, डाटा की मात्रा को नापते हैं उसमें। इसके बाद देखिए कमांड्स ले जाने की जो प्रक्रिया होती है उसको क्या कहा जाता है? फेचिंग कहा जाता है, स्टोरिंग कहा जाता है, डिकोडिंग कहा जाता है या फिर एग्जीक्यूटिंग कहा जाता है, बताइए। तो फिफ्थ वाला जो है इसका राइट आंसर इसमें से कौन सा होगा? इसका डी हो जाएगा, यानी एग्जीक्यूटिंग, एग्जीक्यूटिंग कहा जाता है उसको, मतलब कमांड को ले जाने की जो प्रक्रिया होती है। अब इसके बाद देखिए पहली पीढ़ी का जो कंप्यूटर था, मतलब फर्स्ट जनरेशन का जो कंप्यूटर था, उसको डिजाइन किसने किया था या उसे बिल्ड किसने किया था? तो ये जो प्रेस्पर एकर्ट थे उनका काम था, या फिर म्यूचली ने किया था, या दोनों ने किया था, या इसमें से कोई नहीं थे। तो सिक्स नंबर का जो क्वेश्चन है इसका सी चुन लीजिए, दोनों ने किया था, तो दोनों का नाम याद रखिएगा, अगर कोई एक भी दे तो उसमें चुन लेना है, बोथ। इसके बाद देखिए यहाँ एसएमएस का फुल फॉर्म आपसे पूछा जा रहा है। एसएमएस भेजा जाता था, अब आजकल तो दूसरे ढंग की मैसेजिंग प्रक्रिया हो गई है, लेकिन पहले एसएमएस काफ़ी महत्वपूर्ण होते थे।
आज भी है लेकिन अब उतना प्रचलन में नहीं है। अब इसमें आप बताएं फुल फॉर्म, तो सेवेंथ नंबर का ये जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर हो जाएगा बी वाला, शॉर्ट मैसेजिंग सर्विस, छोटे संदेश भेजने की जो पद्धति होती थी उसको कहा जाता था। इसके बाद देखें एट्थ नंबर के क्वेश्चन को, आगे ही ब्लैंक स्पेस है, उसमें आपको यूनिट का नाम भरना है कि वह गणनाएं करती है, मतलब कैलकुलेशंस को बना करने के लिए जिम्मेदार होती है, और साथ में डिसीजन मेकिंग मैकेनिज्म भी बनाती है। तो आप बताएं, तो एट्थ नंबर का ये जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट यानी ए एल यू जो होता है उसको कहा जाता है। ठीक है, ए एल यू जो होता है वो गणनाएं करने के लिए जिम्मेदार होता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, बी वाला सही है इसका। क्वेश्चन नंबर नाइन को देखिए, which of the following devices does the signal conversion, ये क्या कर, मतलब सिग्नल कन्वर्जन का काम कौन सी डिवाइस करती है आपको बताना है। तो मॉड्यूलेटर है, इसके अलावा प्लॉटर है, कीबोर्ड है और माउस है। नाइन्थ नंबर का ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, मॉड्यूलेटर। ठीक है, मॉड्यूलेटर मॉड्यूलेशन करता है और उसके द्वारा ये जो सिग्नल होते हैं उनका कन्वर्जन भी करता है। इसके बाद टेंथ नंबर के क्वेश्चन को देखिए, which of the following service layer is not available separately in cloud computing. आप बताइए, hardware as a service, platform as a service, software या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर, किसको एज अ सर्विस इसमें शामिल नहीं करते? तो क्वेश्चन नंबर टेन का जो राइट आंसर है वो इसमें से ए हो जाएगा, हार्डवेयर एज अ सर्विस। ठीक है, क्लाउड कंप्यूटिंग में ये अलग से शामिल नहीं होता। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखिए, कहा गया है कि the shortcut shift plus delete, जैसे जो कीबोर्ड होता है कंप्यूटर का उसमें एक साथ कई सारी जो कीज़ होती हैं उनको प्रेस करने पर कुछ उसका डिफरेंट रिजल्ट होता है, मतलब कौन सी की आप एक साथ पकड़कर दबा रहे हैं, मतलब साथ में दबा रहे हैं, इस पर वो निर्भर करता है। तो आ, अगर आप शिफ्ट वाली जो की है या बटन है उसके साथ डिलीट का बटन दबाते हैं तो क्या इसमें से खुलेगा, मतलब क्या हो जाएगा। जो विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसमें अगर आप देखें तो विंडोज़ का जो सिस्टम है उसमें अगर आप देखें तो चयनित आइटम को रिसाइकिल बिन में डाले बिना स्थायी रूप से डिलीट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। पहले क्या होता है, आप कोई भी चीज़ डिलीट करते हैं तो कायदे से वो रिसाइकिल बिन में जाकर चला जाता, स्टोर हो जाता है। वहाँ से अगर आप डिलीट करते हैं तो वो परमानेंटली डिलीट होता है, लेकिन अगर आप शिफ्ट प्लस डिलीट दबाएंगे तो वो सीधा सीधा डिलीट में ही शिफ्ट होगा, वो रिसाइकिल बिन में नहीं जाएगा, ऐसा कुछ। या फिर चयनित आइटम को कॉपी करने के लिए इस्तेमाल होता है, मतलब कोई चीज़ आपने सेलेक्ट की है उसको कॉपी करना है तो आप इस्तेमाल करते हैं, या फिर उसका नाम चेंज करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, या शॉर्टकट उसका बनाने के लिए करते हैं। बताइए क्या करने के लिए किया जाता है? तो इसका सी हो जाएगा, मतलब उसको रीनेम करने के लिए किया जाता है। ठीक है, मतलब उसका नाम आप चेंज, माफ कीजिएगा यहाँ जो कंप्यूटर का इसमें दिया हुआ है ना, मतलब विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का, तो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए इसका, ए वाला होना चाहिए, सी नहीं होगा। मतलब रिसाइकिल बिन में अगर आप डालना चाहते हैं, नहीं डालना चाहते हैं और चाहते हैं कि सीधा सीधा डिलीट हो जाए, तो उसके लिए आप शिफ्ट प्लस डिलीट को दबाइए। डायरेक्ट अगर डिलीट करेंगे तो वो रिसाइकिल बिन में पहले जाएगा और वहाँ पड़ा रहेगा, वहाँ से आपको क्लियर करना होगा। लेकिन यहाँ पर अगर आप ये करते हैं तो इसे सीधा सीधा आप डिलीट कर सकते हैं। तो ए वाला सही होना चाहिए, सी वाला इसमें नहीं होगा, वो तो ठीक है। इसमें आप देखें अगले वाले को, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस प्रचालन प्रणाली यानी ऑपरेटिंग सिस्टम में नोटपैड एक टेक्स्ट संपादक है, मतलब टेक्स्ट एडिटर है। तो ये विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम है, गूगल क्रोम है, मोजिला है, या फिर इसमें से आप देख रहे हैं मैकिनटोश, ये भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। देखकर बताएं। तो ट्वेल्थ वाले का बी हो जाएगा, ये गूगल क्रोम है, ठीक है। नोटपैड कहाँ पे है? गूगल क्रोम में है। माइक्रोसॉफ्ट वाला जो ऑप्शन देखते हैं, माफ़ कीजिएगा, गूगल वाला जो ऑप्शन देखते हैं उसमें आता है। और ये जो बारहवां क्वेश्चन है इसमें थोड़ी सी मिस्टेक है, मतलब आंसर में मिस्टेक है। ये गूगल क्रोम का कहाँ से हो जाएगा नोटपैड? ये तो विंडोज़ का है ना, विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में काम करता है। तो नोटपैड जो है ये विंडोज़ का हो जाएगा। इसका करेक्ट आंसर ए होना चाहिए, ना कि बी। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देखते हैं। इसमें कहा जा रहा है कि एम एस डॉस में एक विशिष्ट फाइल को एक डिस्क से दूसरी डिस्क में अगर आपको ट्रांसफर करना है तो कौन से कमांड का इस्तेमाल करना होगा? डिस्क कॉपी, कॉपी, रीनेम या फिर फॉर्मेट, सब कैपिटल लेटर में है। तो थर्टीन का राइट आंसर इसमें से आप देख लीजिए, इसमें से कौन सा हो जाएगा? बी वाला हो जाएगा, कॉपी, मतलब एक से दूसरे में ट्रांसफर ट्रांसफर करना है तो कॉपी जो कमांड है उसका यूज करना होगा। इसके बाद फोर्टीन को देखते हैं, पहला माइक्रोसॉफ्ट प्रचालन तंत्र कौन सा था ये बताना है आपको। तो फोर्टीन का जो राइट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा, एम एस डॉस था। एम एस डॉस का फुल फॉर्म क्या है आपसे ये पूछ लिया गया, सिंपल क्वेश्चन है लेकिन आना चाहिए। तो फिफ्टीन का करेक्ट आंसर क्या होगा? सी वाला, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, डॉस को यही कहा जाता है और एम एस का मतलब माइक्रोसॉफ्ट होता ही है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, यदि कंप्यूटर में, अब आगे लिखा हुआ है कि क्या नहीं है कि कंप्यूटर बूट नहीं कर पाएगा, मतलब कंप्यूटर पहले जब ऑन होता है तो बूट होता है, तो क्या उसमें न, न रहे तो वो बूट नहीं कर पाएगा। प्रचालन तंत्र, लोडर, कंपाइलर या फिर असेंबलर, इसमें से क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का राइट आंसर इसमें से ए वाला हो जाएगा, यानी जो ऑपरेटिंग सिस्टम है अगर वही नहीं रहेगा तो वो लोड कहाँ से, मतलब बूट कहाँ से करेगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवनटीन को देखते हैं। पूछा गया है कि which of the following G U I component allow the user to select one or more option from a set. ये क्या होता है? टेक्स्ट बॉक्स होता है, रेडियो बटन्स होते हैं, या फिर चेक बॉक्स होता है, या ड्रॉप डाउन लिस्ट होती है, क्या होता है इसमें से? तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी वाला हो जाएगा, चेक बॉक्स होता है। इसके बाद देखें मेनू में किसकी सूची होती है? कमांड्स होते हैं, डेटा होता है, ऑब्जेक्ट्स होते हैं या रिपोर्ट्स होती है। जो मेनू होता है उसमें क्या होता है असल में? तो 18 का राइट आंसर क्या होगा? ए वाला हो जाएगा, कमांड्स ही तो होते हैं, उन्हीं को कमांड्स को जब आप टच करते हैं या उसको ऑर्डर देते हैं तो उसी हिसाब से चीज़ें खुलती हैं। इसके बाद 19 नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। What is the mean by C R M in the context of software software application, यानी जो सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन का क्षेत्र है उसमें सी आर एम का मतलब क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म असल में पूछ रहा है, कस्टमर रिलेटिव्स मीट होता है या फिर चैनल रूट मार्केट होता है, कंज्यूमर, यहाँ आप देख रहे हैं कंज्यूमर या कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट होता है, कस्टमर रिटेंशन मैनेजर होता है, इसमें से क्या होगा? तो सी आर एम का मतलब होता है, यहाँ आप देखिए पहले सी वाला हो जाएगा, कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट, ठीक है, सी वाला जो ऑप्शन है यही इसका फुल फॉर्म है। इसके बाद बीसवें नंबर के लास्ट क्वेश्चन को देखिए जो कि कंप्यूटर सेक्शन का है। बाइनरी भाषा में कितने अंक हैं? दो हैं। बाई का मतलब ही होता है टू, जीरो और वन, यही दो डिजिट है इसमें। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, हिंदी का सेक्शन, ज़्यादा अंग्रेजी पढ़ ली, अब यहाँ पर हिंदी पढ़ लेते हैं। तो क्षणिक का विलोम आपको बताना है। क्षणिक मतलब क्या होता है, जो क्षण भर रहे तो अब यहाँ इसका जो उल्टा है वो आप देख लीजिए कौन सा होगा। बी वाला हो जाएगा शाश्वत, जो कि हमेशा रहे, इसका बी हो जाएगा। इसके बाद कौन सा अशुद्ध है ये आपको देखना है। तो तांडव का लास्य दिया है, चिन्मय का अजय दिया है, दुर्दांत का शांत दिया है, पूर्ववत का नूतनवत दिया है। गलत कौन सा है आप बताइए। तो गलत इसका बी वाला है। यहाँ जो चिन्मय और अजय दिया है ये आपस में मैच, मतलब विलोम के तौर पर मैच नहीं कर रहा है। इसके बाद आगे देखें, किसी विषय का पूर्ण ज्ञान रखने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द, मतलब ये वाक्य दिया है, इसके लिए शब्द आपको बताना है। तो निष्णात होता है, ज्ञातव्य होता है, प्रयाण होता है, प्रक्षिप्त होता है, निष्णात होता है। किसी भी विषय में निष्णात है मतलब उसका पूरा ज्ञान रखते हैं। खरपर का तद्भव क्या है? खरपर जो है वो तत्सम है। खपरा होगा, ठीक है, खपरा होगा कि खुरपा होगा, आप बताइए। इसमें से आप देख लीजिए, देखिए इसका करेक्ट आंसर खपरा ही होगा। खपरा क्या होता है, वो खपड़ैल बनाने में जो यूज होता है, मिट्टी का होता है। नदी का पर्यायवाची कौन सा है? सुरसरी है, रवितनया है, सरिता है, भागीरथी है। तो देखिए बाकी भी नदियों को ही कहा जाता है, जैसे सुरसरी गंगा को कहा जाता है, रवितनया यमुना को कहा जाता है, भागीरथी गंगा की एक सहायिका, मतलब शुरुआती मुख्य धाराओं में से एक है अलकनंदा और भागीरथी। लेकिन सरिता ये ओवरऑल नदियों को कहा जाता है, तो नदी का यही पर्यायवाची है। इसके बाद अशुद्ध वर्तनी आपको तलाशनी है, तो यहाँ आप देखें रीत्यानुसार लिखा है, प्रियंवदा लिखा है, स्वयंवर लिखा है और महत्व लिखा है। तो महत्व की वर्तनी गलत है। गलत क्यों है? क्योंकि यहाँ त जो लिखा है उसके साथ एक ऐसे भी रहेगा, मतलब आधा त और रहेगा, महत्व होता है, तो ये गलत लिखा है। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन को देखते हैं। इसमें पूछा गया है कि जिसका मन दूसरी ओर लगा है तो अन्य मनस्क होता है, और क्या होगा? मन मस्त नहीं होगा, वो अन्य मनस्क होगा, अनमना। इसके बाद पुत्री का पर्यायवाची शब्द इसमें से कौन सा नहीं है? तो गिरिजा। गिरिजा का मतलब क्या होता है? जो गिरी की पुत्री यानी हिमालय की पुत्री है, तो ये पुत्री का पर्यायवाची नहीं, पुत्री की एक वेराइटी मतलब माता पार्वती को कहा जाता है, तो ये अलग है इसमें। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन को देखिए, जो अपनी हत्या अपने आप करे तो आत्मघाती होगा, ठीक है, आत्महंता आत्मघाती दोनों दिया है, तो दोनों का मतलब एक ही होता है, इसीलिए हम सी वाले को चुन लेते हैं, दोनों, आत्महंता भी आत्मघाती भी। इसके बाद दसवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए, दानवीर किस प्रकार का विशेषण है? तो ये गुणवाचक ही है, ठीक है, परिमाणवाचक ही हो नहीं सकता, संख्या इसमें कहीं है ही नहीं है और सर्वनाम का इस्तेमाल नहीं किया है, तो भाई सब जो इसके बाद बचे वो सब गुणवाचक में शामिल हो जाता है। यशस्वी नेता, ठीक है, यशस्वी नेता, अब इसमें किस प्रकार का विशेषण है आप बताइए। तो यशस्वी जो शब्द है यहाँ अगर विशेषण के तौर पर इस्तेमाल किया जाए तो करेक्ट आंसर क्या होगा? गुणवाचक ही होगा। इसके बाद बारहवें नंबर के क्वेश्चन को देखें, इसमें कहा जा रहा है जिसे मारना उचित ना हो तो उसे क्या कहेंगे? अवध्य कहेंगे, निर्वाध कहेंगे, निर्वध कहेंगे या अभेद्य कहेंगे? तो अभेद्य का मतलब तो होता है जिसे भेदना ही कठिन हो, आ, मतलब कठिन क्या, असंभव हो, अ लगा है तो इसका मतलब है कि भेदा नहीं जा सकता है। अब यहाँ पर पूछा है कि मारना उचित ना हो तो जो ट्वेल्थ नंबर का क्वेश्चन है इसका बी वाला हो जाएगा अवध्य।
मतलब उसे मारा ना जा सके या मारने योग्य ना हो। अघन्या जिसे गाय को कहा जाता था वैसे। इसमें से विशेषण कौन सा नहीं है? तो कोमल दिया है, को इसके अलावा कठोर दिया है, मानव दिया है, खुरदुरा दिया है, बताइए। तो बाकी जितने हैं वो तो गुणवाचक विशेषण में आएगा, लेकिन मानव जो शब्द है, यहाँ आप देख रहे हैं तेरहवां, करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? सी वाला हो जाएगा मानव। ये विशेषण नहीं है, ठीक है, ये क्या है? विशेष है, संज्ञा है, वैसे अगर कहीं इस्तेमाल हो तो अलग बात है, लेकिन मूल रूप से ये संज्ञा यानी विशेष है। इसके बाद अगले वाले हिस्से में चलते हैं, यानी जनरल इंटेलिजेंस वाला जो सेगमेंट है, रीजनिंग का पोर्शन है, उसमें दिया हुआ है। अब इसमें आप देखें संख्याओं के चार युग्म दिए गए हैं, ठीक है, और ये जो चार युग्म दिए हैं इसमें से तीन जो है वो किसी तरह से आपस में समान है, लेकिन एक असंगत है, असंगत का आपको चयन करना है। तो तिरासी सत्तानवे है, इसके अलावा तिहत्तर उन्यासी है, इकसठ और इकहत्तर है, इकतीस और इकतालीस है, इसे आप सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। इस टेस्ट में, इस वीडियो के माध्यम से एक एक प्रश्न को हल कराना संभव नहीं है, हाँ जहाँ आवश्यक है वहाँ हिंट दे दिया जाएगा। फिलहाल इसमें देखिए तो असंगत का आपको चयन करना है, तीन एक जैसे हैं, और फोर्टी, ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है, मतलब इस सेगमेंट का फर्स्ट क्वेश्चन है, उसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी वाला हो जाएगा, सेवेंटी थ्री सेवेंटी नाइन, ये इसमें से अलग है, असंगत है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, बाकी एक जैसे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, इसमें वेन आरेख बना हुआ है, चयन करना है जो कि वर्गों के संबंध को सर्वोत्तम ढंग से निरूपित करता है। तो फूल, फूल तना जड़, ठीक है, फूल तना जड़ ये पौधे के अंग है। अब इसको अगर आपको एक वेन डायग्राम बनाकर डिनोट कराना, करना हो या रिप्रेजेंट करना हो तो कैसे कीजिएगा? तो तना जो है, पहली चीज़ ये है कि जड़ सबसे नीचे होती है, उसके बाद जड़ के ऊपर ही जड़ से संबंधित तना होता है, तने में ही शाखाएं निकलती है तो फूल लगते हैं। तो इसी आधार पे आपको करना था। अब करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दूसरे का? इसमें से सी वाला हो जाएगा, ठीक है। एक क्रम से इसे करेंगे ना, मतलब पेड़ में ही तो ये तीनों हैं, जड़ सबसे नीचे, उसके ऊपर तना, फिर उसके ऊपर ऐसे फूल लगेगा, इस प्रकार से। तो ये वाला सही है सबसे, ये एक दूसरे से ओवरलैप नहीं करेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखिए, select the figure which comes next in the following series. अब यहाँ देखिए जो डब्बे हैं उसमें से अगला वाला कौन सा होगा जहाँ क्वेश्चन मार्क बना हुआ है, वो वाला आपको ढूंढना है। तो पहले देख लीजिए इसमें uh, किस प्रकार से लिखा हुआ है, और ये जो थर्ड वाला है इसका राइट आंसर इसमें से कौन सा होगा? बी वाला हो जाएगा। ये जो डब्बा है यही भरेंगे, ये जो डब्बा है इसको भरेंगे। इसके बाद अब इसे चित्र को अगर आप रोक कर यहाँ पे पॉज करके देखेंगे तो ध्यानपूर्वक समझ में आएगा। इसमें से सीक्वेंस आपको बिठाना था कि मतलब किस क्रम में ये जो सिंबल है ये बने हुए हैं और अगला सिंबल कौन से क्रम में रहेगा, तो ए वाला हो जाएगा। इसके बाद फोर्थ वाले को देखते हैं। फोर्थ वाले में आपसे कहा गया है कि एक निश्चित कूट भाषा है, सर्टेन कोड लैंग्वेज है, इसमें रिक्वेस्ट को लिखा जाता है twenty two, twenty one, seven, twenty three, nineteen, seven, twenty, इस प्रकार से लिखा जाता है। तो उसी लैंग्वेज में अगर आपको स्विच को कन्वर्ट करना है तो कैसे करेंगे? तो अब ये तो आप जब नंबर सिस्टम इसका बिठाएंगे तो आपको आराम से मालूम हो जाएगा। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जा हो जाएगा? बी वाला हो जाएगा, ten five twenty two eleven twenty five twenty one, यानी बी वाला जो ऑप्शन है वो परफेक्ट है, जिसमें कि हम स्विच को कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को देखते हैं। यहाँ स्टेटमेंट दिया हुआ है, स्टेटमेंट दिया है और उसके कंक्लूजन के तौर पे कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है। अब आप बताइए कि इसमें से कौन सा फॉलो कर रहा है। तो संयुक्त राष्ट्र ने 21 जून को विश्व योग दिवस के रूप में मनाया और इससे इससे पूरे विश्व में भारत की गौरवशाली परंपरा को बढ़ावा मिलता है, ये एक चीज है। निष्कर्ष ये निकला कि केवल 21 जून को ही योग का अभ्यास किया जाता है। योग का अभ्यास करने के लिए अब अधिकतर लोग भारत से आ रहे हैं, दोनों अनुसरण करते हैं, कुछ अनुसरण नहीं करता, ऐसे करके ऑप्शन दिया है। तो कथन और निष्कर्ष को पहले देख लीजिए। देखिए इसका जो राइट आंसर है, यानी ये आपका प्रश्न नंबर पांचवा है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी वाला हो जाएगा। ठीक, बी वाले का मतलब क्या है? ना तो निष्कर्ष पहला ही अनुसरण कर रहा है ना दूसरा ही कर रहा है। भाई ये तो कहीं नहीं कहा गया कि इक्कीस जून को ही आप योगा करिए और बाकी दिन मत करिए, कहीं नहीं कहा गया है। और इसके अलावा योग अभ्यास करने के लिए अब ज़्यादा लोग भारत से आ रहे हैं, ये ये भी कहीं नहीं दिखाई दे रहा है कि भारत से ज़्यादा आ रहे हैं कि अमेरिका से ज़्यादा आ रहे हैं, तो दोनों ही यहाँ पर किसी काम के नहीं। इसके बाद अगले वाले प्रश्न को देखते हैं, यानी छठवां। यहाँ आपसे पूछा गया है कि इस विकल्प में जो आ, मतलब उस विकल्प का आपको चयन करना है जो कि आकृति में अंतः स्थापित है, घुमाने की अनुमति नहीं है, मतलब इस चित्र को आपको रोटेट नहीं करना है, जैसे है उसी अवस्था में देखना है। तो अब देखिए यहाँ पर ऊपर एक ब्लॉक बना हुआ है और उसमें आपको ये बताना है कि अंतः स्थापित मतलब उसमें शामिल एक आकृति आपको तलाशनी है, कौन सी आकृति इसमें से मैच करेगी जो कि इस डब्बे में शामिल है, समझ रहे हैं, इसमें शामिल है, इस वाले में। आप इन चारों को देखिए। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सिंपल है, इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी वाला हो जाएगा। ये इसमें से अंतर स्थापित है, करके देख लीजिएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, ये आपको कहीं नहीं मिलेगा, हो सकता है कि इसमें कुछ लोग फंसे हो ए वाले में, लेकिन ए वाला नहीं मिलेगा, इसका बी वाला मिलेगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, सातवें नंबर के क्वेश्चन को। इसमें कहा गया है कि कड़ी चेन से उस प्रकार से संबंधित है जिस प्रकार से मन का किससे संबंधित है, आपको बताना है। मतलब कड़ी और चेन, ठीक है, ये आपस में जुड़े हुए हैं। उसी प्रकार से मनका को आप किससे जोड़ेंगे? हार से जोड़ेंगे, मोती से जोड़ेंगे, समुद्र से जोड़ेंगे कि आभूषण से जोड़ेंगे? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो राइट आंसर है वो इसमें से ए हो जाएगा, हार से जोड़ेंगे, ठीक है, कड़ी का चेन से संबंध है तो उसी प्रकार से हार से मनके का संबंध हो जाएगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन को हमने देख लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी आठवां जो है वो नीचे है और इसमें पूछा गया है कि उस विकल्प का चयन कीजिए जो कि तीसरे पद से उसी प्रकार से संबंधित है जिस प्रकार से दूसरा वाला जो पद है वो पहले वाले से संबंधित है। तो हॉस्पिटल को यहाँ पर कन्वर्ट किया गया है कोड लैंग्वेज में, जो आप देख रहे हैं J L W K O M I C इस प्रकार से। तो उसी प्रकार से मेडिसिन को आप किस रूप में कन्वर्ट करेंगे, उसी सेम बेसिस पे आपको कोड लैंग्वेज इसकी कन्वर्ट करनी है और वही यहाँ भरना है। तो आठवें नंबर का जो राइट आंसर है वो इसमें से कौन सा होगा, ए वाला हो जाएगा। O B D I B V V करके ऐसे भरेंगे, इसको आप कन्वर्ट करेंगे तो हो जाएगा। इसके बाद नौवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए। पांच वर्ष पहले अभिमन्यु की माता अभिमन्यु से तीन गुना बड़ी थी, पांच साल पहले की बात है। पांच साल बाद वह उससे दोगुनी बड़ी होगी, तो अभिमन्यु की वर्तमान आयु कितनी है? पांच साल पहले और पांच साल बाद का आपको इसमें से डाटा है वो दिया हुआ है, वर्तमान पूछ रहा है तो मान लीजिए जो पूछा जाता है उसको मान लीजिए और उसी के आधार पे पांच जोड़ दीजिए, पांच घटा लीजिए और एक इक्वेशन बना लीजिए। सॉल्व करेंगे तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, नौवें नंबर का जो है इसका राइट आंसर इसमें से ए वाला हो जाएगा, पंद्रह साल। ठीक है, इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। अब यहाँ वेन डायग्राम दिया हुआ है और वृत्त में उत्तर भारतीय का प्रतिनिधित्व, मतलब वृत्त जो है यहाँ आप देख रहे हैं, जो वृत्त है वो नॉर्थ इंडियन का रिप्रेजेंटेशन करता है। त्रिभुज जो है वो पियानो वादक का प्रतिनिधित्व करता है, मतलब पियानो बजाने वाले जो आ, वादक है उनका प्रतिनिधित्व करता है। आयत जो है वो पुरुषों को दर्शाता है और वर्ग जो है वो इंजीनियरों को दर्शाता है। अब इस आरेख में दी गई जो संख्याएं हैं वो उस, उस विशेष श्रेणी के व्यक्तियों की संख्या दर्शाती हैं। तो इसमें आप बताइए उस विशेष श्रेणी के व्यक्तियों की संख्या दर्शाती है, ऐसा इसमें दिया हुआ है। तो कुल मिलाकर इसमें यह बताने की कोशिश की गई है कि कौन सी डिजाइन किस व्यक्ति को या किस समुदाय को रिप्रेजेंट कर रही है। इतना देने के बाद आपसे ये पूछा गया कि निम्नलिखित में कौन एक महिला उत्तर भारतीय इंजीनियर है। महिला है, वो नॉर्थ इंडियन है और साथ में इंजीनियर है। इस प्रकार का आपको इसमें से खोजना है। तो आप बताएं, इसमें जो संख्याएं हैं वो लोगों को दर्शा रही हैं, ठीक है। तो लोगों को दर्शा रही है तो आप संख्या के हिसाब से चुनिए। और क्वेश्चन नंबर टेन जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसमें आप देखिए करेक्ट आंसर क्या होगा, सी वाला हो जाएगा, ठीक, सी वाला हो जाएगा, यानी सी वाला इसमें है कहाँ पे, तीन हो जाएगा इसका, ठीक, सी वाले का तीन, मतलब इसमें ऑप्शन के तौर पे देखेंगे। दसवें को हमने देखा, दसवें का जो राइट आंसर है उसमें तीन हो जाएगा, मतलब वो फीमेल है, नॉर्थ इंडियन है और साथ में इंजीनियर है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन को। इसमें कहा जा रहा है कि घड़ी में तीन चौदह हो रहा है, तो जल प्रतिबिंब अगर उसका बनेगा, मतलब वाटर इमेज बनेगी, तो उसमें कितना बज रहा होगा ये बताइए। तो मिरर जो है वो उल्टा कर देता है, वही काम यहाँ भी होगा। अब इलेवेंथ नंबर का जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, उसमें हमें दिखाई देगा तीन सोलह, ठीक। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। एक फोटो में एक व्यक्ति को, व्यक्ति की ओर इशारा करते हुए एक औरत ने कहा, यहाँ देखिए रक्त संबंध वाला है, तो एक फोटो में एक व्यक्ति था, मतलब एक आदमी की फोटो थी, उसकी ओर इशारा करते हुए एक महिला कहती है कि उसके भाई के पिता, यानी जो फोटो है जिस आदमी की, उसका भाई जो है उसके पिता मेरे दादा के इकलौते पुत्र हैं। तो उस औरत का उस आदमी के साथ, मतलब फोटो वाले इंसान के साथ क्या संबंध है ये आपको बताना है। तो यहाँ जो रिलेशन है उसे आप जोड़ जाड़ कर जब देखेंगे तो करेक्ट आंसर क्या आएगा, डी आएगा, यानी बहन का रिलेशन है, वो भाई है और ये बहन है। फिर इसके बाद देखिए वैसा ही क्वेश्चन है, इसमें कहा गया कि एक आदमी की तस्वीर की ओर संकेत करते हुए संजय ने कहा कि इसकी माँ मेरे पिता के पुत्र की पत्नी है और मेरी न तो कोई भाभी है और न ही कोई बहन है, मतलब बड़े भाई की इनकी कोई पत्नी नहीं है, इस प्रकार से। तो आप बताएं कि ये तस्वीर जो है वो संजय के किस संबंधी की है, ये आपको बताना है। तो थर्टीन नंबर का जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर इसमें से कौन सा होगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी वाला। यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ पुत्र का संबंध हो जाएगा, यहाँ तेरहवां क्वेश्चन आप देख पा रहे थे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चौदह को देखिए। एक्स तथा वाई भाई हैं, ठीक है, एक्स और वाई आपस में क्या है, भाई है। और उसके बाद दिया हुआ है कि टी जो है, माफ कीजिएगा, वाई का पिता आर है। यहाँ आप देख रहे हैं थोड़ा सा रिलेशन जोड़ना पड़ेगा, एक्स और वाई जो है वो आपस में भाई हैं और वाई जो है उसका पिता आर है, वाई का पिता आर है, तो ये भाई है तो यक्स का भी पिता आर होगा। टी का भाई एस है, टी का भाई कौन है, यस है, और एस जो है वो एक्स का मामा है। तो यहाँ आर और टी का आपस में क्या रिलेशन है ये आपको बताना है। ये पूरा क्वेश्चन है, इसे आप ध्यान से देखिए और बताइए, मदर का है, हस्बैंड का है, ब्रदर का है कि वाइफ का है।
और क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो राइट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, पति का संबंध है। आर और टी का मतलब आर का टी से क्या रिलेशन है? पति का संबंध है। इसके बाद अब यहाँ देखिए ये पाँच बच्चे जो हैं P Q R S T ये एक वृत्ताकार टेबल पर बैठे हुए हैं और पी का मुँह दक्षिण पश्चिम में है मतलब साउथ वेस्ट में है, यहाँ आप देख रहे हैं। और एस का मुँह दक्षिण पूर्व में है, ये गोलाकार ऐसे बैठे हुए हैं तो इसमें बताया गया है पी का मुँह दक्षिण पश्चिम में है, एस जो है उसका मुँह दक्षिण पूर्व में है, क्यू और टी ये पी और एस के दाएँ विपरीत दिशा में बैठे हुए हैं। अब ये बताया गया है कि आर, एस और क्यू के बीच में समान दूरी पर बैठा हुआ है। आर जो है वो एस और क्यू जो बच्चे हैं उनके बीच में बैठा है समान दूरी पर। तो आर का मुँह किस दिशा में होगा ये आपको इसमें से सेलेक्ट करना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन ए हो जाएगा इसका ईस्ट, पूर्व में होगा। इसको आप ड्रॉ करके जब फिगर बनाएँगे ना मतलब अच्छे से, तो उसमें पता लग जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को देखिए। घड़ी का समय तीन चौदह है तो जल प्रतिबिंब में कितना बजेगा ये आपको बताना है। अभी क्वेश्चन पीछे हमने ऐसा देखा था और सिक्सटीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी वाला हो जाएगा, ठीक है। बी वाले का मतलब क्या है? दो सोलह, ठीक। इसके बाद आगे चलते हैं, वहां तीन सोलह दिया था, यहाँ दो सोलह दिया है, तो पीछे जो तीन सोलह दिया था उसकी जगह आप दो बज के सोलह मिनट समझे, सवा दो, सवा दो से थोड़ा सा ज़्यादा। इसके बाद आगे चलते हैं, पीछे तीन सोलह जो बताया गया था उसकी जगह दो सोलह समझिएगा। अब देखिए सेवनटीन नंबर के क्वेश्चन को, निश्चित कूट भाषा में सम्राट को लिखा जाता है अट्ठासी पंचानवे अठहत्तर, ठीक है, ऐसे। तो उसी कोड भाषा में अगर आप विंडो लिखना चाहेंगे तो आपको क्या लिखना होगा, मतलब किस कोड में लिखना होगा ये बताना है। और 17 का राइट आंसर इसमें डी हो जाएगा, उसे लिखेंगे 94 54 43, लास्ट वाला जो है कोड इसमें परफेक्ट है। तो यहाँ तक हमने कुछ रीजनिंग के क्वेश्चन हल किए हैं। अब इसमें जो आरओ वाला सेगमेंट है, मतलब आरओ पोस्ट जो है उसके लिए जो सेगमेंट है ये एप्टीट्यूड सेक्शन है, तो इसको देख लेते हैं। तो पूछा गया है कि कौन से दो चिन्हों को आपस में बदल देने से निम्नलिखित समीकरण को सही किया जा सकता है। मतलब ये संख्याएं दी है और इनका जोड़ जाड़ घटा भाग देकर मान आना चाहिए बत्तीस, लेकिन नहीं आ रहा है। तो किन संख्याओं का आपस में इंटरचेंज कर दें, यानी वो जो संख्या, माफ कीजिएगा, जो चिन्ह दिया हुआ है उसको हटा के दूसरा वाला लगा दें तो जो समीकरण है वो बैलेंस हो जाएगा। अब इसमें आप देखिए भाग का चिन्ह और माइनस का चिन्ह, मतलब ऋण का चिन्ह, इसी प्रकार से गुणा और भाग है, फिर गुणा और प्लस है, फिर भाग और प्लस है, ऐसे दिया हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर वन का जो राइट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा। यहाँ जो डिवीजन और सब्सट्रैक्शन का सिंबल है ना, उसी को आपस में चेंज कर देंगे, मतलब यहाँ पे बदल देंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मतलब जहाँ पे भाग का निशान बना है वहां पे आप माइनस का लगा दीजिए। पाइप ए टंकी को 35 मिनट में भर सकता है और कहीं लीकेज की वजह से 40 फीसदी पानी बह जाता है, मतलब जितना भरता है उसमें से 60 फीसदी बचता है और बाकी 40 परसेंट बह जाता है। टंकी को भरने में कितना टाइम लगेगा अब ये बताना है आपको। पूरा भर सकता था वो 35 मिनट में, लेकिन समस्या ये है कि लीकेज है उसमें, बह रहा बह रहा है, तो 40 परसेंट तो बह जा रहा है, बाकी जो बच रहा है उसके अकॉर्डिंग बताइए। तो दूसरे नंबर का ये जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। 60 मिनट उसे टोटल लग जाएगा।
मतलब इस काम को करने में उसे साठ मिनट लगेगा लीकेज के बावजूद। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखिएगा, इसमें कहा जा रहा है कि एक आउटलेट टैंक को 20 घंटे में खाली किया जा सकता है। एक इनलेट एक घंटे में पाँच लीटर पंप करता है, मतलब पाँच लीटर पानी को पंप करता है, और अब वह इसे तीस घंटे में खाली कर देता है, मतलब इसे तीस घंटे में खाली कर दिया जाता है। तो टैंक की क्षमता क्या है असल में आपको ये बताना है। यहाँ खाली करने का समय तो दे दिया है, लेकिन जो टैंक है उसकी कैपेसिटी असल में क्या है वो नहीं दी है, तो उसको आपको लीटर में दे रखा है, बताना है कौन सा होगा। अब इसमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा इसका? सी वाला हो जाएगा, ठीक है। तीन सौ लीटर का वो पूरा टैंक है, तीन सौ लीटर का टैंक है, और उसके लिए ये बातें कही जा रही हैं। इसके बाद फोर्थ नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे कहा गया कि दो बर्तनों में दूध और पानी का जो रेशियो है वो सात अनुपाते तीन का है और दो अनुपाते तीन का है। दो बर्तन है ना, तो वह अनुपात ज्ञात कीजिए जिसमें दोनों बर्तनों की सामग्री को आपस में मिलाने पर दूध और पानी का अनुपात तीन दो का हो जाए। तो अब ये समानुपात वाले क्वेश्चन जो होते हैं इनमें लगाने के तरीके होते हैं, और उस हिसाब से अगर आप हल करेंगे तो इसका करेक्ट आंसर ए आएगा दो एक, ठीक है। मतलब यहाँ पर वो अनुपात हमें ज्ञात करना है जिसमें कि इन्हें मिलाया जाएगा, तो यहाँ दो एक का रेशियो है, ए वाला सही है। इसके बाद पांचवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए, दो घड़ियों में एक घड़ी जो है, मतलब दो घड़ियां लगी हुई हैं, उसमें से एक घड़ी पाँच मिनट तेज है और दूसरी प्रतिदिन पाँच, ये रोज की बात हो रही है, ध्यान दीजिएगा, मतलब एक घड़ी जो है वो प्रतिदिन पाँच मिनट तेज हो जाती है और दूसरी वाली जो है वो प्रतिदिन पाँच मिनट धीमी हो जाती है। दोनों घड़ियां दोपहर ठीक बारह बजे एक जैसा समय बताती हैं, यानी दोनों में बारह बजता है एग्जैक्ट। अब इसमें दिया हुआ है कि कितने दिनों बाद दोनों घड़ियां फिर एक, एक समान समय बताएंगी, मतलब फिर से एक जैसा समय बताएंगी, ये आपको बताना है। रोज ऐसा नहीं होता है कि रोज वो ठीक बारह बजे एक जैसा समय बताती है, ऐसा कुछ दिन के अंतराल पे होता है। तो कितने दिन बाद बताएंगी आप बताइए। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का डी हो जाएगा बहत्तर दिन बाद। इन्हें ऐसा करने में बहत्तर दिन का समय लग जाएगा, क्योंकि एक जो है वो फास्ट है और एक जो है वो स्लो है। इसके बाद उन्नीसवें, माफ कीजिएगा, छठवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए। उन्नीस व्यक्तियों के भार अंक गणितीय क्रम में दिए हुए हैं, मतलब अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन में दिए हुए हैं। अब इसमें आपको बताना है, बताया पहले है उसको देख लीजिए, उनका औसत वजन उन्नीस है, ठीक है। यदि सबसे भारी व्यक्ति का वजन सैंतीस किलोग्राम है और सबसे हल्के व्यक्ति का वजन कितना है ये आपको बताना है। अब इसमें आप देख लीजिए, एक किलो है, दो किलो है, तीन किलो है, चार किलो है। अब ये थोड़ा सा अचंभे वाला क्वेश्चन है, इतना हल्का कोई नहीं हो सकता है, या तो बच्चे ही हो एकदम छोटे छोटे। खैर, तो छठवें नंबर का ये जो क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ए होगा एक किलो। सबसे हल्का कौन सा होगा? एक किलो वाला होगा। इसके बाद आप देखें, अब यहाँ चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है, मतलब दिया हुआ है, चक्रवृद्धि ब्याज का मान दे रखा है और योग पूछ रहा है। तो देख लीजिए, एक निश्चित राशि पर दस प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से चक्रवृद्धि ब्याज ये यहाँ पर दिया हुआ है। इसे थोड़ा सा अंग्रेजी वाला इसका देखिए, यहाँ पर कहा जा रहा है कि the compound interest on a certain sum of ten percent per annum for दो सही एक बटे तीन year in rate one thousand two hundred one point six zero interest compounded yearly, the sum is. अब यहाँ पे सम कितना होगा वो आपको बताना है। तो जरा कैलकुलेशन करके देखिएगा, लेकिन इसका जो करेक्ट आंसर है वो कितना आएगा, आएगा डी वाला, ठीक है। डी वाले का मतलब क्या है, चार हजार पाँच सौ आएगा। यहाँ सम की ही बात कर रहा था ना, तो सम जो निकालेंगे चार हजार पाँच सौ रुपये आएगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, सातवें नंबर के क्वेश्चन को, माफ कीजिएगा आठवें नंबर के क्वेश्चन को, ये सातवां था। इसमें कहा गया कि दो धनात्मक पूर्णांकों में चार का फर्क होता है और उनके व्युत्क्रम अगर कर दिए जाए यानी रेसिप्रोकल कर दिया जाए तो योग जो है वो दस बटे इक्कीस हो जाता है। तो फिर संख्याओं में, संख्याओं में से एक कौन सी है आपको बताना है, दोनों नहीं पूछ रहा है, कोई एक संख्या पूछ रहा है। तो यहाँ आप देखें, मतलब आप रेसिप्रोकल करके अगर उन्हें जोड़ते हैं तो दस बटे इक्कीस आता है, और अगर सीधा सीधा जोड़ देते हैं, घटा देते हैं तो चार का अंतर प्राप्त होता है, मतलब दोनों के बीच में चार का फर्क प्राप्त होता है। तो आप बताइए संख्या उसमें से एक कौन सी है। आठवें नंबर का ये जो क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा तीन, उसमें से एक संख्या क्या है, धनात्मक पूर्णांक में से एक संख्या है तीन। इसके बाद नौवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए, अगर आप समीकरण बनाएंगे तो इसकी दूसरी संख्या भी आपको मालूम हो जाएगी। नौवें नंबर के क्वेश्चन में आपसे कहा गया कि एम, एन और ओ का औसत वजन, तीनों का औसत वजन एक सौ अड़सठ किलो है। यदि पी समूह में शामिल हो जाता है और पूरे समूह का औसत वजन एक सौ साठ किलोग्राम हो जाता है, और यदि कोई अन्य व्यक्ति क्यू जिसका वजन पी से छह किलोग्राम ज्यादा है वो एम को सब्सटीट्यूट कर देता है, यहाँ आप देख रहे हैं, तो एन ओ पी और क्यू का औसत वजन एक सौ अट्ठावन किलोग्राम हो जाता है। एम का वजन कितना है ये आपको बताना है। ये थोड़ा सा उलझाऊं क्वेश्चन, और इस उलझे हुए क्वेश्चन का इसमें से राइट आंसर क्या होगा, यहाँ आप देख रहे हैं नौवें नंबर का ये जो क्वेश्चन है इसका डी हो जाएगा एक सौ पचास, ठीक। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, एक हजार मीटर की दौड़ में एक्स वाई जेड तीन प्रतियोगी हैं, मान लीजिए कि वे सभी विभिन्न एक समान गतियों से दौड़ते हैं, और यहाँ देखिए विभिन्न एक समान गति का मतलब क्या है कि सबकी रफ्तार अलग अलग है लेकिन वो एक समान है, यानी जैसा उन्होंने शुरू किया था उसी रफ्तार में उन्होंने फिनिश भी किया है। तो वाई एक्स से 40 मीटर आगे दौड़ना शुरू करता है और जेड एक्स से चौंसठ मीटर आगे दौड़ना शुरू करता है। यदि वाई और जेड को 1000 मीटर की दौड़ प्रतिस्पर्धा करनी है और जेड वाई से कितने मीटर आगे दौड़ना शुरू करेगा कि ये जो दौड़ है ये सही तरीके से हो सके, तो आप बताइए इसमें कितना फासला जेड और वाई के बीच में होगा दौड़ के मामले में। तो ये जो दसवां क्वेश्चन है इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर पच्चीस, पच्चीस मीटर का जो अंतर है वो होना चाहिए। इसके बाद ग्यारहवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए, दो संपूरक कोण हैं, संपूरक कोण का यहाँ सीधा मान न देकर x के फॉर्मेट में दिया हुआ है, तो x प्लस थर्टी एट है और two x minus fifty eight है। दोनों कोणों में सबसे बड़ा कौन सा है, अब ये आपको बताना है। तो इसे अगर आप देखें, जो ग्यारहवां क्वेश्चन है तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी वाला हो जाएगा, 92 डिग्री वाला जो है वो सबसे बड़ा है, ठीक है। इसमें अगर आप निकालेंगे तो करेक्ट आंसर इसमें से कौन सा आएगा, 92 डिग्री वाला हो जाएगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। एक कक्षा में बहत्तर छात्र केवल चाय पीते हैं, पचास प्रतिशत छात्र जो है वो कॉफी पीते हैं, पचहत्तर प्रतिशत जो है वो चाय कॉफी दोनों पीते हैं, पांच प्रतिशत न तो चाय पीते हैं न कॉफी पीते हैं। तो कितने विद्यार्थी केवल चाय या केवल कॉफी पीते हैं ये आपको बताना है। अब यहाँ एक एक चीज पहले नोट कर लीजिएगा कि कौन क्या पीता है।
उसके बाद अगर आप देखेंगे तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी वाला हो जाएगा 112। 112 छात्र ऐसे हैं जो कि या तो केवल चाय पीते हैं या फिर केवल काफ़ी पीते हैं। इसके बाद देखिए तीन दशमलव सात आठ मीटर लंबा और पाँच दशमलव दो पाँच मीटर चौड़ा एक आयताकार आंगन बिल्कुल वर्गाकार टाइलों से पक्का किया जाना है। मतलब टाइल्स उसमें लगाई जानी है और वो एकदम से वर्गाकार टाइल्स होंगी, यानी उनकी लंबाई चौड़ाई बराबर होगी और उससे उसे पक्का किया जाना है। सभी समान आकार के हैं, यानी एक वर्ग जो है वैसे ही बाकी सभी वर्ग हैं। टाइल का सबसे बड़ा आकार क्या है जिसका उपयोग इस उद्देश्य के लिए किया जा सकता है? मतलब सबसे बड़ी, अधिकतम बड़ी टाइल्स कितने साइज की हम यूज कर सकते हैं? अब यहाँ लंबाई चौड़ाई बराबर है तो इसमें से एक ही लंबाई आपको चुननी होगी। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो राइट आंसर है वो इसमें से बी हो जाएगा, 21 सेंटीमीटर। 21 गुणे 21 की जो टाइल्स है वो सबसे बड़े आकार की इसमें यूज की जा सकती है। क्वेश्चन नंबर 14 को देखिए, पांच वर्ष पहले ए की आयु बी की आयु का, के साथ अगर अनुपात में देखी जाए तो इनकी आयु का अनुपात कितना था, ए का और बी का चार पांच का था रेशियो, मतलब ये पांच साल पहले की बात हो रही है। और ए की अब वर्तमान आयु उनतीस साल है, तो बी की जो वर्तमान आयु है वो कितनी होगी बताइए। समीकरण बना लीजिए, आराम से हल हो जाएगा। फिलहाल इसका डी हो जाएगा पैंतीस साल। इसके बाद पंद्रहवें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं, इसका थर्टी फाइव राइट आंसर होगा। इसके बाद फिफ्टीन क्वेश्चन को देखते हैं, इसमें कहा जा रहा है कि वर्तमान में एक व्यक्ति अपने पुत्र से चार गुना बड़ा है, ठीक है, मतलब पुत्र अगर दस साल का है तो वो चार गुना बड़ा है, मतलब चालीस साल का है, ये कहने का मतलब है। और अपनी पत्नी से तीन साल बड़ा है, तीन साल के बाद पुत्र की आयु पंद्रह साल हो जाएगी, तो व्यक्ति की पत्नी की आयु पांच साल के बाद कितनी होगी ये बताना है। सीधा प्रश्न नहीं है, हालांकि इतने ज्यादा उलझाऊ प्रश्न भी नहीं आते, प्रश्न तो आते हैं रीजनिंग में लेकिन इतने ज्यादा उलझाऊ नहीं। लेकिन जो देखिए जो मॉक टेस्ट होते हैं उनका लेवल थोड़ा सा ऊंचा होता है, कारण यही है कि आपको अभ्यास थोड़ा कठिन करना चाहिए, ठीक है। अभ्यास अगर कठिन करके जाएंगे तो वहाँ जो कठिन प्रश्न होंगे उनसे भी आप घबराएंगे नहीं, इस वजह से ऐसे प्रश्न दिए जाते हैं। फिलहाल इसे देखिए, रीजनिंग में जितना आप मेंटल एक्सरसाइज कर सके उतना बेहतर। देखिए फिफ्टीन नंबर का जो क्वेश्चन है इसका डी वाला हो जाएगा, पचास साल, पचास साल होगी। यहाँ जो पांच साल के बाद का पूछ रहा है ना, ये ध्यान दीजिएगा, तत्काल नहीं पूछ रहा है, तत्काल का पूछता तो उसके हिसाब से बताता है, लेकिन पांच साल के बाद का पचास साल। इसके बाद सोलहवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए, विद्यार्थियों की कक्षा में रमेश नीचे से सातवें स्थान पे है, रूबी का ऊपर से नौवां स्थान है, श्याम की स्थिति ठीक दोनों के बीच में है और रमेश की स्थिति श्याम से क्या है ये आपको बताना है। तो सिक्सटीन नंबर का ये जो क्वेश्चन है इसका सी वाला हो जाएगा, दस, दसवीं स्थिति है, मतलब दसवें नंबर पर ये मौजूद है। इसके बाद सत्रहवें नंबर के लास्ट क्वेश्चन को देखते हैं, जिसमें पूछा गया है कि एक से सौ तक कितने ऐसे अंक हैं जो कि न केवल चार से पूरी तरह से विभाज्य हैं बल्कि उसमें चार एक अंक के रूप में भी मौजूद है। अगर यही सिर्फ कहता है कि पूरी तरह से चार से विभाज्य तो चार का पहाड़ा पढ़ पढ़ के काटते जाते और देखते जाते, लेकिन उसमें चार भी होना चाहिए, ठीक है, विभाज्य तो होगा ही, चार भी होना चाहिए। तो ऐसे अंक गिने चुने ही हैं और कितने हैं टोटल, तो मात्र सात हैं, सिर्फ सात अंक हैं। एक से सौ तक अगर आप गिनती गिनेंगे उसमें सात ही संख्याएं ऐसी हैं जिसमें कि सिर्फ वो चार से पूरी तरह से कट भी जाएंगी और चार उसमें मौजूद भी होगा। तो यहाँ तक हमने इस टेस्ट को कंप्लीट किया है और तब तक के लिए नमस्कार।